हालो बच्चो क्या हाल है क्या आप सभी मेरे को देख पा रहे हैं क्या आप सभी मेरे को सुन पा रहे हैं आप सब का मैं वेलकम करता हूँ इस छोटी सी क्लास में आज हम लोग फ्लुइड पढने वाले हैं ठीक है तो आज हम लोग फ्लुइड करेंगे हेलो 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 गूद इवनिंग वेरी बुड इवनिंग वहार यूद वहारी गूडू अम बैरीगूड आम यहां क्या मैट बिट वित SMART आज थीक है थीक के अजी जो कन सी ती टिक टिक टू क्या तुम लोगों अंधाक्षिभी खेल hine असमें कैसे चलता था है टिक टिक सैवन टिक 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 एथ हें ना टिक टिक 8 एप आफ लास में आ जाओ मास्टर अरे आ तो गया क्या घर आ जाओ आ तो गया आप लेट क्यों है थोड़ा सा तवियत खराब चल रहा था कल का क्लास इसलिए नहीं लिए आज री सेड्यूल हुआ उसके बाद अभी मैं सो गया था थोड़े सी तवियत में दिखका चल रही थी इस चक है तो आज complete fluid statics और fluid dynamics दोनों पार कंप्लीट करेंगे सिवाए surface tension के पहले से बता दे रहा हूं surface tension separately पढ़ाय जाएगा after completing the whole fluid surface tension का अलग से वीडियो बना कर आपके घर पे भेज़ दिया जाएगा ठीक है शुरू करें get well soon आरे खड़े तो हो यहाँ get well soon क्या सही तो है चले मैस देख रहे थे आज मैस चल ला है क्या नहीं मैस तो बहुत दिनों से हमने नहीं देखा है भया क्रिकेट क्या देखें अबना सचीन है न सहवाग अब वो तुम लोग का पता नहीं कौन है वो दाड़ी वाला जो है डूड जो बनता है वो है एक प्लेयर है ना जिसका वो IPL में टीम नहीं जीतता है ना और बाकी का तो नाम ही नहीं पता हमको कौन कौन से प्लेयर आ गये हैं धना कान एक तो वो २हीं कौन कौन है बह या क्रिकेटर हमने क्रिकेटर तो होते थे सचीन और शाहवाग ठीक है और अपने स्वारव गॉंग-वली ए अपनेста체 करिकेटर राहूल द्रवेड होते थे हमाहरे टाइम पे थीक है या तो सेवाग वगएर हमाय ले क्रिकेटर थे फिन है यह सचिन टो हम लोग तो क्रिकेट ब्हाई याद है कि चले ठाइए बस्तार्ट किया जाए ws रोहित शर्मा आप तुम लोग पता नी रोहित शर्मा कहते हैं कई लोग हमारा शकल रोहित शर्मा से मिलते हैं इतना बड़ा शकल है कि रोहित शर्मा का शकल लगेगा हमारे शकल के लिए ठीक है चलो भाई शुरू की जाए आज की क्लास बंड टू थ्री हलो बच्चो क्या ह चाल चाल बढ़ियां एक दाम So I welcome all of you to our beautiful सा चैनल, competition वाला और ये है हमारे Need Physics Crash Course का Day No. 20th या 90th और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Fluid Mechanics in One Shot आज Complete Fluid Statics और Fluid Dynamics हम पढ़ेंगे Lecture का प्रवाह, Lecture का Flow कुछ इस तरह से होगा कि पहले चलेगी भईया Fluid Statics Fluid Statics के अंदर आप पढ़ोगे Pressure, Pascal's Law, Pressure at Depth Then आप पढ़ोगे Argobees Principle, Upthrust, Law, Flotation ये सारी चीज़ हैं ठीक है Basic, Basic जो कि 9th class से पढ़ते आ रहे हो तो तुम कहो तो पूरा आदा Lecture मैं Skip कर दूँ, ये सब तो आता होगा आप लोग को उसके बाद पढ़ोगे Fluid Dynamics उसके अंदर भया, Fluid Dynamics के अंदर Principle of Continuity, Bernoulli's Theorem सबसे मेन पार्ट प्ले करता है Then we'll go to Torsali's Theorem Then we'll go to what? Stokes Law and Viscosity तो I think ये पार्ट भी आपका complete होगा तो खतम करते हैं, Lecture complete होगा इसके बाद Lecture complete करने के बाद क्या करना है Practice Sheet solve करना है, Practice Sheet कहां मिलेगी Physics वाला के Mobile App में मिलेगी कहां मिलेगी Physics वाला के Mobile App में Batches section में जाके, कौन सा Batch है हमारा उमीद Batch है, उमीद Batch में click करेंगे Zero fee में enroll हो जाएंगे कोई पैसा नहीं लगेगा, Buy Now लेक्के डरेंगे नहीं Buy Now लेक्के डरेंगे नहीं उसके क्लिक करेंगे, Batch में enroll होंगे वहाँ से Practice Sheet डाउनलोड करेंगे Fluid की Practice Sheet में मैंने 45 questions दिये हैं आपको, वो सारी questions आप solve करेंगे अगर solve नहीं होते हैं, तो within two days, अब question भी बढ़ गए, so within two days उसका video solution भी आपको मिल जाएगा Fluid के अंदर मैं surface tension नहीं पढ़ा रहा हूँ Surface tension मैं अलग से पढ़ाऊंगा Tuesday को ठीक है, इतनी बाते clear है, बहुत बढ़िया शुरू करते हैं आज का lecture कहानी को शुरू करते हैं बच्चा लोग, स्टार्ट करें स्टार्ट करें स्टार्ट करें, don't skip अरे तुम तो कहले है, जो fluid तयार है तो फिर skip नहीं कर सकते हैं चलो, पूरा syllabus करवा दोगे क्या पूरा syllabus किस चीज का, यह depend करता है चले भाई, स्टार्ड करते हैं, 1,2,3, चलो सबसे पहले भाईया, introduction liquids and gases can flow and are therefore called fluids ठीक है, यहां कई महारती होंगे, जो अभी भी सोशते होंगे कि fluid का मतलब क्या होता है कई लोग सोशते होंगे, भाईया, fluid का मतलब क्या होता है कई लोग सोशते होंगे, fluid का मतलब liquids होता है है न, fluids से हम लोग को liquid समझ में आता है वैसे भी तुम लोग doctor बनने वाले हो तो doctor बोलता है, take some fluid take some fluid का मतलब क्या, Coca-Cola नहीं मतलब क्या, कि यह भाईया, पानी वानी पियो तो भाईया, ऐसा नहीं है, physics में liquid भी और gas भी, दोनों किसके अंदर आते हैं fluids के अंदर आते हैं, क्या भाईया liquids and gases can flow and are therefore called fluids ठीक है, तो जो भी flow कर सके, वो क्या है fluid है, ठीक है, आपकी उनकी जुलफे जो flow करती है, वो भी fluid, नहीं, वो fluid नहीं है चलो, आगे बढ़े, an ideal fluid is one तो पेटा, ideal fluid क्या होता है, आप जितने भी आज theorem पढ़ोगे, जितने भी आप principle पढ़ोगे, आपके syllabus में, आपके syllabus में 90% ideal fluid है, 90% आप अपने syllabus में क्या पढ़ते हो ideal fluid पढ़ते हो, सिवाय, viscosity and strokes लोके, वहाँ पे practical fluid आ जाता है, 90% आपका syllabus, ideal fluid, अब ideal fluid की property क्या है, बेटा, एकदम imaginary properties होती है, पहली बात क्या है, incompressible, बेटा, आप compress नहीं कर सकते, आप उसका volume नहीं change कर सकते, ग्लास में दिये हुए पानी को आप दबा कर, उसका volume खम नहीं कर सकते, कहने का मतलब आप इसकी density नहीं बदल सकते, जो density है, वही रहेगी, जबकि अभी, elasticity में पढ़के आए थे, अभी-अभी elasticity में, bulk modulus में पढ़ा था भाया, कि pressure लगाने पे density बढ़ जाती है, अभी पढ़ाता, elasticity में, कि pressure लगाने पे density बढ़ जाती है, बट बेटा, ideal fluid में यह नहीं होता है, ठीक है, incompressible, है न, cannot be compressed, वासर, क्या अंगरे जी बताई है, incompressible, cannot be compressed, कहने का मतलब बेटा, इसकी density, cannot be changed, तो हम लोग ऐसे fluid पढ़ेंगे, जिसकी density, बदल नहीं सकते, ठीक है, हो नहीं सकता, फिर है non viscous, non viscous मतलब, जिसमें friction की force ना हो, ऐसा fluid जिसमें no frictional force, यह सब imaginary quality है, no frictional force, यह सब imaginary quality है, ठीक है, no frictional force, कहने का मतलब इसमें कोई tangential force नहीं होगी, tangential समझते हो ना, along the layers, fluid के layers के along कोई tangential force नहीं होगी, भजया fluid क्या है, मानलो fluid motion में है, fluid की एक layer, दूसरे layer के उपर motion में है, तो भईया इनके बीच में क्या है, relative motion है, मानलो fluid की बहुत सी layers है, में पास यहाँ fluid की 1000 layer है, कित्ती layer है, 1000 layer fluid की है, मानलो एक layer fluid की दूसरे layer के उपर slide कर रही है, तो यह relative motion हुआ, और जहां होता है relative motion वहाँ friction चचा आ जाते हैं, पर ideal fluid के अंदर friction चचा absent होंगे, there is no tangential force, एक layer जब दूसरे layer के उपर जाएगी, तो इसको रोकने के लिए, पीछे की तरफ, tangent के along, कोई frictional force नहीं लगेगी, जब तक मैं viscosity ना पढ़ा हूँ, जब तक मैं practical fluid पे ना हूँ, एकदम last में लगाएंगे, मैंने बोला न, 90% syllabus में कौन सा fluid है आपका, ideal syllabus, sorry, idle fluid, last में अपन पढ़ेंगे practical fluid, clear है, तो idle fluid की property बेटा, incompressible and non-viscous, the incompressible मतलब जिसको compress नहां कर सकें, non-viscous जिसमें friction की force नहां और एक property यहां पे और गायब है, irrotational भी होना चाहिए, यहां पे लिखा नहीं, मैंने पता नहीं क्यों, एक और property होती है, c irrotational, irrotational, irrotational का मतलब कोई angular velocity ना हो fluid के particles के पास, क्या ना हो, no angular velocity, no angular velocity, fluid के particles के पास कोई angular velocity ना हो, चलो, ideal fluid की property समझ में आ गई, main property तो भाया, incompressible and non-viscous, ना density बजल सकते हैं, ना ही friction होता है, आगे बढ़ते हैं भाया, आगे आगे pressure, अब pressure क्या चीज होता है बेटा, what is pressure, मालो बेटा यह एक surface area है और इस पे एक force लग रही है, which is perpendicular to area, कैसी है, perpendicular to area, तो बेटा pressure क्या होता है, pressure होता है, thrust upon area, हाँ force upon area पढ़ा था ना, actual में thrust upon area, thrust क्या होता है, perpendicular force है ना, force upon area नहीं, क्या, perpendicular force upon area यह होता है pressure, क्या होता है, perpendicular force upon area, जैसे की मालो बेटा जी, बचवा मेरा, मालो बेटा यह area ए है, और यहाँ पे एक force यूँ लग रही है, यहाँ से मालो, मालो एक force यूँ लग रही है, vertical से suppose कर लो theta angle पे, अब मुझे बताओ, इस case में pressure क्या होगा, सभी लोग बताएं, बेटा यह force आएगी, इसके दो component हो जाएंगे, यह angle theta, यह angle theta, तो पेटा इस force का एक component इधर आएगा, f cos theta, एक component यूँ निकल जाएगा, f sin theta, तो बटाओ, यहाँ बे pressure की value क्या होगी, सभी लोग बताएं, यहाँ बे pressure की value क्या होगी, सभी लोग बताएं, सभी लोग बताएं, f by a लिखना सही है क्या, नहीं, f by a लिखना गलत है, तो अभी तक जो पड़ा, वो कूडा था, कचरा था, उसको दिमाक्स निकाल कर फेक दे, अभी तक जिसके पीछे लगा था, वो कूडा था, कचरा था, उसको भी दिमाक्स निकाल कर फेक दे, आगे नई चीजे सीखेंगे आगे नई लोगों से मिलेंगे और मजा आएगा तलाब में मचलिया बहुत है तो बेटा ये फोर्स लगी एंगल थीटा पे वर्टिकल से तो हमने का भाई इस फोर्स का परपेंडिकुलर कॉम्पोनेंट कितना है एफ कॉस थीटा है ना और ये एफ साइन थीटा तो यहां में प्रेशर कितना होगा बेटा प्रेशर होगा F cos theta बटे A क्या होगा F cos theta बटे A सबी को clear है F cos theta बटे A तो पेटा ये बात clear हो गई कि pressure में क्या रखते हैं हम लोग thrust रखते हैं और thrust क्या होता है सबी को समझ में आ गया F perpendicular upon area सबी को clear है F perpendicular upon area क्या होता है F perpendicular upon area यादे को speed पकड़ लेंगे धीमे-धीमे, भुला देंगे तुमको सनम धीमे-धीमे, F perpendicular upon area, अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पे pressure किदर है, इस जगाँ पे pressure किदर है, डाउनवर्ड है कि अपोवर्ड है, डाउनवर्ड है कि अपोवर्ड है, जल्दी-जल्दी बताएं, इस जगाँ पे pressure किदर है, डाउनवर्ड है कि अपोवर्ड है, डाउनवर्ड बताया एक बच्चे ने, डाउनवर्ड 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 डाउ दिवा कहता है सब डाउन लिखते हैं हम अपवर्ड लिखेंगे क्योंकि यूटूबर भाईया ने सिखाया था कि भीड में जो चलते हैं वो गलत होते हैं तो हम कुछ अलग करते हैं अपवर्ड लिखेंगे अरे भाईया प्रेशर इसकेलर कॉंडिटी कब समझोगे है कब पर डॉक्टर बन जाओगे साइकल लेगे फिर दस रूपिया दस रूपिया हर मर्ज की एक दबा कौन सी परासिटमॉल लेओ खाओ वही बन जाओगा इसे तो भाईया प्रेशर इसकेलर कॉंडिटी प्रेशर एस नो डारेक्शन अरे स्केलर कॉंडिटी कोई डारेक्शन होता है पच्वाँ प्रेशर है रहा है वही दस रूपिया बन होके साइकल से और आमार ब्हार प्रेशर गाना घार्यीया पारसिटमॉल यह संविटेटमॉल No direction, clear है यह लोग clear है, ठीक है तो बेटा, pressure is force upon area and has no direction आगे बढ़ते हैं बेटा, perpendicular force की बात हुई है Units of pressure, बेटा, pressure की unit क्या होती है So pressure is equals, अच्छी यह color नहीं पसंद मुझे, पीला पसंद है Pressure is equals to F perpendicular upon area पहली बात तो यह, उसके बात अब बेटा, force की unit होती है, newton area की होती है, meter square Newton per meter square को अपन बोलते थे, बचपन से pascal ठीक है, यहाँ के, इसमें ऐसे डंडी मतलब होना, गाली हो जाएगी वो ठीक है, बहुत गंदी गाली तो pascal होता है, ठीक है, pascal है ना, इसको बोलते है PA PA, बेटा, pascal की और units बता है, मतलब pressure की और units बता है तो बेटा, मैं जल्दी ज़र सारी unit लगता हूँ, कई आप लोगने unit सुन रखी होगी pressure की, ATM सुनी होगी, है ना, bar सुनी होगी, है ना, dance bar नहीं, है ना, hookah bar भी नहीं ATM सुनी होगी, bar सुनी होगी, और tor सुनी होगी, कई लोग करें, dance bar तो बहुत खराब चीज़े होती है अभी तुम बड़े वाइसी खराब चीज़ थोड़ी ना, वह तो disco होता है, वहाँ पर dance होता है, है ना, तो ATM हो गई, bar हो गई, tor हो गई, और बताओ, mm of hg होती है यह सारी यूनिट किसके बेटा, प्रेशर की है, तो प्रेशर की सभी यूनिट को एक लाइन में लिखेंगे, सस्ते में निप्टाएंगे, एक लाइन में लिखेंगे, 1 ATM, सभी लोग याद करेंगे यहाँ से, 1 ATM is 1.01 into 10 to the power 5 pascal, pascal SI unit, बेटा, यह SI unit हो गई, है न, newton per meter square, देखे रहे, SI में काम हो रहा है, so 1 ATM is 1.01 into 10 to the power 5 pascal, अब यहाँ से, is nearly equal to 1 bar, करीब करीब एक बार के बराबर, it is nearly equal to 760 mm of Hg, 760 mm of Hg, and it is also nearly equal to 760 tor, also equal to 760 tor, तो बेटा, इसको आप हम लोग रट लेंगे, ठीक है, यह चीज़ आपको याद होनी चाहिए, तो इसको याद करो, 1 ATM is equals to 1.01 into 10 to the power 5 pascal is equals to, 1 bar is 760 mm of Hg, is equals to 760 tor, आगे बढ़ते हैं बेटा, units of volume, volume की unit सभी को पता है, है न, नन्ने मुन्ने बच्चे सभी बता देंगे, बेटा, volume की SI unit की बात कहें, तो सभी को पता है, मीटर क्यूब होती है, बल, fluid का volume आपने देखा है, जनरली, लीटर वगेरा में बताया जाता है, तो मेटा, लीटर की बात करते हैं, 1 लीटर is 10 to the power minus 3 meter cube, 10 to the power minus 3 meter cube, मेटा, मीटर को centimeter में change करो, कितना होगा, 100, और 100 की power 3, मीटर में centimeter 100, 100 की power 3, 10 की power 2 की power 3, 10 की power 6, फिर 10 की power minus 3, तो यह हो गया, 10 की power 3 centimeter cube, है ना, या इसी कोई बार ऐसे लिखा होता है, 10 की power 3 cubic centimeter, बेटा, एक और unit होती है, कौन सी, decimeter cube, बड़ी common है, so, 1 liter is equal to 1 decimeter cube, 1 liter is equal to 1 decimeter cube, तो बेटा, यह सारे conversion, याद कर लेंगे, यह सारे conversion, याद कर लेंगे, clear है सभी को, सभी को समझ में आ रहा है, भाईया, यहां पर कोई दिक्कत है, तो अभी का अभी बताएं, मेला खतम होने के बाद, बाद में ना आ है, 3 meter cube, 10 to the power 3 centimeter cube is equal to 10 to the power 3 cc, and when atm is 1.01, 10 to the power 5 pascal is 1 bar 760 mm of sg is equal to 760 tar, सभी को clear, बोट बढ़िया, सभास, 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 शलो, next, सवाल, two thigh bones, each of cross section area 15 centimeter square, बेटा, किसकी बात हो रही है, thigh bone की बात हो रही है, आप सभी के पास thigh bones है, I hope आप सभी के पास thigh bones होगी, बना बिना bone के बड़े अजीब से लगोगे, यह आपकी thigh bone है, ठीक है, यह thigh bone एक, यह thigh bone दो, ठीक है, अच्छा, two thigh bones each of cross section area 15 centimeter square, तो बेटा, इसका area A, इसका area A, फिर क्या है, support the upper part of a person of mass 670 kg, तो बेटा, यह बहुत भारी आदमी है, इसका mass 70 kg है, ठीक है, तो यह मेरे जितना भारी आदमी होगा करीम, और इसका पूरा भार कौन समालता है, यह thigh समालती है, है न, क्या पूचा है, the pressure sustained by these thigh bones, क्या pressure लगेगा बेटा, so pressure is equals to F perpendicular upon area, अब बेटा, यहाँ area क्या होगा, यह भी होगा, यह भी होगा, दोनों मिलके समालेंगे इस बोज को, दोनों मिलके समालेंगे इस बोज को, ए और यह, तो बेटा, वेट कितना हो गया, इसका force कितनी हो गई, mg हो गई, और area क्या ले लेंगे अपन, 2A, बेटा, खेल खतम, mass 70, G की value, दस रगदी मैंने, 2 into area कितना है, 15 cm2, बेटा, cm2 को m2 में change करोगे, तो 10 की power minus 4 से multiply करना पड़ता है, यह हो गया, newton per meter square में, cm2 को जब भी meter square में change करोगे, तो बेटा, किस से, 10 की power minus 4 meter square, चलो भाई, यह कट्टम कुट्टा खेलने का समय आ गया, हाँ भाई, हाँ भाई, हाँ भाई, हाँ, तो बेटा, यहाँ से 2 बन जा 2, 2 5 जा 10, 5 जा 5, 5 3 जा 15, तो बेटा, 3 से खाटेंगे हम लोग, 3 2 जा 6, फिर बेटा, यह कितना हो जाएगा, 10, 3 3 जा 9, फिर 10, फिर 3 3 जा है, 2.33 into 10 की पावर 4, पासकल, सॉरी, 10 to the power 5, यह न, बेटा जी, डेचमल को इधर से इधर लाओगे, तो कितना हो जाएगा, 2.33 into 10 to the power 5, पाचकल, सभी का आ गया भाईया, बहुत बढ़िया, काली बजा हैं सभी लोग, 2.33 into 10 की पावर 5, न्यूटन पर मीटर स्क्वार, क् चलो, आगे बढ़े, यहाँ पर एक बच्चा आया है, नीट 1.960 के रहा, बाल मत काटना सर, माह बाल, माह रूल, ओके, आगे बढ़ा जाए, चलो, फोर्स किसके साथ परपेंडिकुलर होता है, एरिया के साथ, अरे मेरी थाई बोन्स देखे, मेरे वेट के परपेंडिकु थाई बोन ऐसा होगा की नहीं, यह लेो, एक थाई बोन यह, एक थाई बोन यह, तो फोर्स किससे परपेंडिकुलर, एरिया से परपेंडिकुलर, क्लियर हुई बात, ए और ए, चलो, आगे बढ़ते हैं, बकवास का समय नहीं, प्रेशर इन फ्लुइड, अच्छा, फ्लु क्योंकि fluid के molecules किसमें होते हैं, random motion में होते हैं, तक, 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 तक paranormal to the object surface ये force कैसी होती है हमेशा body के surface से perpendicular होती है कैसी होती है हमेशा body के surface से perpendicular होती है देख भाई देख भाई ये जो force लगा रहा है fluid ये body के surface से कैसी होती है perpendicular होती है और बेटा कैसे लगती है हर direction में यहाँ से भी लग रही यहां से भी लग रही, ठीक है, यहां से भी लग रही, चारो दिशाओं से, ठीक है, तो बिटाई यहां पर pressure कितना हो जाएगा, same, F perpendicular, बटे area, clear है, तो fluid के अंदर किसी object पे force कैसे लगती है, perpendicular to its surface, यह line याद रखने वाली है, This force is always normal to the object surface, यह बात याद रखेंगे, कि fluid के अंदर body पे जो force लगती है, वो surface के perpendicular होती है, याद रखेंगे, fluid के अंदर किसी भी चीज़ को डालेंगे, तो उस पे जो force लगती है, वो कैसी होती है, perpendicular to surface, और चारो दिशाओं से लगती है, और इसी force को हम लोग force के form में ना express करक pressure के form में, जितना नीचे जाओगे, उतनी ज्यादा force लगेगी, जितना नीचे जाओगे, उतनी ज्यादा force लगेगी, जितना नीचे जाओगे, उतनी ज्यादा force लगेगी, तो हम कहते हैं, उतना ज्यादा pressure है, चलो आगे देखते हैं कहानी को, density of fluids पे आ गया, अगली कहानी density की है बेटा, सभी को पता होगा density क्या चीज होती है, density होती है rho, और rho होता है mass बटे volume, ठीक है, यह जिसको नहीं पता भईया वो आलू परवल खाए, density क्या होती है, mass बटे volume होती है आज आते हैं बेटा कुछ common common densities लिखी है, water की density density बेटा, सभी को याद होनी चाहिए, 10 की power 3 kg per meter cube है ना, इसके बाद आप mercury की density याद रखना, 13.6 into 10 to the power 3 kg per meter cube और बेटा, हो सके तो आप alcohol की याद रखना, इसमें 0.806 है, मैं तो 0.8 कह रहा हूँ 0.8 याद कर लो, मैं तो कहता हूँ, 0.8 into 10 to the power 6 तो बेटा, यदि मैं density की बात करूँ, so density of water is 10 to the power 3 kg per meter cube मैंने का भाई, यह तो SI unit है, मेरे को CGS unit में चाहिए, बेटा, 1000 से डिवाइड कर दो क्या करो, 1000 से डिवाइड कर दो, 1000 से डिवाइड कर दो, कितना हो गया, 1 gram per centimeter cube एकदम असान, 1000 से डिवाइड कर दो, किस में आ जाएगा, gram per centimeter cube बेटा, density of Hg, Hg पता है ना, chemistry तो पढ़ते हो, अच्छा mercury लिख दिया density of mercury, 13.6 into 10 to the power 3 kg per meter cube मैंने का नहीं भाई, मेरे को किस में चाहिए, CGS में चाहिए, 1000 से डिवाइड कर दो 1000 से डिवाइड करोगे, ये गायब हो जाएगा, 13.6 gram per centimeter cube बहुत बढ़ी है, इसके बाद मेरा मेरे density of alcohol भी चाहिए density of alcohol भी चाहिए, तो बेटा, density of alcohol is 800 kg per meter cube बेटा, ये भी मेरे को CGS में चाहिए, 1000 से डिवाइड कर दो 1000 से डिवाइड करोगे, 2-0 तो उड़ जाएगे, बचे का 0.8 gram per centimeter cube चलो भईया, सभी को density समझ में आ गई, 3 common density याद हो गई, मेरे ख्याल से तो हो गई देखो यार, मुझे तो याद हो गई, ठीक है, 13.6 gram per centimeter cube हो गई, इसकी किसकी, मरचरी की और इसकी आद अलकोहल की बात की, तो बेटा, अलकोहल की, 800 kg per meter cube और अगर gram per centimeter cube में चाहिए, तो क्या करो, 1000 से डिवाइड, तो बेटा, 1000 से डिवाइड करोगे, 0000 कर जाएगा, 8 बटे 10, 0.8 यह हो गई भाई, density की बात, the density in SI unit and density in CGS unit में क्या कहानी है, 1000 से डिवाइड कर दो, यह बात समझ में आ गई होगी, बहुत बढ़ियां बेटा, एक air की density ज़रूर याद रखना, 1.29 kg per meter cube, यह ज़रूर याद रखना, density of air ज़रूर याद रखना, density of air ज़रूर याद रखना, आपको neat के अंदर इसके सवाल दिखेंगे, पर वहाँ पे हमेशा density of air क्या होती है, given होती है, हमेशा, मालो कभी गायब कर दें, आपको पता है paper कैसे set होता है, सबको पता है paper कैसे set होता है, कभी गायब कर दें तो याद रखना, density of air 1.29, chemistry में भी help करेगा बेटा, density of air 1.29 kg per meter cube, density of air याद रखेंगे, 1.29 kg per meter cube, आगे बढ़ते हैं बेटा, ये गायब कर सकता है, ठीक है, फिर रोना नहीं, तो कहेंगे, अरे तो basic density थी, air की density नहीं बता आपको, air ही तो अगल बगल है, मैं सहर कर लेते हूँ, वही एक जाम निचल hall में, है ना, चलो, बोल सकते हैं density या specific gravity, इसका ये नाम तो ऐसे सुना नहीं होगा आपने इतना, ये तो सुना होगा, relative, relative क्या होता है, relative वह व्यक्ति होता है, जिसको आपके marks की फिकर आपके माबाप से ज़्यादा होती है, है ना, उसको relative बोलते है, relative मतलब किसी से comparison करना, इसलिए उनका नाम relatives रखता है, क क्योंकि वह comparison करते हैं हमेशा, है ना, हमारे बेटे के तो बोल में एंटी 1.23 आई थे, आपके कितने आई थे, खैब मैं भी खुद वही बेटा हूँ, मेरे वज़े से पता नहीं कितने relatives की वाट लगी रहती है, तो बेटा, relative मतलबी comparison है, तो करते भी वाई अपने नाम को justify करते हैं, बेटा, relative density, किसी चीज की density, पानी के comparison में, simple, simple, RD, relative density, is equals to, density of substance, density of substance, with respect to, density of water, comparison है बेटा, density of water, और water की density कब लेते हैं, at 4 degree Celsius, क्योंकि 4 degree Celsius पे water has the highest density, यह 4 degree क्यों लिखा, because water has highest density, कहां बेटा, at 4 degree Celsius, 4 degree Celsius पे water की highest density होती है, कितनी होती है, 1 gram per centimeter cube, या 10 to the power 3 kg per meter cube, जो water की आप density लिखते हो, normally, वो 4 degree Celsius की density होती है, 4 degree से कम में, water की density, कम होती है, और 4 degree से जादा में, water की density, 4 degree से जादा कर दें, तब water की density क्या होगी, टेंपरेटयर चारटीरिसे ज्यादा हो तब बॅना यी डिया होगी देखो चार तो च स्यादा हो जाएग चाहल हो जाएगी चल्दीयोगट में जालमे aja एसम निदे कं हम पर highest है बच गए बेटा अगली बार पकड़े जाओगे तो Rd is equals to density of substance upon density of water at 4 degree Celsius अब मैं तुमको एक बड़ी खतरनाथ चीज दिखाता हूँ मज़े आ जाएंगा को इसमें आ जीवन के मज़े दिखाता हूँ आओ मैं तुमसे बोलता हूँ मेरे को Rd निकालके दो मरकरी की मेरे को मरकरी की Rd निकालके दो तो मैं बड़ी प्यारी चीज दिखने वाली है अभी मरकरी की है ना मरसरी की तो मरसरी की हम लोग Rd निकालते हैं तो बैटा तो बैटा relative density of मरसरी Rd of मरसरी Rd of मरसरी Hg लिख लो तो बैटा density of मरसरी लिखेंगे मरसरी की density 13.6 into 10 to the power 3 kg per meter cube नीचे density of water at 4 degree Celsius 10 to the power 3 kg per meter cube बैटा ये ये cancel kg per meter cube 10 to the power 3 कितना आया इसकी कोई unit नहीं होगी ये तो obvious सी बात है उपपर भी density नीचे भी density तो बैटा इसकी कोई unit नहीं होगी तो specific gravity या relative density has no units दूसरी बात क्या समझ में आई दूसरी बात ये समझ में आई कि भाया relative density की value तो वही है जो gram per centimeter cube में density की value है relative density की value एक तो relative density की कोई unit नहीं है relative density क्या है density of substance upon density of water at 4 degree Celsius मैंने density of mercury लिखी upon density of water at 4 degree Celsius you you cancel you you cancel 13.6 बैटा इससे ये बात समझ में आई कि relative density की value वही value है जो density की value gram per centimeter cube में है तो ये बात यहाँ पर हम लोग अच्छरों में लिखते हैं कि भाया rd क्या होता है rd is equals to value of density rd is equals to value of density in gram per centimeter cube मैं आपसे बोलू what is rd of alcohol सभी लोग बताएंगे सभी लोग बताएंगे जो नहीं बताएंगे हम उसके घर पे आएंगे उसको हम पिटी-पिटी कर देंगे कश के यह ना पिटी-पिटी लगाएंगे पिटा ही लगा देंगे पिटा यह ना we want old alak sir then it is possible let me tell you if you want old alak sir the only thing that is left is time machine छोटी सी discovery time machine बना old alak sir के पास बहुत जा मजा जाएगा ठीक है पर क्या पता उस तेम यह alak sir तेरे बच्पन में जाके नन्ने मने तुझे उठाके च्छत पर जाके इसा भी कर सकते हैं तो वापस आते हैं बेटा rd क्या है value of density in gram per centimeter alcohol के relative density 0.8 0.8 0.8 0.8 सभी हो clear है एक बच्चा आठ लिख रहा है रहे काहे रहे what is rd rd क्या होता है बेटा value of density in gram per centimeter cube gram per centimeter कितना है 0.8 तो rd कितना हो जाएगा सीधा सीधा 0.8 alcohol का clear हुआ चलो next एक बच्चा कह रहा है wana met you बेटा अगर मुझसे मिलना है तो एक बच्चा कह रहा है wana met you बेटा मुझसे मिलना है न तो पहले ये हरकत छोड़ दो कसम कुदा की मतलब कसम भगवान की हम इस हरकत पर तो नहीं मिलने वाले wana met you तो ये you वाले लोग न मेरे से दूर रहना wana met you ये वाना क्या होता है अंग्रेजी में हम ना पड़े wana wana met you wana कौन है कोई लड़की है wana met you है न मा है न एक हम लोग के कॉलेज में लड़की थी वो बोलती थी मह मह बहुत बोलती थी तो उसको सब मा रागनी बोलने लग गया उसका नाम रागनी ता निकल गया बगवान देंसटी gay eut कि पर माइस को सब्राइवाइब गया था इसकी सींपल क्या होगा मिक्स्चर की क्या होती है मिक्स्चर की देंसिटी का एक फॉर्मुला total mass upon total value total mass upon total value clear है total mass upon total value तो बेटा mass कितना हुआ m1 plus m2 और बेटा volume कितना हो जाएगा चलो इसका volume कितना होगा volume क्या होता है mass upon density तो इसका हो गया m1 by rho1 और इसका value कितना हो जाएगा दूसरे वाले का mass upon density तो m2 by rho2 तो बेटा नीचे total value में क्या लिख लोगे m1 by rho1 plus m2 by rho2 वो लो clear है m1 by rho1 plus m2 by rho2 clear next if tool ये clear हुआ मैं कह रहा हूँ एक ही नियम है और कुछ मैंतियात करो density of mixture का एक ही नियम total mass upon total volume तो एक mass m1 एक m2 जोड दिया नीचे volume कितना हो जाएगा इसका volume mass upon density उसका volume mass upon density total volume अब यहाँ पे आओ बेटा if two liquids of density rho1 and rho2 having values v1 and v2 अब बेटा दो liquids हैं इस बार mass ही given नहीं है क्या है बेटा if two liquids एक की density rho1 एक की density rho2 और एक का volume v1 एक का volume v2 तो बेटा इस बार इसका mass क्या हो जाएगा mass क्या हो जाएगा density into volume so rho1 v1 और इसका mass कितना हो जाएगा density into volume rho2 v2 clear है mass क्या होगा density into volume तो बेटा यहाँ पे आजो density of mixture क्या होती है total mass upon total volume total mass upon total volume you understand do you understand okay so total mass क्या हो जाएगा बेटा rho1 v1 plus rho2 v2 upon total volume कितना हो जाएगा v1 plus v2 तो बेटा एक ही formula है total mass upon total volume clear total mass upon total volume अब मुझे इसका mass ही नहीं पता था तो इसका mass हो गया density into volume इसका mass भी हो गया density into volume खतम total mass upon total volume अगला सवाल किया जाएग अगला सवाल किया जाएग चलो भाई चलो भाई चलो बताओ two liquids of density two rho and rho दो liquids हैं एक की density two rho और एक की density rho having their volumes in the ratio three is to two यहना दो liquid है बेटा density is two rho and rho having their volumes in the ratio three is to two तो बेटा volume क्या क्या ratio है इस वाले का volume अगर मैं 3V मान लूँ तो इसका volume two V हो जाएगा ठीक है having volumes in the ratio three V three is to two फिर क्या पूछा है density of the mixture तो बेटा density of mixture कोई formula याद नहीं करना simple total mass upon total volume कोई formula नहीं total mass upon total volume तो बेटा इसका mass कितना हो जाएगा इसका mass कितना हो जाएगा density into volume two row into three V और इसका mass कितना हो जाएगा density into volume row into two V तो बेटा टोटल mass इसका mass कितना हो गया two row into three V और दूसरे का कितना हो गया row into two V upon total volume three V plus two V तो बेटा ये हो गया two threes are six row V और ये two row V कितना हो गया eight row V और नीचे तीन दूनी पाँच वी, बेटा वी से वी मर गया, एट रो वी, एट रो बटे पाँच, आट रो बटे पाँच, बोलो आया, सी, आट रो बटे पाँच, बोले क्लियर है, अरे बता भाई, आया की नहीं आया, सी फॉर, कॉंपटीशन वाला, सबस, एक दिन ऐसा आ होगा, कि मान लो बेटा, यहां फ्लूइड का प्रेशर P0 है, और H हाइट नीचे जाकर, फ्लूइड का प्रेशर P हो गया, क्या सभी को पता है, क्या खेल होता है, मैंने कहा, यहां फ्लूइड का प्रेशर P0 है, कितना है, P0 है, और H हाइट नीचे जाकर, प्रेशर P हो गय सबने सुन रखी है कहानी P is equals to P not plus H rho G सभी को पता है P is equals to P not plus H rho G बेटा नीचे आने पे प्रेशर बढ़ता है fluid में नीचे आने क्यों बढ़ता है अरे उपर fluid का weight बढ़ ला है जैसे जैसे नीचे जाओगे उपर तुम्हारे fluid का weight बढ़ता जाएगा force बढ़ती जाएगी pressure बढ़ता जाएगा clear है तो जितना नीचे जाओगे fluid में pressure उतना जादा हो जाएगा आच्छा यहाँ बे देखो कुछ अजी अजब कहानी है कि यह जो fluid है कुछ तेड़ा-तेड़ा fluid है है कुछ तेड़ा-तेड़ा fluid है ठीक है एए तेरे ओजा सीधे तो बेटा यह तेरा तेरा फLeeud है तेरा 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 fluid तो बेटा H height हाँ अब बताओ यहाँ पर क्या लिखू मैं अब बेटा झान से याद रखना कि यह जो H होता है बेटा यहाँ पर जो H होता है यह यह vertical height होता है प्लस हो जी खतम यहां फे देखो फिर से है ना ठीक है यह क्या चीज है यह वो है वो नहीं होता वाटर पार्क में जो होती है वो है गए हो कि नहीं water park यह का चीज होती सर वाटर पार्क हम तो बास्रूम में ही वह जो नीचे है नाली उसको सब ब्लॉक कर देते हैं फिर चप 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 खेलते वही water park तो यहां पर भी vertical height h so p is equal to p naught plus h rho g तो क्या याद रखना है सबस्क्राइब भाई सब्सक्राइब कि या नहीं है वील फाइडा झाँ हमेशा जाना रहे वाटर फारक यहार कोई ओपर फाइदा है ठीक है घर पर रहो है और मेला मेला जधा अच्छा होता है मेले में जाओ बढ़िया ना वेट के वहां पर ऐसे जो कटपुतली वह देखो चलो आगे बड़तें चुड़ी जो खने के हाथों में बेटा बताएं यहां परेशर कितना होगा यहां प्रेशर पी नॉट है यहां प्रेशर क्या होगा चलो देखते हैं कौन बताता है ललें लालिपाप दो रूपय का सवाल मता दे भाई, यहां प्रेशर पी नौट, यहां प्रिविड यह है हाइट दे रखी है 1 मीटर, तो क्या हो जाएगा, P is equals to P naught plus H rho G तो बिटा, fluid कहा है? यह रहा, fluid यहा प्रेशर P naught, यहा प्रेशर P तो बिटा, यह कितनी vertical height है? 1 meter, तो क्या लिख लोगे? P is equals to P naught plus 1 into rho into G तो बिटा, कौन सा option सही हो गया? 狂से, सभी का आगया 狂से, बिटा, सभी का आगया सभी का आ गया सभी का आ गया option है सभी का आ गया चुड़ी जो खन की हातों में यद पिया के आने लगी है भीगी भीगी रातों में टू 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 wrong चलो सभी लोग ने पकड़ लिया गलती पकड़ी गई सब इक स्मूंज में आ गया क्या गल्ती हुई थी बटा H क्या लेते हैं? तो अपने को ये H लेना पड़ेगा P is equals to P naught प्लस H rho g इसमें H क्या होती है? वर्ल्टिकल हाइट होती है तो बटा वर्ल्टिकल हाइट देखनी पड़ेगी अपने को तेड़ी मेरी height से कोई फरक नहीं पड़ता है तेरी मेरी मेरी तेरी frame कहानी ठीक है तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता है तो बेटा P naught plus बेटा ये vertical height कितनी होगी ये 1 है ये होगा 1 cos 30 अब तो बेटा ये 1 cos 30 और ये 1 sin 30 तो H कितना हो गया clear ये 1 cos 30 और ये 1 sin 30 तो H की जगे क्या लिखेंगे 1 sin 30 into rho into G बेटा sin 30 की value 1 by 2 so P naught plus half rho G खतम P naught plus half rho G P is equal to P naught plus half rho G सभी का आ गया सभी का आ गया सभी का आ गया सभी का आ गया C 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 graph between P and H बेटा और graph बनाते हैं P is equals to P naught plus H rho G बेटा इसको ऐसे लिख लेते हैं P is equals to H rho G plus P naught मेटा graph बनाने जा रहा हूं मैं सभी लोग ध्यान से देखें बेटा यह graph की y axis यह graph की x axis है ना तो बेटा आ जाएं बेटा y axis पे कौन होगा y axis पे pressure होगा between P and H तो बेटा y axis पे कौन होगा pressure होगा और x axis पे कौन होगा height होगी सभी को समझ में आ गया y axis पे pressure h axis पे x axis पे height तो बेटा y axis पे pressure x axis पे height बेटा ध्यान से देखो इस straight line बन रहा है straight line का curve है क्यों है straight line का curve है क्योंकि इसकी power 1 इसकी power 1 है तो बेटा ये क्या बन गए ये बन गए y ये क्या बन गए x तो बेटा ये क्या बनेंगे slope सभी लोग समझ गए सभी लोग समझ गए इसको किस से रोजी और y-intercept ये क्या होता है सभी को पता है ना चूजे तो नहीं आए है class में कोई चूजा तो नहीं बैटा है class में बैटा y-intercept होता y-intercept कितना हो गया p-naught हो गया है ना तो positive y-intercept है positive slope है तो बैटा positive slope का graph u मनेगा और y-intercept भी positive ये clear y is equals to mx plus c slope कित्ती है rho जी और कैसी slope आ रही है बैटा slope कैसी आ रही है positive आ रही है y-intercept कितना है p-naught ये भी कैसा आ रहा है positive y-intercept बैटा वो जगह जहां पे graph y-axis को काटती है तो y-axis को कहां काटेगी positive पे और slope भी positive है तो बैटा ये theta तो slope कित्ती हो जाएगी slope किता होती है 10 theta और 10 theta कितना हो जाएगा बेटा जी رो जी तो ये हो गया graph P Vs H का सभी को clear हो गया सभी को clear हो गया बहुत बढ़ीया बहुत सुनदर बहुत शांदर बहुत खुबसूरत बहुत मसा आ रहा है clear है चलो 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 नए खाब हो ले बम बम बोले मस्टी में डोले बम बम बोले मस्टी में तू डोले रे हाँ बाई अब क्या है गाज प्रेशर एन एपसलूट प्रेशर गाज प्रेशर एन एपसलूट प्रेशर बेटा प्रेशर जो होता है बड़ी खतरना चीज़ बेटा यहां प्रेशर मैंने माना कितना है पी नौट है बेटा यहां प्रेशर कितना है पी है जरा समझें गाज पी नॉट यहां अरे बड़ा हलवा है यार कहां गाया वो बहुत असान यहां पी नॉट यहां पी डरों मत यह सब देखता है गबराने का नहीं डरने का नहीं पी नॉट है यहां पी है P is equals to P not plus H rho G सभी को clear है P is equals to P not plus H rho G नीचे आते बक्ते H rho G बड़ता है बहुत बड़ी यहां बेटा इस P को बोलते हैं absolute pressure absolute pressure बेटा P not को बोलते है atmospheric pressure इसको क्या बोलते है atmospheric pressure और बेटा यह एच रोजी जो एक्स्ट्रा है यह एच रोजी जो प्रेशर बढ़ा है जो डेल्टा पी है अरे नहीं समझे क्या बाई साह यहां से यहां कहां से यहां नीचे आते वक्त प्रेशर कितना बढ़ा डेल्टा पी कितना है यह तो बेटा जो प्रेशर बढ़ता है जो delta P होता है इसका नाम रखते हैं gouge pressure क्या नाम रखते हैं gouge pressure गउज प्रेशर यहां से यहां नीचे आते वक्त जो pressure बढ़ा उसको बोला गाउज प्रेशर, डेल्टा पी, डेल्टा पी, गाउज प्रेशर, clear है, बेटा, पी is absolute, पी नॉट is atmospheric and डेल्टा पी इस गाउज प्रेशर, सभी को clear है, सर, सर, मेटालरजी पढ़ाओ, बेटा, आपको शायद पता नहीं है, कि fluid में जहां पे आप pascal's law पढ़ते हो, तो pascal's law के अंदर, हम लोग concentration of ore भी देखते हैं, ठीके, और वहाँ पे finite process भी पढ़ाना होता है, so I think you must be knowing this, मेरे को लग रहा है, आपको नहीं पता था, तो बेटा, आगे आएगा, ठीके, चलो, चले, स्टार्ट, आगे चले, आगे चले, गाउज प्रेशर, समझ में आगे सभी को गाउज प्रेशर, देखो ज़रा इसको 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 इद जो भी increase या change in pressure है, वो गाउज प्रेशर है, है न, जो increase in pressure, एक्स्टा, जो extra मिलता है बेटा, उसको गाउज प्रेशर बोलते है, जो extra है, वो गाउज प्रेशर है, ठीक है, तो P minus P naught है, extra, डेल्टा P, इसको गाउज बोला, होजी, extra, यहाँ ते, यहाँ ते, एक्स्टा कित इसको भी गाउज बोल सकते हो, है न, तो बेटा क्या है, P absolute minus P atmospheric, गाउज प्रेशर क्या है, P absolute minus atmospheric, सभी का आ गया, C, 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 C for competition वाला, बोलो सभी का आया, टिलांटेड, एक टिलांटेड बच्चा कह रहा है, पापा कह रहे है, पढ़ा रहे है, या गाना सुना रहे है, अपने पापा से बोलो, पहले फीस दे, बिना फीस के कोचिंग में entrance नहीं है, ठीक है, पापा पूच रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, गाना सुना रहे हैं, और बेटा जब तुम mobile के सारे गाने सुनते हो, तब पापा कुछ नहीं बोलते हैं, सारा पापा हमारे ही पढ़ाने में बोलेंगे, चलो आगे बढ़ें, gouge pressure is equal to absolute pressure minus atmospheric pressure, clear है, है चलो आगे बढ़ें जी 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 आज तो लोग पढ़ने रहे हो अट डी बता आ रहे हो रहे का है यह आरे absolute pressure is equals to absolute pressure is equals to atmospheric pressure minus gaug pressure ची clear चलो आगे बढ़ते हैं हाँ at a depth of 500 meter in an ocean what is the absolute pressure बता है बेटा आजाओ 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 सब लोग करके दिखाएंगे let's go let's go let's go at a depth of 500 meter in an ocean तो बेटा ocean में चलते हैं अपन ocean में चले मेरे college में एक लड़की थी उसका नाम था ocean yes it's true कई लोगा सुच्छा होंगे जूड बोला है master नहीं ये सच यह नहीं ऊसका नाम था spelling यह नहीं थी ocean था at a depth of 500 meter at a depth of 500 meter at a depth of 500 meter what is the absolute pressure बेटा यहां पर पूछाएं क्या absolute pressure होगा बेटा एक बात बता ओ ocean की छट पे ocean की छट पे यानि ocean के surface पे यहां कौन सा pressure होता है यहां होता है atmospheric pressure और density वगेरा सब दे रखे कोई tension की बात नहीं है so P is equals to P naught plus HOG की simple कहानी है P is equals to P naught plus HOG की simple कहानी है atmospheric pressure कितना होता है सभी को पता होगा sea level पे atmospheric pressure होता है 180m sea level पे atmospheric pressure होता है 180m ठीक है 180m तो बेटा 180m plus H, H कितना है बेटा 500, फिर ρो ρो कितना है बेटा 1.03 into 10 to the power 3 और बेटा G की value तो मैं 10 ही लूँँगा चाहे 9.8, given भी हो given नहीं दी, चलो कोई नहीं तो बेटा यह हो गया 180m 1 मक्षन plus 500 into, तो बेटा 00 के खेल खतम करते हैं यहां से point अटा यह 2-0 कटे, 5-3 जब 15 वन गया हचिल 5 बन जब 5 और into 10 की power 4 अच्छा बेटा यह किसमे है Newton per meter square ध्यान से देखो, यह वाला ATM में लिख रहे हो और यह वाला आप SI unit में डाल रहे हो सब, इसमें देखो सब SI unit में meter, यह किसमें डाला kg per meter cube, यह meter per second square तो बेटा यह वाला किसमें लिख रहे हो आप Newton per meter square में, यानी Pascal में, तो बेटा यह बताओ, इसको convert कई से करेंगे, है ना, अभी सिखाया था ना, बताया था ना हाँ, बताया था ना मैंने कहा था था ना, मैंने कहा था किसमें चाहिए, औइ, और एंसर तो मेरे को ATM में चाहिए, तो बेटा अगर आंसर ATM में चाहिए, तो क्या करो, इसको divide कर दो, 1.01 into 10 to the power 5 से, इसको divide कर दो, 1.01 into 10 to the power 5 से, 10 to the power 5 से 10 to the power 5 से, तो अई, यह यह जगह नहीं यहीं करना पड़ेगा सबज में आ रहा है यह Newton per meter square में आ गया था इना this was coming in what this was coming in Newton per meter square and this was given in ATM by C के surface पर क्या pressure होता है 1 ATM होता है नीचे कितना होगा पता नहीं यह 1 ATM plus इतना Newton per meter square इसको भी ATM में change करना है इसको भी ATM में change करना है तो ATM में change करने के लिए इसको इससे divide 1 Newton per meter square is 1 ATM divided by this तो इसको इससे divide कर दिया सभी को clear है अच्छा अब बताओ क्या करें यहां पर point लगा कि इसको 10 की power 5 करते हैं पहले एक काम करते हैं कि point हम यहां पर लगाते हैं तब यह हो जाएगा 10 की power 5 और यह यह मर जाएगा 1.01 यह करीब करीब 55 और 52 यार देख बावन से closest option मुझे कुछ नहीं दिख रहा है 1.01 51.5 यह विटा है न दिख रहे न तो कितना हो जाएगा 1.80m प्लस करीब करीब 51.80m मेरे को एप्रोक्स आंसर बावन दिख चुका है मैं आगे मेनत नहीं करूंगा क्योंकि बाकी option बहुत दूर दूर है भाईया तो सीधा option मारूंगा बावन है न 40 32 62 बहुत दूर है न मेरे को साफ साफ दिख रहा है यहां से pointed है यह 5 जा दिख र है density of atmosphere बेटा density of atmosphere actually इन्होंने air की density दे रखी है density of atmosphere at sea level is 1.29 kg per meter cube बेटा density of atmosphere आपको density of atmosphere दे रखी है 1.29 kg per meter cube basically यह आपको air की density तो बता रहे हैं गुमराह करके आपको air की density ही बताया घुमा फिरा के आपको density of atm बोला atmosphere की यह pressure थोड़ी ना है बेटा atmosphere में क्या माना air density कितनी 1.29 kg per meter cube अच्छा अब देखो सवाल क्या है assume that it does not change with altitude बक्वास बात है यह तो हो यह नहीं सकता है उपर जाओगे density कम हो जाएगी यह की that does not change with altitude बेटा उपर जागे density density change होगी की नहीं होगी so assume it does not change with altitude बक्वास बात है यह खेर assume कर लेते है then how high would the atmosphere extend अब तुम height of atmosphere बताने जा रहे हो then how high would the atmosphere extend कह रहे है atmosphere कितना बड़ा है कितना उचा atmosphere है बहुत उचा यह आंसर नहीं लिख सकते ना बहुत उचा ठीक ठाक उचा कम कम उचा ऐसा कुछ है नहीं उचा नीचा है ना तो अपने को सही आंसर देना पड़ेगा उच नीच वाला खेल नहीं है यह ना तो अब atmosphere की height एक बात बताओ अगर यह sea level है सगर किनारे तो भीटा sea level से atmosphere कहाँ वे आयेगा मुझे यह बताओ atmosphere कहाँ खतं हो जाएगा यह बताओ sea level से atmosphere कहाँ खतं होगा व काश मेर उच्वाझ आडूर व दूरओर व काव दूरअ व का काव वाग कम व्योतीन यहां जादू रहता है तो वेक्यूम में जाके खा़म होगा बेटा और वेक्यूम में प्रेसर कितना होता है वेक्यूम में प्रेसर ओता है जीरो अपने को बता थाथ कि terug atmosphere कितना बड़ा है है ना atmosphere कितनी हाइट है यह पूछ लिया सवाल कि कहां तक atmosphere है अर्थ का कई से बताएं बहुत असान है हमने बुला बाई atmosphere कहां खतम होगा हमने का atmosphere यहां खतम होगा atmosphere ends खतम कहां पहुच गये आप space में vacuum में पहुच गये अच्छा यहाँ c level पे pressure कितना होता है यहाँ का pressure कितना होता है C level पे pressure कितना होता है यहाँ C level का pressure कितना होता है सभी लोग P level नहीं बोल ला हूँ C level P का मतलब होता है मटर C level जो छीलने का तुम्हें काम करना है जीवन भर C level पे pressure कितना होता है C level पे pressure होता है 1ATM यहाँ pressure 0, यहाँ pressure 1ATM अगल बगल air है air क्या होता है बेटा air fluid होता है जो भी चीजे आज आप पढ़ोगे वो liquid के लिए नहीं वो fluid के लिए valid है बेटा so air is a fluid so air में हम fluid के दियम लगा सकते हैं तो बेटा जी अगर यहाँ pressure 180 यहाँ 0 तो हाइट एच भीटा खेल खतम पैसा हजम P is equals to P is equals to अब इसको 0 बोल देंगे ऐसे लिख लिख लेते हैं इसको लिख लेते हैं यहाँ pressure को लिख लेते हैं आपान P2 ठीक है तो नीचे आते वक्ती तो So, P2 is equals to P1 plus H rho G, clear, P2 कितना है C level पे, 180M, यह ऐसे लिख लेते हैं, P at C level, और P1 कितना है, 0, plus H rho G, बेटा, P at C level कितना है, 180M, H कितना है बेटा, H ही तो निकालना है master, rho, density कितनी है, 1.29, और G की value तो बेटा, मैं 10 ही लूँँगा, अब ध्यान से इसको convert करना पड़ेगा, SI unit में तो अपने पास क्या था, P2 is equals to P1 plus H rho G, तो बेटा, P2 हमने C level का लिया, और P1 कितना हुआ, 0 हुआ, H की value हमें नहीं पता, और density की value 1.29, और G की value 10, बेटा, इसको SI unit में change करेंगे, यह कितना है, 180M है, सो बेटा, 180M is equals to 0 plus H into 1.29 into 10, बेटा, 180M को change करेंगे, सो 1.01 into 10 to the power 5 is equals to H into 1.29 into 10 लिख लेंगे, बेटा, अब मेरे को यार देखो, ज़रा height की values देखू है, 5, 8, 11, 13, काफी दूर-दूर की values है, 5, 8, 11, 13, काफी दूर-दूर की value है, तो बेटा, 1.29 को मैं करीब-करीब 1.3 लि दें, thank you for giving me permission, आप लोग कितने अच्छे हो, so 1.29 को 1.3 लिख लिया, बेटा, या से H is equals to 1.01 into 10 to the power 5 upon 1.3 into 10 लिख सकते हैं, clear है, यार 1.01 को करीब-करीब 1 मान लेते हैं, करीब-करीब मानने का तो काम कर नहीं है, इसको करीब-करीब 1 मान लो, 1 into 10 to the power 5 upon 1.3 into 10, बेटा, इसक अलग कर लेते हैं, 100 into 10 to the power 3 upon 13, तो बेटा, 13, 6, 91, sorry, 13, 7, 91, कितना बचा, 90, 13, 7, 91, कितना बचा, फिर से 90, तो अब क्या लगा जा है, 13, 6, 78, फिर कितना बचा, 120, अरे ठीक है, 7.6 into 10 to the power 3 meter, तो बेटा, हाइड जो आ रही है, that is 7.6 into 10 to the power 3 meters, बेटा, इसको kilometers में 7.6 degree meter, एपराक्स, है न, जो option closest है, that is 8 kilometer एपराक्स, सभी का आ गया, तो बेटा, यहां से जो answer अता है, वो 8 है, बढ़ यह सही answer नहीं है, इक्जाम में यही मारना है, एक्जाम के लिए यही सही answer है, जो calculation से आया, but actual में यह सही क्यों नहीं है क्योंकि यह line गलत है assume that it does not changes with altitude by density of air तो vary करेगी ना लगातार atmosphere में पर exam में बेटा यही मार के आना है calculations यही तो आज हमें क्या पता चला बेटा आज हमें height of atmosphere पता चला अब बेटा कल की class में हम लोग height of Jupiter's atmosphere निकालेंगे ठीक आज की class बेटा यहीं समाब टिं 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 चलो next सवाल 3 vessels A, B and C of different shape यह देख रहा हो इसके shape अलग-अलग है contain our water our water क्या होता है contain water up to the same height as shown in the figure तो बेटा सब में same height तक पानी भरा हुआ है सब में same height तक पानी भरा हुआ है सब में same height तक पानी भरा हुआ है फिर क्या पूचा है PA, PB and PC be the pressure exerted by the water at the bottom of the vessels A, B and C respectively यहाँ pressure कितना लग रहा है PA यहाँ pressure कितना लग रहा है PB यहाँ pressure कितना लग रहा है PC अब बताओ PA बड़ा, PB बड़ा की PC बड़ा यहाँ surface पे pressure कितना होगा P0 यहाँ surface पे P0 यहाँ surface पे P0 बेटा, नीचे pressure कितना हो जाएगा बोलो नीचे pressure कितना हो जाएगा PA is equals to P0 plus H rho जी बेटा, समी में water है तो सभी की density क्या हो जाएगी same हो जाएगी सभी vessel में क्या है पानी भरा है तो सभी की density, same तो बेटा सब में देखो, hide भी, same तो बेटा सभी का pressure, बरबर बरबर, P A is equals to P B is equals to, P C is equals to सभी का clear है सबास सबास, आगे बढ़ा जाए D होगा सर सब में, yes, yes D for dobo, what is dobo आगे बढ़ा जाए, चलो next next क्या है the three vessels shown in the following figure have same base area क्या है बेटा, इनके पास, same base area, इनके पास क्या है, same base area तो इसका base area A, इसका base area A, इसका भी base area A, have same base area equal volumes of liquid are poured in, the force on the base will be, बताएं बताएं बेटा, कुछ तो आप भी मेहनत करें कब तक चुब बैठें अब तो कुछ है बोले ना कुछ तुम बोलो, कुछ हम बोले और धोले ना मर जाना था पर ये बेद नहीं था खोले ना तो सभी विद्ध्यारती यहां पर D option को बताते हुए चलो भाई समय के पास इतना समय नहीं कि वो हमको समय वापस दे तुम यहां कहा हुँ समय के पास इतना समय नहीं कि वो हमको समय तुम जाओ पुरान लिखो तुम तुम यू कैन राइट इपक्स तुम पुरान और गाथें लिखो तुम मैं समय हूँ दो फ्रीवितल चोउंदिंफिगर है और सेम बेस एरीए इकवल वड़ा इसपे ध्यान देंगे आप पर इस पे ध्यान नहीं दिया और इकवल वॉल्यूम अब मेरे को बताओ अगर तीनों में एकवल वॉल्यूम डालूं तो इसमें लेवल अरे base area save है ना, पूरा area कहाँ save है, सोचो, अगर तीनों में बराबर का पानी डालूँ तो इसमें एकदम नीचे रह जाएगा, इस वाले में थोड़ा उपर और इस वाले में सबसे height पे जाएगा, अरे अरे अराम से सोचो यार, एक glass पानी है, ठीक है, एक glass पानी है, इसमें root of z डाल के पीना नहीं है, ठीक है, root of z डाल के पी जाएगे, घ्लास पानी इसमें डाला, इसमें एकदम नीचे रही गया, फिर इसमें डाला थोड़ा उपर आ गया, और वही इसमें डाला तो सबसे उपर आ गया, volume बराबर है, but height अलग-अलग है, यहां height देखो h1, यहां height h2 और यहां height देखो h3 और base area क्या है सबका same है अब बात समझ में आई बेटा height सब में अलग-अलग हो जाएगी ना क्योंकि इसका देखो यह कैसा है थोड़ा साइसे चोड़ा सा है तो पानी नीचे गिर जाएगा पूरा है कि नहीं ऐसे नीचे आके collect हो जाएगा यह थोड़ है कि नहीं है तो बेटा अब बताओ यहां pressure कितना होगा p0 होगा surface पे atmospheric pressure यहां pressure कितना होगा p0 होगा और यहां भी pressure कितना होगा p0 होगा अब बताओ किसके bottom पे सबसे ज़्यादा pressure होगा है ना बेटा what is the net pressure pressure is equals to p0 plus h rho g तो बेटा p0 तो सब में सेम है पर इस वाले में height सबस सबसे ज़्यादा होगा a b c है ना तो c वाले pressure vessel में c वाले vessel में pressure सबसे ज़्यादा होगा pressure कैसा होगा क्यों क्यों क्योंकि पी नॉट सब में सेम है पर इसकी हाइट क्या है बेटा सबसे जाता है अब बेटा पूछा क्या है force on the base तो बेटा f is equals to क्या होगा pressure into area और कौन सी force होगी perpendicular प्रेशर क्या होता है force perpendicular upon area force is equal to pressure into area अब बेटा area सब क्या है सेम है और pressure maximum किसमें है सी में है तो जाहिर सी बात है force maximum किसमें हो जाएगी जाहिर सी बात है force maximum किसमें हो जाएगी सी में हो जाएगी सभी का आया option C no comments option C सभी का आया C for competition वाला चले आगे बड़े यह बलाया कि नहीं आया बोलो आया कि नहीं आया सी नहीं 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 होगा सबका बेसेरिया सेम है बेटा बट सेप सेम नहीं है सेप यहां पे सेप डिफरेंट है बेटा क्या डिफरेंट है सेप येस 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 बाटम पे shape is very different, you see, तो बेटा shape different है ना, तब shape different है तो इसमें पानी कम बरेगा, इसमें जादा उचाही तक, उसमें और उचाही तक, तो यहाँ bottom पे pressure जादा होगा, और बेटा pressure जादा होगा, तो force भी जादा, क्योंकि area सब में same, सभी को आग गया, बेटा तो next सवाल बताओ, आग गया झाएको यहाँ छैटाओ, आग रखल में पेपर बोट, है ना, तो तीनो में हमने एक किलो लिक्वेट डाला पर अलग अलग है क्या बोलला है देंसिडी सी की सबसे जenschaftा इसकी देंसिटी बहुँत जाधा इस लिक्विड की यह ABC ABC III पढ़े हो खेले खेले में पढ़े हो फाळेश ही तो यह 2 सी की सबसे जहता है एक्दम तो बटा अगर इसकी density ज्यादा है तो ये सबसे नीचे रहेगा गाला गाला फ्लुविड है और इसकी देंसीटी सबसे कम है तो ये और उपर होगा ये एकदम हलका सा fluid है बेटा बोलो बात समझ में आ रही है डाइग्राम मैंने कैसे बनाया जो लिखा है उसके basis में बनाया बहुत जादा है density of C सबसे जादा है तो बहुत गाणा fluid है density जादा है तो एकदम नीचे इसे बाइट जाएका गाणा fluid एकदम आई से नीचे गाणा ग ये विसल identical है अब बताओ कहां पर pressure sorry force on the base will be आपको force के बारे में comment करना है बेटा force बटाएं बेटा force क्या होगी density जादा volume कम बेटा it's not volume it's value I must tell you that देखो आप कहीं पर गलत pronunciation करोगे तो उस pronunciation को हमें correction भी तो करना पड़ेगा maximum in vessel a सभी को समझ में आ गया बेटा a वाले में height क्या है सबसे ज्यादा है b वाले में height उससे कम है और c वाले में height सबसे कम है और तुमारी खुपड़ी में अकल भी कम है बेटा density भी तो अलग-अलग है इस बार पगला p is equals to p not plus h rho g भाया height इसकी सबसे ज्यादा है पर इसकी density सबसे कम है अले मास्टल शोचा नहीं था शॉली मिश्टेक हो गया ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ सारी सरी सोरी सोरी डालिंग सोरी यह तो गल्ती हो गई जर आरे सर माफ कर दो सर गल्ती तो इंसान से होती है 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 कीड में गल्टी होगई यह है गल्ती तो इंसान से होती बांद कुछ नहीं तुमने यह काम क्यों किया मैं मान रहा हूं पूरी क्या हरत पढ़ गयी वह इसके पूरी ठी मेरेमेंट मध memb किया, इतना गलत कर दिया, बच्चों की क्लास है, मैं मान रहा हूँ यहां मेरी गलती, तो बेटा मानने से क्या होता है, गलती हो गई, H1, H2 और H3, तो बेटा दिक्कत क्या है कि हाइट तो इसमें सबसे जाता है, पर इसकी डेंसिटी सबसे कम है, बेटा बहुत असान सवाल था यह, मुझे बताओ फोर्स क्या होगी, अपने को प्रेसर से मतलब है कि फोर्स से, अपने को मतलब है फोर्स आन दी बेस से, अच्छा असर, force on the base से force on the base बेटा force on the base क्या होगा बता हैं सभी लोग बता है pressure is equals to F perpendicular area F perpendicular क्या होगा pressure into area अब pressure क्या हो जाएगा pressure होगा P naught plus H rho G into area जो मैं लिख रहा हूँ वो तुम लिखो ठीक डरो मत मैंने बोला भाई क्या आज गालनी है force on the base सभी को समझ में आ गया यहाँ दूविधा है सवाल में दूविधा क्या है भाईया इसकी सवाल बढ़िया है यह पर हो तुरिंद चाहेगा अभी last में last में ऐसी चीज़ बताऊंगा तुमको यार यार क्या कर रहा है थे तीदर अभी बताएंगे last में देखो यहाँ पर हाईड बहुँ जादा यहाँ पर हाईड कम वहाँ पर हाईड सबसे कं यहाँ पर उपर तो यहाँ भी पी अच्छा माश्टर अच्छा माश्टर तो यह हो गया पी नॉट इंटू A प्लस अब देखों ध्यान से देखों देखों H into A into Rho into G बोलो यहां तक शही है A से इसको multiply किया A से इसको multiply गया ह into Rho into G ङा गर हो आपकाров mi रो औन स्वहर में बता हैं इ STARTrée हे हाइट और what is h into a, सभी लोग एकी स्वर में बताएं, सभी लोग एकी स्वर में बताएं, h into a, h into a, बेटा, ये h into a क्या हो जाएगा, height into area, बेटा, यही तो volume होता है, volume, height into area, क्या बन जाएगा, volume बन जाएगा, height into area क्या, अरे यार, force ही तो निकाल नी थी, force क्या होगा, pressure into area, p0 plus h rho g into area, p0 a, h a rho g, है भाई, सही है, बेटा, h into a value बन गया, okay master, p0 a plus v rho g, बेटा, volume into density क्या होता है, volume into density mass होता है, p0 into a plus mg, अब बेटा देखो, सभी के लिए p0, same, सभी का base का area, same, और ध्यान से ये पढ़ो, equal masses of three liquids, बेटा, सभी के लिए mass भी same, कहने का मतलब सभी के उपर p0, सभी का base area, सभी के mass भी same, ओ हो हो हो, ओ हो हो, force हो, सब में क्या निकली, बाबू साहिब, equal nिकली, आया, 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 ओ माई गोड, that was a stamp and do less well in a beautiful question, ना, हलवा सवाल है, अपन सोच बहुत लंबा रहे हैं, अपन सोच बहुत लंबा रहे हैं, दिमाग की बत्ती जलाओ, mentos खाओ, आओ बेटाजी, अपन बहुत लंबा सोच है, force equal करने के लिए, लास्ट में पन्त बोलेंगे, equal in all vessels होगा, master, सभी का आगया, equally in all vessels, मैं मान रहा हूँ मेरी गलती है, यह नहीं करेगा, कोई class में बता रहा हूँ, यह नहीं चलेगा, अब देखो इसमें बहुत वेटा यह आम जिन्दगी थी, अब आई mentor जिन्दगी, यह है आम जिन्दगी, और यह है mentor जिन्दगी, ऐसे खतम होने वाला सवाल, ऐसे खतम होगा सवाल, ऐसे, देखो, बेटा, एक तो force P0 की वज़े से नीचे लगेगी, चलो वो खटाओ, मुझे बताओ, नीचे base पे force किसकी वज़े से लग रही है, base पे force किसकी वज़े से लग रही है, weight of liquid की वज़े से, जो weight of liquid है, वही तो इसके उपर force लगा रहा है, अरे उसका normal reaction, पलट का normal reaction, I can understand that, ठीक है, इतनी physics तुम्हें भी आती है, हमें भी इतना अंदर नहीं जाते है, simple सी बात है, इसका weight ही तो इसके उपर force लगा रहा है, पलट के normal लगेगा, वो भी पलट के normal लगाएगा, तो बेटा, एक ही चीज तो force लगा रही है, कौन? सबका mass तो बराबर है, कतम? सबका mass तो बराबर है यार, यह तो पता था, तो यही करना था ना, मैं मान रहा हूं मेरी गलती है, जब यह पता था यही करना था खतम सबका मास तो सेम है न यार ओ वाईया का कर रहते ही सब तो ओ वाईया रे पहले ही लिख दिया equal mass of three liquids मेटा सबका मास सेम है तो बेस के उपर force तो सेम प्रेशर नहीं पूछा है प्रेशर नहीं पूछा है force पूछी थी मैं मान रहा हूं मेरी गलती है चलो आगे बढ़ते हैं next the force acting on a window of area 50 into 50 of submarine ओई होई आज तो अपन submarine में चलेंगे date पे at a depth of 2000 meter in an ओई होई अब नहीं चलेंगे at a depth of 2000 meter in an ocean the interior of which is maintained at sea level atmospheric pressure the interior of which is maintained at a sea level atmospheric pressure is density of sea water is this and G is this बेटा क्या है the force acting on a window of area of a submarine बेटा सब्मरीन सबने देखा है सब लोग बैठे हैं सब्मरीन में सब हर को ही जाता है सब्मरीन से चाचा है गर ना नहीं गर I hope all of you must have seen submarine सब्मरीन सब लोग कभी ना कभी तो बैठ चुके होगे अचे हैं online fraud से आप लोग smart हैं तो बेटा यहां में सब्मरीन है यहां पे सब्मरीन है यह सब्मरीन है फिर क्या बोला है the force acting on a window of area तो बेटा इसमें एक बिंडो भी है इस सब्मरीन में एक बिंडो भी है तो बिंडो बना ली जाए यह रही बिंडो इस बिंडो पे बोला है force कितनी लगेगी और सब्मरीन कितना नीचे है 2000 मीटर कितना नीचे है यहां से 2000 मीटर नीचे है बोल रहा है कि बिंडो पे कितनी force लगेगी the force on the window बेटा यहां पे force पूछ रहा है अब देखो कहानी जड़ा ध्यान दे सुनो the interior of which is यह मत भूलना यहां पे बच्चे यह वाली line ना ignore कर देते हैं कई बार इस पे ध्यान दो the interior of which is maintained at sea level atmospheric pressure इसका जो interior है उसमें भी कुछ pressure है अरा यार सब्मरीन के अंदर अगर कोई pressure नहीं होगा पुरी पिचक जाएगी तो अंदर भी तो कुछ pressure होगा सब्मरीन के तो वही बता रहा है the interior of which यह देखो यह line मत छोड़ना सब गलत हो जाएगा the interior of which is maintained at sea level atmospheric pressure what is sea level atmospheric pressure 1 a.tm तो पेटा अंदर भी एक pressure है उसको अपन P0 बोल सकते है the interior of which is maintained at sea level atmospheric pressure तो अंदर से pressure P0 बहा से pressure P और बेटा sea level पे कितना होगा sea level पे कितना होगा यहाँ पे sea level पे कितना होगा भाई जाहिर सी बात है यहाँ पे भी P0 होता है और बोलना है सब्मरीन के अंदर भी P0 है सवाल ध्यान से सूनेंगे गलत नहीं करना है the interior of which is maintained at sea level atmosphere इसका interior भी P0 पे है अच्छा बाहर से pressure P लग रहा है अच्छा अब निकालना क्या है ओश निकालनी है on window तो बेटा अगर window का area A है माल लेते हैं कि window का area A है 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 अंदर pressure P0 है बाहर pressure P है और window का area A तो बेटा यहां से किती force लगेगी F perpendicular pressure into area और यहां से किती force लगेगी pressure into area बोलो बात समझ में आ रही अंदर से भी कुछ force लगेगी बाहर से भी कुछ force लगेगी yes or no yes master अरे यार आया कि नहीं आया अंदर से भी force लगेगी बाहर से भी force लगेगी बाहर से कितनी force लगेगी pressure into area अंदर से कितनी force लगेगी pressure into area अच्छा अब बेटा net force क्या होगी this force minus this force भया ये pressure जादा होगा C के अंदर आ गए हो है ना C के अंदर आ गए हो pressure जादा होगा density rho है तो बेटा net force क्या होगी PA minus P0A what will be the net force what will be the net force अरे यार बता न PA minus अरे ये pressure जादा नहीं होगा क्या ये तो P0 है यार जब नीचे आएंगे तो pressure बढ़ जाएगा तो net force क्या हो जाएगी PA minus अरा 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 ये ने समाज में आया PA कैसे आया अरा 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 बेटा force क्या होती है pressure into area नहीं होती है क्या pressure is force upon area तो PA और इजर से P0A है pressure क्या होता है force upon area force pressure into area PA और P0A तो net force क्या होगी PA minus P0A बेटा P minus P0 into A अच्छा माश्टर अब मुझे बताओ P कितना होगा यहां से नीचे आकर P pressure है यहां से H height नीचे आकर pressure कितना है P है तो क्या P is equals to P0 plus H rho G नहीं लिखोगे बोल दो बोल दो P is equals to P0 plus H rho G नहीं लिखोगे P is equals to P0 plus H rho G तो बेटा P क्या है P0 plus H rho G minus P0 into A ओए होई यह तो cancel H कितना है बेटा 2000 density of water किती दे रखे 10 की power 3 थोड़ी सी कम दिये थोड़ी सी ज्यादा होती है ठीक है 10 की power 3 G की value कितनी ले लोगे बेटा 10 और area कितना दे रखे है बेटा 50 by 50 है ना खिड़की का है वही रेवेंसन क्या है 50 cm by 50 cm तो बेटा 50 by 50 50 cm by 50 cm बेटा cm को meter में change करना है तो मैंने पहले ही बता दिया था आपको 1 cm2 is equals to 10 की power minus 4 m2 तो बेटा यहां से cm cm गायब कर दो cm2 गायब हो गया multiplied by 10 की power minus 4 m2 बोलो clear है बेटा answer किस में आ जाएगा SI unit में यानि new 10 चलो बेटा अब कट्टम कुट्टा खेलते हैं तो 10 की power minus 4 और 10 की power 314 cancel और बताओ बेटा 55 जा 25 25 टू जा 50 55 जा 25 25 टू जा 50 1,2,3,4,5 1,2,3,4,5 तो बेटा कितना हो गया 5 इंटू 1,2,3,4,5,6 10 की power 6 new 10 बोलो आया किसी का बोलो आया C, C, C C, C, C Sir camera कपड़े से पोच दो सब ब्रेश करके आ जाओ बस यही लिखना बचा था तुमारा कैमरा कपड़े से पोच दो कमरे में पोच भी लगा लो सर चले आगे बढ़े C, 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 C clear हुई तो अंदर प्रेशर P naught बाहर P तो बेटा यहां फोर्स होगी PA minus P naught है तो यही लिख दी मैंने फोर्स PA minus P naught है उसके बाद सवाल उडा दिया उसके बाद सवाल में कोई दम थोड़ी ना है दम थोड़ो ना है इसमें कोई चले आगे बढ़े इसमें कोई दम थोड़ो ना है चलो चलो variation of fluid pressure along the same horizontal level अब आएंगे यूटूब वाले सवाल वेरियस मतलब यूटूब वाले मतलब इस यूटूब सवाल मतलब कुछ नहीं variation of fluid pressure along the same horizontal level अगर same horizontal level पे है अगर liquid किसमें है equilibrium पे है equilibrium मतलब कोई net force नहीं है equilibrium मतलब there is no net force अगर for a liquid in equilibrium the pressure is same at all points in a horizontal plane यहां पे जो pressure होगा वहां पे भी यहां पे यहां पे यहां पे यहां अगर किस में है, एकलिविरियम में है, suppose the pressure were not equal in different parts of the fluid, then there would be flow, there would be a flow as the fluid will have some net force acting on it, मान लो कि ऐसा नहीं होता, एक कहानी यार कुछ मतलब नहीं है, मान लो ऐसा नहीं होता, मान लो horizontal level पे pressure same नहीं होता, यहाँ pressure मान लो 2P होता, यहाँ P होता, तो पेटाई यहाँ पे force जादा ह होती, यहाँ पे force, कम होती, समझ रहे हो, मान लो, suppose, यह देखो, suppose the pressure were not equal in different parts of the fluid, then there would be a flow, as the fluid will have some net force acting on it, मान लो कि pressure same नहीं होता, जैसे यहाँ 2P ले लिया, यहाँ P ले लिया, तो क्या होगा, then there would be a flow, अब यहाँ पे force जादा हो जाएगी, और यहाँ पे force कम हो जाएगी, तो यहाँ से यहाँ flow होने लगेगा, क्या आ जाएगा, acceleration आने लगेगा, अगर acceleration आ गया तो fluid, equilibrium में नहीं होगा, मुझे यह बताओ, यह सब पढ़ने कोई मतलब यह सब पढ़ रखाना है, क्या same horizontal level पे pressure हमेशा same होगा, क्या same horizontal level पे pressure हमेशा same होगा, इसका उत्तर दीजे, क्या same horizontal level पे pressure हमेशा same होगा क्या same horizontal level पे pressure हमेशा same होगा नहीं किसमें same होगा जब equilibrium में हो जब net force 0 हो तब same होगा हमेशा नहीं जब किसमें हो आप equilibrium में हो तब same horizontal level पे pressure same होगा only for this condition for a liquid in equilibrium सिर्फ इसके लिए for a liquid in equilibrium जब equilibrium होगा तब pressure हर जगे same होगा और अगर नहीं हुआ same तो बैटा यहाँ pressure ज़्यादा यहाँ कम तो यहाँ force ज़्यादा हो गई 2p into a, यहाँ p into a तो यहाँ तो यहाँ तो यहाँ fluid का flow होने लगेगा acceleration आ जाएगा तो equilibrium नहीं रहेगा hence in the absence of flow देखो बोल रहा है hence in the absence of flow यानि fluid statics में काम करेगा यह है fluid statics में in the absence of flow the pressure in the fluid must be same everywhere in horizontal plane must be same everywhere in a horizontal plane वैसे statics में भी काम नहीं करेगा तुम इन short समझो जब तक accelerate ना हो जब तक equilibrium हो acceleration ना हो मतलब जब तक force ना हो जब तक net force 0 हो जब तक equilibrium हो चलो बहुत बता दिया सवाल करते हैं अपने आप समय के साथ समझ में आता है देखो क्या बोलते हैं किसमत से ज़्यादा और वक्त से पहले ना किसी को कुछ मिला है ना कुछ मिल सकेगा आगे पढ़ते हैं power vessels A, B, C and D A, B, C and D have different shapes and hold different amount of water which of the following is correct बताएं बेटा यहाँ पे जो points हैं बेटा उनका नाम में बतादू इस point का नाम A है जो काले के अंदर काले से लिखा है दिखाई नहीं पढ़ा ये F है ये बेटा G है और ये बेटा H है बताएं चार different shapes के vessels है pressure पूछा है हमसे जल्दी से बताएं बेटा जी comment करके comment करके comment करें सबी लोग जल्दी जल्दी जो लोग comment करेंगे बेटा उनको physics वाले के batches का free subscription मिलेगा चलो कोमेंट करो बेच का free subscription पाओ physics वाला के एप में चले आगे बढ़े ओके YouTube problems तो बेटा हम लोग YouTuber बनेंगे YouTube problem करेंगे आज़ो YouTube YouTube problem चलो The YouTube in figure contains two different liquids in static equilibrium किसमें है बेटा in static equilibrium इस पे ध्यान दें मेरबान अकददान इस पे ध्यान दें किसमें है fluid किसमें है fluid in static equilibrium water in the right arm and oil of unknown density rho x in the left है न water in the right oil in the left of oil की density नहीं बता if L is 135 meter and D is 15 mm 135 और 15 mm density of oil is बेटा हम से इस oil की density ही तो माँग रहा है और क्या ही माँग रहा है बहुत असान सवाल क्या लिखा है static equilibrium प्रेशर इस सेम एट सेम होरिजॉंटल लेवल पर भाया सेम फ्लुविड के लिए ये प्रेशर सेव नहीं कर सकते ये मत कहना जितना यहां का प्रेशर हूतना यहां का प्रेशर पिटाई पिटाई कर देंगे तुम्हारी सेम फ्लुविड के अंदर सेम होरिजॉंटल लेवल पर सेम प्रेशर ये बात लिख लो कहीं तुम सेम फ्लुविड के सेम फ्लुविड के सेम होरिजॉंटल लेवल पर सेम होरिजॉंटल लेवल पर same pressure same fluid के same horizontal level पर same pressure ये नहीं different fluid में लगा दिया same fluid में लगा सकते हैं fluid same होना चाहिए है ना तो ये मत बोलना कि जितना यहां का pressure उतना यहां का pressure गलत भाई अब काओगे सर, same horizontal level पर तो है ये भी उसी horizontal level ये भी दोनों का pressure बराबर करेगा अपर गलत है same fluid के लिए true है वात तो अच्छा तो क्या करें सर बेटा यहां पर देखू यहां का जो pressure होगा वो यहां के बराबर क्यों? क्योंकि यहां पर भी पानी है दोनों बराबर हो जाएंगे, बहुत असान काम यहाँ pressure P1 और यहाँ P2 अच्छा, यह दोनों pressure क्या होंगे? यह दोनों pressure, अच्छा यह फिस से बना है, बहुत बढ़ी है तो बेटा मैंने का यहाँ कि pressure बराबर कर दो यहाँ pressure मैंने बोला P1 यहाँ pressure बोला P2 मैंने का ये दोनों बराबर कर सकते हैं, क्यों भाई, क्योंकि भाई, सेम फ्लुइड है, क्यों कर सकते हैं, एक मिनिट ऐसी चला लू, गरम हो गया है, तो भाईया क्या, सेम प्रेसर हो गया, तो अपन बोलेंगे P1 is equals to P2, अच्छा फेटा एक चीज बताओ, यहाँ प्रेसर क होगा, एक मास्फेरिक, एक मास्फियर है न, तो एक मास्फेरिक होगा, बेटा P1 की वैल्यू बोलें, P0 प्लस इसकी हाइट कितनी हो गई, L प्लस D, बेटा यह हाइट कितनी होगी, L प्लस D, है न, H rho G मतलब, H1 into rho 1 into G, और बेटा P2 बोले, P2 बोले, P0 प्लस H2 into rho 2 into G, यह कि हाइट H2, density rho 2 into G, आओ अब बेलू रखते हैं, P0, P0 तो मर जाएगा, बेटा H1 की बात करो, इसकी हाइट कितनी है, L प्लस D, बोले बेटा, इसकी हाइट कितनी है, L प्लस D, density of oil नहीं पता, और G रख लेते हैं, P0, P0 मर चुका है, बेटा इसकी हाइट कितनी है, L, density of water into बेटा, G, G से G, कट जाएगा, ओके, L प्लस D की वैल्यू बोल बेटा, 135 और 15, कितना हो गया, 150, यूनिट चेंज करने की कोई जरवात, नहीं है, क्योंकि दोनों तरफ सेम यूनिट, कैंसिल हो जाएगी, L की वैल्यू बोल बेटा, 135, अरे यार, ये भी मिलीमीटर, ये भी कैंसिल हो जाएगा, अब बेटा मेरे को क्या चाहिए, density of the oil is, बेटा, density of water, किसमें दे रख्ये, kg पर मीटर क्यूब में, kg पर मीटर क्यूब में, तो बेटा, density of water रख दो, kg पर मीटर क्यूब में, density of oil is equals to 135, upon 150, into density of water कितनी हो जाएगी, बेटा, 10,000, sorry, 1000, बेटा काट देते 15 टेंजा 15 नाइन जा बेटें यहाँ एक टेंज से एक टेंज कैंसिल 900 यूनिट क्या होगी सबास 900 केजी पर मीटर क्यूब सभी का आ गया Are you ready for the next question? बच्चो क्या आप तयार है अगले सवाल के लिए ये 70 मिनिट तुमसे कोई नहीं चीन सकता इस 70 मिनिट नहीं 7 घंटे चलो बेट आगले सवाल लेते यार हो ठीक है अरे तुम लोग का ट्रक ड्राइवर बन गए हो ब्रेक ब्रेक करते रहते हो हमें सब ब्रेक लगाओगे का ट्रक में चले ट्रक ड्राइवर पता है ना कैसे चलते हैं अध्ध्ध रखके अध्ध्ध तवह पत्थर आइसे लेटर पत्थर रखके तो वाईसी चला होगा हम लोक भी आइसलेटर नतल्ड पत्थर रखके चला होगा इसे करते हु आप्शय गरते हुए इनको लगे है इन लोग बंदर जैसे मंदर फे एक्सपेरिमेंट होता है बच्चों बता है तो बच्चे भी तो बंदर तो हाँ एना यूटूब एक्सपेरिमेंट अ कॉलम AB of water बिटा यह AB क्या है पानी पानी AB of water is balanced by a column CD of paraffin अच्छा यह paraffin है के में इस्तरी आगे इसके इंदर the relative density of paraffin बेटा क्या पांगी इसकी इस बार RD मांग ली tension मतलो बेटा tension मतलो no nobody takes tension in my class no बच्चों बेटा यहां से यहां बराबर कर दें बोलो यह भी पानी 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 है ना यह भी पानी आज ब्लू है पानी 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 प्रेशर वन प्रेशर टू के बराबर बेटा यहां एट्मॉसफेरिक पी नॉट यहां एट्मॉसफेरिक पी नॉट बेटा खेल खतम कर जाएगी, paraffin की density, density of paraffin into g, इधर बेटा क्या हो जाएगा, p2 क्या हो जाएगा, p2, p0 plus density कितनी है, h2, और क्या है water, into water की density into g, बेटा, p0, p0 cancel, h1 paraffin की density into g, h2 water की density into g, बेटा, gg भी cancel, बेटा, what is rd, अभी पढ़ा था हम लोग ने, what is rd, बेटा, rd क्या होगा, density of paraffin upon density of water, अरा, यार, यही तो पढ़ाया था relative density, density of substance upon density of water at 4 degree Celsius, यही तो था, density of substance upon density of water at 4 degree Celsius, तो बेटा, यही करेंगे यहाँ से, rho p upon rho w is equals to h2 upon h1, खतम, rd आ गया, rho p upon rho w is equals to h2 upon h1, खतम, rho p upon rho w is equals to h2 by h1, सभी का आ गया, बहुत बढ़ियां भाईया, next सवाल, चलो, 2017 का सवाल दिया है, है ना, माश्टर की इज़त बचा लेना, मेरी इज़त तुमारे हाथों, छी, कभी नहीं, किसी के भी हाथों में इज़त, हमारी इज़त अब आपके हाथों में है, चलो, शाहिद, हैश्टेग, स्पी सर, हमारे घर पे ऐसी नहीं है, कई लोग के घर पे नहीं होता है, मेरे घर में भी नहीं था, अभी ही लगा है, recently, कोई बात नहीं, कौन जी बड़ी बात है, A YouTube with both ends open to the atmosphere is partially filled with water, oil which is immiscible with water is poured into one side, अच्छा देखो, इसमें YouTube में पहले पानी था, पिर क्या किया, a you tube with both ends open to the atmosphere is partially filled with water oil which is immiscible with water oil जो की पानी में नहीं मिल सकता is poured into one side oil देखो पानी में नहीं मिल सकता oil पानी में नहीं मिलता क्यों? क्योंकि oil की density पानी से कम होती है इसलिए पानी में नहीं मिलता, तैरता रहता है तो oil डाला हमने, is poured into one side until it stands at a distance of 10 mm above the water level on the other side meanwhile the water rises by 65 mm पहले पानी यहां पे था पहले पानी यहां पे था अब इकलिविरियम आ गिया है meanwhile the water rises by 65 mm from its original level पहले पानी यहाँ पे था, ओयल डालने पे पानी उपर आ गया यहाँ पे the density of oil is, बेटा सवाल क्या है, तो बेटा सवाल यह है कि करना क्या है तो density of oil is, तो बेटा हमसे पूछा क्या है, density of oil पूछा है बेटा है न, तो हम लोग कहा जा रहे हैं बेटा, तेल लेने जा रहे is, तेल की density लेने है है न, तेल की density लेने जा रहे हैρα है चलो भाई तेल लेने चलते है, आज ओ, the density of oil is, तो बेटा कैसे कैसे compare किया जाए क्या यहां और यहां का pressure बराबर होगा बोल बच्चा क्या यहां और यहां का pressure बराबर होगा बोल बोल बच्चन बोल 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 बच्चन क्या यहां और यहां का pressure बराबर होगा मुझे तो नहीं लगता क्यों क्यों क्योंकि fluids अलग-अलग है बेटा pressure is equal at same horizontal level for same fluid है ना तो बेटा यहां और यहां का pressure बरा यह P1 यह P2 देखो यह भी water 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 सही है तो बेटा दोन तरह water water so P1 is equals to P2 बेटा यहां pressure उपर कितना हो जाएगा हलवा सवाल दे रहा है master यह सब तो यहां P0 और यहां भी P0 हो जाएगा देखो systematic way में करोगे हैं अच्छे शे पढ़ोगे तो बढ़ियान इंबढ़ेंगे P1 कितना है P0 है और इधर की height कितनी है बता बेटा यह height अच्छा पहले लिख लेता हूं तुम्हें अच्छा लगता है ना H1 into R1 into G is equals to P0 plus H2 into R2 into G P0 P0 cancel अब तो H1 लिख दे यार यह height कितनी होई बोल भाई 65, 65, 10, 65, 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 65 होता है 130, 130 और 10, 140 तो यह हो गया 140 into density of oil into G is equals to बेटा P0 P0 तो cancel हो चुका है H2 की बात करें बेटा यह कितना उपर है 65, 65 यानि 130 into density of water into G, बेटा G से G cancel आंसर kg per meter cube में है तो density की water kg per meter cube में डाल दो density of water kg per meter cube में बेटा कितना 10 की power 3 kg per meter cube 0 से 0 मर गया और यहां density of oil लिखना मैं भूल गया तो बेटा density of oil कितनी होगी तो बेटा density of oil कितनी होगी draw O is equals to 13 बटे 14 into 10 की power 3 है ना kg per meter cube तो बेटा 13 बटे 14 approximately 0.9 के आसपस कुछ आएगा सभी को समझ में आ रहा होगा into 10 to the power 3 तो बेटा approximately आंसर कुछ 900 के आसपस आएगा अब मैं क्या यहां calculation करूंगा रहे मेरे को दिख रहा वो 0.9 के आसपस जाएगा है ना जीरो जाएगा 130 14 9 जा 126 समझ में आ गया अपने को 0.9 के आसपस आपस आपसंडी येस नीट निकल गया हमरा येस एक सवाल हो गया येस अब इस बार तो निकल जाएगा टन है इतनी कुशी आगे बढ़े गधा भाईया जी एक बात समझ लो जो 45 में से 40 करके आए वही है बढ़िया आपसे उमीद है मुझे 45 में से 40 की कल फिर से लेवल अप लेंगे पिछले लेवल अप बहुत बावाल मचा दिया आप लोग ने भाईया की इंसी आटी कराओ इंसी आटी कराओ इस बार इंसी आटी लिखके आते हैं कल है न जहीं मेंस के तगड़े-तगड़े सवाल कराये थे इतने बढ़िया यकीन वैच को फिर भी मजा नहीं आया चलो बेटा यह तो हो गया इनकी तो काम खतम ओ माई गड़ दिस गुष्ट कुष्ट फाइंड एक सो दाट फ्लूइड रिमेंस इन इकलिबरियम बटाई क्या है दोनों फ्लूइड कहां पर है नौ सेंटीमीटर नौ सेंटीमीटर पर हैं फिर क्या हुआ जैसे ही मैंने छोड़ा यह सिस्टम में स्लाइडिंग यह स्लाइडिंग बाउंडरी है इसे इसे स्लाइड कर सकती है यह कम देंस यह ज्यादा देंस है है ना तो क्या होगा जैसी सिस्टम को छोड़ोगे यह नीचे गिरेगा भाई यह भारी सा है गाना सा फ्लूइड है डेंसिटी ज्यादा है दो है इसका देंसिटी एक है तो मेरे से क्या पूछा है find x so that fluid remains in equilibrium हमने इस position में जैसे ही इसको छोड़ा t is equals to zero पे हमने इसको छोड़ा तो यह t is changing to infinite मालो मतलब find steady state में यहां पहुच गए steady state मतलब बेटा मतलब बढ़िया equilibrium आ चुका है तो equilibrium में यहां पहुचे क्या हुआ इधर से यह एक्स नीचे आया और उदर से वो एक्स उपड़ चला गया यह यहां से एक्स नीचे और यह यह आसे एक्स उपड़ और sliding boundary पहुच गई यहाँ sliding boundary पहुच गई यहां है संज़े कि नहीं संझे संझे कि समझाएं संजहावन बुजावन लेकर आएं, हमारी बुवा थी बच्पर में समझावन-बुजावन, है राक, तुम दीदी को मारे हो, समझावन-बुजावन लेकर आएं, समझावन-बुजावन हैं, यह सब समझ जाते हैं, ठेक है, तो, ऐसा होता था, I always respect my elder sister, और यह story तो कालपनिक थी, मैंने कभी उसको हाथ भी नहीं लगाया, कभी ऐसे सर से मुल्डी भी नहीं मोरी, कभी ऐसे घूशा भी, जैसे WWE भी नहीं खेला, यहां से, यहां से कितना नीचे, और मुन्ना, और कितना नीचे, X, और यह मुन्ना कितना उपर भागा, X, यहां से, यह X नीचे, और यह X उपर, अब क्या, सान्ती, कौन सान्ती, अरे भाईया, सान्ती मतलब इकली बिरियम, अरे बाबु भाईया, अब बात सुनो बेटा, मुझे एक बात बताओ यहाँ पे और यहाँ पे क्या प्रेशर सेम है आयान शामा बता रहा है पिलो फाइट काफी एच्चे घर के बालूम पढ़ते हो हम लोग तो स्लिपर्स फाइट खेलते थे यहां पे और यहां पे क्या प्रेशर सेम है कई लोग बोल रहें No कई लोग बोल रहें Yes देखो मैं आंसर दूँगा तुम थोड़ा था शौक होगे कई लोग कह रहें No कई लोग कह रहें Yes My answer is Yes Reason भी समझाते है Reason भी देंगे क्यों प्रेशर से में समझाते हैं अराम से अराम से बेटा ये एकलिविरियम में आ चुका है ये जो sliding boundary है ये रुक चुकी है अराम से समझो ये जो sliding boundary है ये रुक चुकी है ये किस पे आ गई बेटा रेस्ट पे आ गई है ये एकलिविरियम पे आ गई है अब ये boundary आगे पीछे मूव नहीं कर रही अब ये boundary आगे पीछे मूव नहीं कर रही रेस्ट पे आ गई है हां माश्टर रेस्ट पे तो आ गई है अच्छा मतलब जितनी फोर्स इधर से लग रही है उतनी फोर्स इधर स पहले में काफी उदास था, मैं काफी परिशान रहे था, एक तरफ से प्रेशर जादा था, एक तरफ से कम लग रहा था, मैं मूव करने लगा, और फिर मैं एकलिबरियम, अब मैं काफी अच्छा महसूस कर रहा हूँ, हाँ, मेरे उपर कोई नेट फोर्स नहीं है, तो दोनों एरिया, एरिया, कैंसल, प्रेशर क्या हो गया, बराबर तो डिफरेंट फ्लिविड के अंदर भी प्रेशर सेम हो सकता, अरे, क्यों नहीं हो सकता है भाई, अगर फोर्स दोनों तरफ से बराबर लग दी, तो प्रेशर सेम हो जाएगा, है, इसको मेहनत भी तो जादा करनी पड़ी इसको इतनी उपर जाना पड़ा pressure बनाने के लिए हल्का फ्लिविड है ना तो अपने को उपर rise किया कि मेरा h बढ़ जाए ताकि यहां कि मैं वही pressure लगा सकूं जो इसका इतना सा कॉलम लगा सकता है भाया इसको इतने बड़े कॉलम की जरुवत पड़ गई और इसका छोटा सा कॉलम वही प्रेशर लगा ले गया तो भैया प्रेशर यहां पे क्या होगा बराबर देखो यार दोस प्रेशर जो यहां पे होगा वो यहां पे होगा तभी तो यार दोस इकलिवरियम होगा है तो बेटा P1 और P2 क्या हो गए बराबर so P1 is equals to P2 इसके बाद बेटा इसमें कुछ नहीं बचा यहाँ पे pressure होगा P0 यहाँ पे pressure होगा P0 तो बेटा यहाँ की height कित्ती हो गई देख बेटा यह 9 था यह कित्ता था 9 यह line कित्ती थी 9 पे 9 तो बेटा यह 9 से x उपर गया 9 से x नीचे यह कित्ती है बेटा मास्टर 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 बेटा यह 9 था यह 9 से x उपर यह 9 से x नीचे तो बेटा यहाँ pressure क्या होगा P0 प्लस height wall height wall height wall 9 प्लस x density wall density wall density wall नहीं मजा आगा मास्टर इतनी तेज नहीं मास्टर हम लोग को धीमे धीमे हम नीच वाले हैं हम नीच वाले हम धीमे चलते हैं h1 into rho 1 into g लिखते हैं इधर P0 plus h2 into rho 2 into g लिखते हैं हमारी चाहते रामशी बात करो हम नीच वाले हैं h1 कितना होगा 9 plus x होगा बेटा rho 1 कितना है rho 1 कितना है 1 है और g की value g होती है बेटा h2 कितना होगा h2 बोल बेटा ये 9 ये x ये कितना हो गया राजा मुनना बेटा मेरी रानी बटिया कितना हो गया 9 minus x और density कितनी हो गई 2 into g और g ने g को मार दिया अब circulation करनी पड़ेगी circulation करते है 9 plus x is equal to 2 times of 9 minus x 9 plus x is equal to 2 times of 9 minus x तो बेटा 9 plus x 2 9 जाए 18 minus 2x बेटा 2x को इदल ले आए 3x is equal to 18 minus 9 तो हो गया 9 x की value 3 बोलाया बोलाया कोई बोले सी कोई बोले ए कोई बोले सी कोई बोले ए नमस्क्यार बच्चो मेरे राजा बेटे और मेरे राणी बेटियों सबी लोग यहां पर आ जाए respect to all the teachers क्या कुछ ग्यान वाली बाते करनी है पढ़ हो यार समय तुमको कांट्रो वरसी और ग्यान की बाते आगा पढ़ लो यूटूब तो पढ़ ले आए का बोला उसके बारे मेरे देख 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 यह बोला चले आगे बढ़े नो बीटेक एक लिखा है नो बीटेक मत करो बीटेक वैसे भी तुम नीट पाड़ लाए हो तुमको बेटा एंबी बीएस करना बीटेक थोड़ी दा करना है चले आगे बढ़े अरा नहीं है अला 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 मतलब की सेम होरीजॉंटल लेवल पे दो डिफरेंट फ्लुइड का प्रेशर भी सेम हो सकता है अगर इस तरह का एकलिवरियम अचीव हो जाए भाई यहाँ पे एकलिवरियम है ना इसके उपर अब कोई फोर्स नहीं लग रही जितना फोर्स इधर से उतना फोर्स इधर से इधर से फोर्स पी वन नहीं इधर से पी टू है तो बेटा दोनों अगर एरिया सेम है तो प्रेशर सेम होगा पी नौट प्लस हो जी पी नौट प्ल 2019 उडिसा 2019 एक बर मैंने किसी स्टेट का नाम प्रणाउंस कर दिया था मेरे पास मेल आ गया था यूर नोट प्रणाउंसिंग माई स्टेट नेम करें अरे भाईया सब भारती है दर दर हो जाता है थोड़ा प्रनेंसियसन पर जानने लोगे क्या उडिसा 2019 इन यूट्यूब आशोन इन दी फिगर न यूट्यूब यानि यहां पर आशोन इन डी फिगर वाटर और यूल रिंदी लेफ्ट साइड और राइट साइड तो यह घूर यह बनाते है क्या the density of oil is, सवाल पर आओ, the density of oil is, अच्छा ये कहानी है, अच्छा भाई, अच्छा भाई, बेटा मेरे को एक बात बताओ, ये जो है अपने पास, slider, इस पे दोनों तरफ से force क्या होनी चाहिए, बराबर हा या न, ये जो slider दिख रहा है, इस पे बेटा इधर से pressure कितना है, देखो यार दोस, इधर pressure P1, इधर P2 लिख लेते हैं, और इधर pressure P2 होगा, तो यार दोस, दोनों तरफ से pressure तो बराबर ही होगा अभी, देखो यार दोस, pressure बराबर तो होना ही पड़ेगा, क्योंकि force इस पे 0 होनी चाहिए, तो देखो यार दोस, इधर से force एफ लग रही है, इधर यार प्रेसर P0, यार प्रेसर P0, P1 is equals to P0, P1 हो जाएगा, P0 plus H1 into Rho 1 into G, P2 हो जाएगा, P0 plus H2 into Rho 2 into G, P0, P0 cancel, GGB cancel, H1 की value कितनी हो गई, 15, और Rho कितना हो जाएगा, Rho of water, बेटा H2, यार PP cancel, GG cancel, H2 कितनी हो गई, 20 into Rho of oil, बेटा किसमे density, kg per meter cube, तो water ही भी kg per meter cube में रख दो बेटा, कितनी हो जाएगी, 1000, 20 into density of oil, बेटा, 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 5, 3 is a 15, 5, 4 is a 20, तो बेटा, Rho not हो गया, 3 बटे 4 into 1000, बेटा, 3 बटे 4 कितना होता है, 0.75 into 1000, तो बेटा, ये कितना हो जाएगा, 700 kg per meter cube, बेटा, आपसन दिख गया आपको, very good, C option, yes, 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 my dear kids, yes, option C, got it, got it master, वाब बाई, मज़ा आ गया, exhaustive सवालों की practice के साथ, हम लोग पहुच गए है, एक topic को finish करके, variation of pressure in vertically accelerating fluid, तो अब समय आ चुका है, उस महान समय का, जिसका हम इंतजार कर रहे थे, अब हम लेंगे, मिलते हैं एक छोटे से, ब्रेक के बाद, तो बेटा, ब्रेक लेंगे एक छोटा सा, तो बेटा, दस मिनट का एक बरेक लेंगे प्यारा सा, टेंद मिनट का बरेक, और आपक समय śmشदू होता है अब, और ऐसा ना हो, कि ब्रेक के पहले तो लोग थे, ब्रेक के बाद सब गायब, कहां गये? और फोटबाल ने सब गायब हो गए? वो भाई साथ जो बया में यह बैटे थे, पूरी मुवी साथ तो लेके थे, कहां गये हो भाई साथ ? उन्ही का तो पॉपकोन चुरा के खा रहा था मैं, 1, 2, 3, एक मिनिट, तुम नीचे आओ पहले, 1, 2, 3, लेट्स गो, लेट्स फिनिस इट, येस, वी फिनिस इट टोड़े, डोंट वरी, येडwhat, येड़े, टूपकोन ऌने के तूझारैं, येज बिनिस इटकोन घर आखंए, ।भेश का रजल हैं बाहरे, कि कालने के खार। सब्स्तीय आजी कि क्लुम घटार्यों एटकोन का बो, को येजर्स ढमाता है, झाल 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 आओ बाई कहां रहे गए अरे भी मूवी के स्टार्टिंग में तो सब लोग थे कहां चले गए इंटर्बल हुआ कि नहीं सब भाग गए कल से मैं अटेंटेंस रजिस्टर ले के आऊंगा ब्रेक के बाद जो नहीं आया सब्सक्राइब खाथ यह जो सब्सक्राइब रॉन शुना So big boy is running all the time for toilet and water, toilet and water, toilet and water, all the time you are doing this. It's a shameful soul, you are such a big boy now. Where were you? और बताओ. यहां यकीनियन साहब आठे हैं क्या? तको इतनी तेजी से आंसर देते हो, ऐसा नहीं कि हमें सक नहीं होता है, हमें तुरिन सक हो जाता है कि तुम यकीनियन हो. सत्सच बोलो. सत्सच बोलो, वरना एक एक का नमबर निकलवा के यहीं से बिलाक कर देंगे. सही सही बता दो. स्टार्ट करूँ. चलो. आगे भाई, आगे, आगे, बहुत बड़ी है, बेटा, आप ही का इंदार था. जिसका मुझे था इंतेजार, वो हो तुम, वो हो तुम. यशनीमा जो कह रहा है, उसका अंसर नो है. फीजिक्स वाला है, सब का रखवाला, टुडू. फीजिक्स वाला है, सब का रखवाला, टुडू. फीजिक्स वाला है, सब का रखवाला, टुडू. फीजिक्स वाला है चले बेड़ा पढ़ाएं आप लोगो मैं हूँ यकीनियन हम है यकीनियन हम सब भी क्रिश हो तुम भी क्रिश हो हम सब क्रिश है पढ़ाएं यार चलो टाइंग बरवादी करने से कोई फायदा नहीं चलो स्पीड में चलेंगे गाली चलेगी तेज ठीक है समझ में आएगा टेंसन नहीं चलो आगे बढ़ते हैं अब थोड़ा सा कॉंसेप्ट थोड़ा सा बढ़िया लेके आ रहे हैं वेरियेशन ओफ प्रेशन इन वर्टिकली आसलरेटिंग फ्लूइड बेटा अभी तक फ्लूइड कैसे थे एकलिबरियम में थे अब कैसे हैं आसलरेटिंग फ्लूइड की बात कर रहे हैं variation of pressure in vertically accelerating fluid बेटा, accelerating fluid यानि ये equilibrium में नहीं है not an equilibrium, not an equilibrium बेटा, अब ये equilibrium में यहाँ not an equilibrium, vertically accelerating fluid इसके लिए एक बात समझ लो तुम बस एक बात समझ ले बेटा, यहाँ pressure कितना लेते थे हैं, उपर p0 लेते थे, और यहाँ pressure क्या लेते थे, नीचे p लेते थे, बेटा हम लोग क्या लिखते थे, p is equals to, बोल बेटा, क्या लिखते थे हम लोग, p is equals to p0 plus h rho g, बेटा इसमें सिर्फ एक बात समझने वाली है, कि ये g क्या है ये g क्या है, सार, g है, ये g ये g क्या है, what is this g, बेटा this g is not g, this is g effective this g is not g, this is actually g effective, this is g effective and g effective changes, वो मैं आपको बता चुका हूँ, pseudo वाला concept अभी देखेंगे और मज आएगा, अब हमन जाने वाले हैं vertically accelerating fluid में, g g नहीं है g हां है, मतलब g g, g g, g g, g g को नहीं है sir g g, g g, g g, g g is गुचर so g g, so p is equals to p naught plus h rho g g से क्या है, g effective, अच्छा भाईया g effective, क्या रहा specific gravity इतना मारेंगे, क्या रहा g को specific gravity तु अभी आया है गया नहीं से जाके g बेटा, g effective है अब देखो g effective का खेला क्या है g effective का खेला क्या है पहला accelerating upwards, दूसरा accelerating downwards बेटा, जैसे ही मैंने देखा कि पूरा का पूरा frame accelerated है, मैं क्या करूँगा जैसे ही मैं देखता हूं पूरा का पूरा frame accelerated है, मैं क्या करूँगा क्या करूँगा मैं सबसे पहले चुवावन जाओंगा और अपन चुवावन के अंदर बैट जाएंगे इस, एयोई चुवावन के अंदर बैट गए यह, जैसे ही accelerating frame देखते हैं, चुवावन के अंदर बैट जाते हैं, बाइट गए master, अब बेटा क्या करेंगे, इस acceleration को लगा दो यह बेटा हाइड कितनी है इसको आपन ले लेते हैं H सो बेटा P2 देखो यहाँ पर P2 है ना नीचे P2 is equals to P1 plus H rho और G effective में बेटा हम लोग G plus A लिक लेंगे clear हुई बात clear हुई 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 रटना नहीं है कितना चीज़े रट आगए भाई है रटना नहीं है तो बेटा A acceleration से उपर जा रहा है चुवा वन के अंदर वाइड गये जैसे ही चुवा वन कर अंदर वाइठे पलटकर M A नीचे लगाया M G पहले से प्रजाति बना दिया जाए तुम्हारे अंदर की गंदगी बाहर नहीं जानी है है ना सर इस बायोलजी नोट गंदगी तो बेटा A है नीचे तो A लग गया उपर और M G नीट है तो बेटा G effective क्या हो जाएगा G effective हो जाएगा इस बार G minus है सभी को दिख रहा है M G नीचे हमें उपर चुवा बनने किसी को दर्द नहीं हुआ था तो याद रखने वाली बात यह है कि जो P is equals to P not plus H rog हमने पढ़ा था उसमें G क्या होता है उसमें G होता है G effective यह बात याद रखनी है जो की situation के according बदल जाता है जो की situation के according बदल जाता है clear है clear है चलो आगे वड़ा जाए ओके next variation of pressure in horizontally variation of pressure in horizontally accelerating fluid बेटा P1 P2 बराबर होगा की अलग-अलग होगा same horizontal level पे pressure तो same होना चाहिए बोल बेटा बोल बेटा बोल बेटा P1 और P2 बराबर होगा की अलग-अलग होगा P1 और P2 बराबर होगा की अलग होगा सभी ने बोला same होगा P1 और P2 बराबर होगा की अलग होगा सभी ने बोला पिए 1 equal to P2 क्यों क्यों हुँ बेटा क्यों क्यों बेटा तो छोगी सेम होरिजॉंटल लेवल छोड़ा सा माश्टर के अंदर पागल पर भसा हुआ है तो सेम होरिजॉंटल लेवल है पर बेटा दिक्कत क्या थी ये फर्मुला हवा यार यह equilibrium का था भूल गया इसके लिए साफ साफ लिखा था यह formula कहा लगाना है equilibrium पर लगाना है यह equilibrium नहीं है क्योंकि fluid का acceleration दे रखा है तुम लोग को कुछ आता है नहीं है नेटो तो बेटा देखो यहाँ fluid का acceleration दे रखा है fluid का acceleration अब बैसा वगर acceleration दे रखा है तो equilibrium कई से हुआ तो अगर accelerating fluid है तो वो equilibrium थोड़ी ना है और जब equilibrium थोड़ो ना है तब pressure थोड़ो ना सेम होगा तो का करे master चूहा बनकर अंदर बैट चूहा बनकर अंदर बैट जा चुहा बनकर अंदर बैड़ जा अब बेटा A acceleration से आगे जा रहा है तो पीछे लगाएगा तू में साब बास A acceleration से आजा रहा है पीछे लगाएगा में साब बास A acceleration से आजा रहा है पीछे लगाएगा में साब बास बेटा इसको जरा ऐसा सीधा करने कोशिश करो, ऐसी mentally, एसलेशन आगे जार दा, पीछ लगाया मैं, जरा इसको सीधा करो mentally, अगर mentally अगर हम तद सीधा करें, तो P2 चला गया उपर और P1 आ गया नीचे, I don't like this naming convention, एक मिनेट P1 पीटी को जरा अलग करता हूँ, ऐसे ही, just for fun, I will like कि P1 और P2 को मैं interchange कर लूँ, थोड़ा सा अच्छा याद रहता है, याद दास्त के लिए, let us call this P2, let us call this P1, अगर मैं इसको सीधा कर दूँ पुरे को, इसको अगर मैं सीधा कर दूँ, तो P1 पहुँच गया उपर, P2 आ गया नीचे, हाँ माश्टर, और नीचे क्या लग रहा है बेटा, M A, अच्छा इसकी length कितनी है, L, अच्छा अगर नीचे M G लगता तो हम क्या लिखते, नीचे M G लगता तो हम क्या लिखते, P2 इसको सीधा कर दिया, अगर ये M G होता तो मैं क्या लिखता, P2 इसको प्लस H रो जी, तो बेटा अगर ये M A है तो मैं क्या लिखूंगा, अगर ये M A है तो मैं क्या लिखूंगा, P2 is equals to P1 प्लस H की जगे क्या आ गया, L, density कितनी है, रो, और G की जगे acceleration कितना है, ए, खतम, खतम, याद हो गया, खतम, टाटा, बाई-बाई, फिनिस, हो गया, खतम बेटा, बोल आया बाई, बोल आया, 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 acceleration A से जा रहा है, चुहा बन के अंदर बैटे, पीछे M A लगाया, acceleration A से आगे जा रहा है, चुहा बन के अंदर बैटे, पीछे M A लगाया, फिर इसको सीधा किया अगर ये नीचे mg होता तो मैं क्या लिखता P2 is equals to P1 plus H rho G H rho G H rho G तो बेटा मैं लिखा P2 is equals to P1 plus H की जगे L rho तो बेटा rho और G की जगे A वो लाया बहुत बढ़िया यानि pressure same नहीं होता यानि pressure same नहीं होता यानि pressure same नहीं होता accelerating fluid में same horizontal level पर pressure same नहीं होता accelerating का मतलब not in equilibrium तो अगली बार कोई आप से बोले की भाईया fluid में vacuum horizontal level पर pressure same होता है तो उससे बोलना ना कब सेम होता है जब fluid equilibrium पर होता है ठीक है अगर कोई आप से बोले कि भाया, accelerating fluid के अंदर क्या होता है pressure different होता है, तो उससे पूछाना कितना different होता है ठीक है, और वो बता दे कितना different होता है P2 is equal to P1 plus L rho A तो उससे ये पूछना ऐसा होने के बाद इस fluid का shape कैसा होगा अगर वो बता दे कि shape कैसा होगा P2 is equals to P1 plus L rho A, H rho G, L rho A, अच्छा, अई, सवाल आ गया, the liquid inside the container has density rho, बेटा, जो ये container है, इसके अंदर liquid है, उसका density न, rho है, choose the correct option, चलिए बेटा, पसंद करिए, अपनी मन पसंद पसंद बताईए, चलिए बेटा, चलिए, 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 च correct option पकड़िए इसमें से बेटा, बेटा जी, choose the correct option, बताएं, choose the correct option, choose the correct option, choose the correct option, correct option बताएं, MG क्यों नहीं लग रहा, इतनी मार मारेंगे न, horizontal में MG नीचे लगेगा, normal reaction cancel कर दे, उससे कुछ मतलबी नहीं आ, MG से, चलिए, बेटा, बेटा, तो बेटा, अगर मैं इसको देखूँ, तो horizontal level पे मैं, एक PA minus PB लिख सकता हूँ, बेटा, A दर है, है न, तो अगर इसके अंदर मैं चूहा बन कर बैट जाऊं, तो बेटा, acceleration पीछे होगा, एक तो बनेगा PA minus PB, बेटा, PA पे ज्यादा होगा न, नहीं समझे, PA पीछे है, न, so PA, ऐसे लि बेटा, C के साथ भी बन सकता है, PC is equals to PD plus L rho into A बन सकता है, देखो जरा, PA minus PC is equals to 2 rho GL, PA minus PC, न, बेटा, PA का प्रेशर तो कम होगा, न, C का प्रेशर जादा होगा, नीचे आते वक्त प्रेशर बढ़ता है, तो वैसे भी option तो गलत हो गया, है न, यहां पर यह भी देखो, pressure variation with depth, वो भी लगाओ, यहां तो नीचे प्रेशर जादा होगा, प्रेशर एट C जादा होगा, यहां तो A का जादा कर रहा है, गलत हो गया, दूसरा, PC minus PB, PC minus PB, पता नहीं, इसके बारे में देखते हैं लोको, PC minus PB, diagonal, देखते हैं, PC minus PD, PC minus PD, PC minus PD is equals to H rho A, A की value कितनी है बेटा, G के बराबर कितना हो गया, L rho G, PC minus PD, rho GL साथ हित है, खत्म, C, आगया तवी का C, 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 next question, 18, a closed rectangular tank is completely filled with water and is accelerated horizontally with an acceleration towards right, बिटा this के अंदर क्या किया है, completely filled with water है, इसमें धेर सारा पानी भर दिया है, okay master, lots in lots of water, we enjoying, इसके अंदर क्या किया है, धेर सारा पानी भर दिया है, फिर क्या बोला है, and is accelerated horizontally with an acceleration towards the right, इसको horizontally accelerate कर दिया है pressure is, अब सवाल पूछा है pressure is, maximum at and minimum at, पूछा है pressure कहाँ पे maximum होगा और कहाँ पे minimum होगा, अब दिमाख लगाना है इसमें periodic table की तरह, periodic table की तरह, कि भाई कहाँ पे ionization potential maximum होता है, कहाँ पे minimum, from going left to right it decreases, from going top to bottom it increases, सब दिमाख लगा के, कहाँ पे maximum और कहाँ पे minimum, बेटा राम से सुनो मेरी बात, A और D में बताओ कहाँ पे pressure जादा होगा, A और D में बताओ pressure कहाँ जादा होगा, मेरे ख्याल से A पे जादा होगा, है ना भाई, अगर मैं A और D में पूछू हूँ तो A पे pressure जादा होगा, yes or no, pressure at A, भाई ये A आगे है, चुवा बन कर अंदर भाई थे, पीछे M A लगाया, तो pressure at A is equals to pressure at D plus rho, plus H rho G, अब H मुझे नहीं पता, यहाँ पे तो length भी नहीं दे रखकी, L ले लेते हैं, plus L rho A, तो बेटा, A पे pressure D से जादा होगा, पहली बात, pressure at A is greater than pressure at D, है ना, अच्छा, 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 और B पे pressure A से भी जादा होगा, yes or no, B का pressure A से भी जादा होगा, नीचे जा रहे हो, pressure at B is greater than pressure at A, और B का pressure C से भी जादा होगा, क्यों, pressure at B is equals to, pressure at C plus H rho A, तो B का pressure C से भी जादा है, और C का pressure D से जादा है, yes or no, लो, कहानी पूरी बन गई, कहानी complete हो गई, the whole story is completed, B का pressure सबसे जादा है, pressure at D, देखो C का pressure D से जादा, pressure at C is greater than pressure at D, pressure at B is greater than pressure at C, is greater than pressure at D, and pressure at B is also greater than pressure at A, तो maximum to B मिल रहा है, मेरे को साफ साफ दिख रहा है, maximum at B, ये, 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 तीन option होगा बेटा, अब बात करते हैं minimum की, तो बेटा, इन दोनों में से pressure किसमें जादा होगा, इन दोनों में से pressure किसमें जादा होगा, C में, कम किसमें होगा, इन दोनों में से कम किसमें होगा, D पे इन दोनों में से कम किसमें होगा A पे इन दोनों में से कम किसमें होगा D पे सो D हो गया minimum A बोला आया नहीं समझे अरे यार इन दोनों में से प्रेशर किसका कम होगा D का कम होगा क्योंकि उपपर है इन दोनों में से प्रेशर किसका कम होगा A का कम होगा क्योंकि उपपर है इन दोनों में से प्रेशर किसका कम होगा D का कम होगा खतम यार D minimum comparison तो हो गया न क्लियर हुई बात अललललललल मेला बच्चा बेटा इन दोनों में से प्रेशर किसका कम होगा D का उपपर है इन दोनों में से प्रेशर किसका कम होगा A का उपपर है इन दोनों में से प्रेशर किसका कम होगा D का तो D का सबसे कम शेप of liquid surface due to horizontal accumulation, बिटा क्या होता है जब ग्लास में पाणी हो और उसको अईसे ले कि जाओ, पानी पीछे चलाना है, कभी देखाएं कि नहीं कि देखाएं, ग्लास में जब पानी होता है और उसको अईसे करो, ग्लास में पानी कभी देखा है, मेज देखा है, टेबल पर गिलास सीसे का उसके अंदर पानी फिर अगर ग्लास को ऐसे ऐसलरेट करो ऐसे तो पानी पीछे की तरफ नहीं आ जाता यूँ देखाऊगा हाँ देखाऊगा न ऐसे पानी ऐसे आता है बड़ा मचे चप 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 तो वही है तो शेप ओफ लिक्विड सर कभी जगे जाता है सही बात है तो बटा यू चला गया अच् participant हो लोग है धिर दखेंगे मस्टर भी तुन दिन अच्छिछे डिशा मृफ शेटर देगा उपकी बटैrete इंगल हो यहां पे निकृट लोग निकालतें आए यहाँ पे प्रेसर है P1 और यहाँ पे प्रेसर है P2 इदर लिक्विड क्या हुआ उपपर चला गया देखा भी होगा ग्लास को ऐसे आगे करो तो ऐसे लिक्विड पीछे भग जाता है यह ना अच्छा यहाँ प्रेसर P1 यहाँ P2 बेटा यह बाहर एट्मोस्फेरिक प्रेश सेम लेवल पे एकदम हैं, एकदम सेम लेवल पे हैं, क्या ही प्रेशर चेंज होगा, सो P1 और P0 तो बराबर दिख रही हैं, मुझको, P1 और P0 तो मुझको बराबर दिख रही हैं, आच्छा, क्या P2 और P0 बराबर हो सकते हैं, क्या P2 के लिए equation बनेगी, P2 is equals to, बोल भाई, सही लिखा है कि नहीं सही लिखा हैं, येस और नो, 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 येस और वैटा, यहाँ पे प्रेसर P1, यहाँ पे प्रेसर P2, बाहर एटमोस्फेरिक, बाहर एटमोस्फेरिक, अ ग्लास ऐसे किया चपाक पानी पीछे, चपाक पानी पीछे, तो अपर निकाल लें कितना एंगल, कितना एंगल बना रहा है, यह ऐसे, इमाजिन, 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 फिजिक्स is all about imagination, it's not about 3D and animation, it's about imagination, तो भाई जब ग्लास को ऐसे लाएगा तो पानी पीछे, चपाक पीछे, बेटा, P0, P1 के बराबर है चिपका क्यों नहीं दे रहे हैं, इसको इधर लेओ, पहली चीज, दूसरी चीज देखो जरा ध्यान से, बेटा, ये पूरा सिस्टम A acceleration से आगे जा रहा है, अगर मैं चूहा बन कर अंदर बैड जाओं, तो बेटा, पीछे क्या लगाओंगा मैं, M A लगाओंगा, तो दूसरी equation क्या बन सकती है, जरा बता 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 बता, अगर मैं चूहा बन कर अंदर बैड जाओं, अगर A acceleration से आगे जा रहा है, अगर a acceleration से आगे जा रहा है तो क्या होगा पीछे में लगेगा अब बोल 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 क्या लिखेंगे अपन मैंने कहां पानी पीछे जाएगा तुमने कहांуса हा हाँ पानी पीछे जाएगा तुमने कहां हाँ अरे यार फील ले क्या, ग्लास में पानी पीछे, एंगल थीटा, मैंने बोला यहाँ प्रेशर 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 लगेगा, यहाँ प्रेशर प्रेशर लगेगा, यहाँ प्रेशर प्रेशर लगेगा, यहाँ प्रेशर प्रेशर लगेगा, यह इधर ले आए P2-P1H rho G सही है फिर हमने कहा यह acceleration से आगे जा रहा तो पीछे A में लगाया तो अपने लिख सकते हैं P2 is equals to P1 plus H rho A है ना H rho G P2 is equals to भाई यहाँ प्रेशर जादा होता है ना जिधर acceleration P2 is equals to P1 plus H rho A इसको देल आए P2-P1 is L rho A बेटा इन दोनों को बराबर कर दो तो तुम्हें मिलेगा फ्राम 1 एंड टू फ्राम 1 एंड टू H rho G is equals to L rho A तो बेटा यहाँ से rho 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 दिया तो H G is equals to L A H G is equals to L A अब बेटा मेरे को tan theta की value बता दे मेरे को tan theta की value बता दे H G is equals to L A मेरे को tan theta की value बता दे बेटा एक जगा पेज नहीं है बेटा tan theta की value बताओ क्या tan theta की value H बटे L होगी Yes H बटे L होगी Yes यहाँ से बेटा H बटे L किसके बराबर है H बटे L किसके बराबर है A बटे G के बराबर है किसके बराबर है A बटे G के बराबर है H बटे L किसके बराबर है A बटे G के बराबर है खतम खतम, टाटा, बाई बाई, फिनिश, हो गया clear, हो गया 10 थीटा is H by L और H by L किसके बराबर, A by G के है ठीक master, समझ में तो आ गया शवाल करोगे बटे, शवाल, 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 शवाल clear है अंदर सिलिंडर कैसा है yellow color का बनाया नहीं पर मैं नहीं बताऊंगा सिलिंडर कैसा बकवास सवाल पूशते हो बटे, इमाजनरी सिलिंडर है, हमने सोच लिया हमने इमाजन कर लिया अंदर एक सिलिंडर है I request all the choosas, don't come in umeed batch see, this is not the class for choosas this is the class for neat droppers only all those who are going to attempt neat dropper भी नहों पर neat attempt करने जा रहे है not for choosas who are looking for the opportunity कि मैं Newton का second law गलत प्रूफ कर दूँँगा this is not that class okay, very good clear है, बहुत बढ़िया आगे बढ़े एना चलो, आगे हैं रहे हों whether होो प्रृत है यहां कॉंसा friction लगे खहाएो बताई। यहां पर लिमिट उलग जाएगा यहां guar लिमिटर लगाम से चलरही है कैलिटिक लगेगा, well units other ones infinite जो होता है वो नोट डिफाइंड होता है इंपनेट थोड़ी नहीं होता है आपको नहीं आता है तो वो चूजे भी डोंट नीड है ठीक है आगे बड़ते है चलो तो चलो आओ सवाल आओ जाओ जाओ अपको अपको यह अपको नहीं होता है तो बेटा यह थोड़ा उपर उठ जाएगा यह नीचे चला जाएगा सभी को समझ में आँ रहा होगा तो जब इसको आप आगे बढ़ा होगे तो इधर से यह नीचे और यह थोड़ा सा उपर चला जाएगा और उप्रशणी है रोग जाएगा यह नीचे योपर चला जाएगा तो याद कने का तो यह होगा तो यह रोग is equals to L row A, खतम, यहां से row row cancel, HG is equals to L A, यहां से H की value कित्ती हो गई बेटा, L A by G, यही होगा, B, सभी का आ गया, L G by A, no, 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 L A by G, देखो यह मिश्टेक होगा तुमिशे, इसलिए कहा रहा हूँ, ऐसे याद रखो, H rho G is equals to H rho G, महा पर मतलब expression change किया था है, मैंने, H rho G हो, धर H rho G को क्या बोला था, मैंने, H की जगे L L O, रो और G की जगे A, फिर उसके यहां देटा, rho rho cancel, H G is equals to L H is L A by G, सभी का clear है, clear है, clear है, clear है, clear है, बहुत बढ़ी हां, आगे, थवड़ा सा boring topic, barometer, barometer is a device used to measure atmospheric pressure, torsally devised क्यों, क्यों किया आपने, device a method for measuring atmospheric pressure, ठेक है, good, torsally devised a method for measuring atmospheric pressure, ठेक है, thank you, a long, a long, a long, a long glass tube closed at 1 and then filled with mercury is inverted into a trough of mercury, this device is known as mercury barometer, तो बटा टॉरसली थे, ठेक है, टॉरसली ने क्या किया, कि एक device बनाई, barometer और हमारे सलेबस में डलवा दी, अच्छा, ठीक है, अब देखो, यह है, barometer, अच्छा, बहुत सुंदर लग रहा है, यह इसमें खड़ी pipe है, अब बटा, यह यहाँ पर क्या होता है, barometer के अंदर, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, टॉरी, सीली, एक मिनट, एक मिनट, मैं याद करके आया हूँ, टॉरसली की spelling तो मेरे को हमेशा से याद है, फिछले 3 साल से, so, टॉरी, मेरे एक थोड़े गरदन में दर दे, थोड़े दर कर रहा ह है, सीली, तो यह होता है, टॉरसीलियन वैक्यूम, टॉरसीलियन वैक्यूम, टॉरसीलियन वैक्यूम होता है, टॉरसीलियन वैक्यूम में, हाँ सिलेबस में है, पूछने लग गए, टॉरसीली, टॉरसीली मतलब, अब यहाँ हम लोग यह करी हैं, आज, नाम का मतलब सीखन लेंगे टॉर्सलीन वैक्यूम में क्या होते हैं मर्करी के हौले हौले हलके हलके वेपर होते हैं ठीक है evaporation occurs at all temperature, ठीक है, forget about boiling, है न, vaporization, I am very sorry, vaporization तो हो गई न, तो vaporization occurs at all temperature, तो यहाँ पे कुछ vapors होंगे, मरकरी के, I am very sorry, not evaporation, vaporization तो यहाँ, तो उसका pressure कितना है, 0, बहुत कम है, अच्छा बेटा, यहाँ पे क्या pressure होगा C पे, बेटा, C, C level, मतलब C, मतलब C, तो इस C point पे क्या pressure होगा, बेटा, atmospheric, और इस B point पे क्या pressure होगा, वो मुझे देखना है, ठीक है, अच्छा, B और C same horizontal level पे है, यह मैंने चूस किया, ठीक है, C पे कौन सा pressure होगा, atmospheric pressure होगा, C पे कौन सा pressure होगा, atmospheric, जड़ा मेरी बात ध्यान से सुनें सभी लो, हाँ, यही पे आए, C पे कौन सा pressure, pressure at C, why, because they are at the same horizontal level और कोई यहाँ पे acceleration अगेरा तो है नहीं, तो pressure at B is equals to pressure at C is equals to PATM, pressure at B is equals to pressure at C और C पे क्या लग रहा है, atmospheric pressure, अब बेटा, B पे क्या pressure होगा, P naught plus, अब P naught क्या है, 0 है, 0 plus H rho G, यह pressure कितना होगा बेटा, PB का, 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 PB का pressure बोल बेटा, उपर कितना है, 0 plus H rho G, और PB का pressure PATM के बराबर है, कहने का मतलब यह है, कि PATM कितना होगा, H rho G होगा, नहीं आ या मास्टर कुछ भी बेटा ये क्या है बेरो मीटर का डंडा बेरो मीटर के डंडे को यू रखा उपर क्या है बेटा उपर है vacuum, torcion, vacuum थोड़ा बहुत mercury का vapor है बेटा यहाँ बेप्रसर क्या होगा atom square का और यहाँ का प्रेसर यहाँ का प्रेसर बराबर होगा same horizontal level मैंने कहा pressure at b is equals to pressure at c is equals to p atm yes master सही है अब बेटा मैंने बोला pressure at b क्या होगा 0 plus h rho g 0 plus h rho g ये भी सही है तो बेटा ये p b किसके बराबर है p atm के तो p atm is equals to h rho g मिल गया बेटा atmospheric pressure अब हम लोग अपनी आखों से है न या जिनकी आखों से आप दुनिया देखते हों उनकी आखों से जो आपको धोका दे रहे है रोज तो अपनी आखों से अपन इसमें height देख लेंगे कि mercury की height क्या है note कल लिया हमने density of mercury पता है 13.6 into 10 दिव बार 3 kg per meter cube यही तो सीखा आज के lecture से है ना और अपन को G की value पता है अपन height of mercury observe कल लेंगे अपन density of mercury जानते है अपन G की value जानते है रख के क्या निकाल देंगे atmospheric pressure at any place so this is the way how you calculate atmospheric pressure clear बाया जी height ऐसे देख लेंगे है ना और density of mercury अपने को रटी हुए 13.6 into 10 की पावर 3 और G की value अपने को पता है डाल देंगे बायलू आ जाएगी बोलो आया sir you are from ICC school but still don't launch ICC batch for class 10 I am from ilahabat but I am not contesting ilahabat elections also what is this what what is this diamond clear बोल ला है वाह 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 in the experiment it is found that mercury काउन सा experiment भाया कहा हो रहा है in the experiment it is found that mercury column in the barometer has a height of about 76 cm at sea level इसा देखा गया किसने देखा बविता के गरवालो ने sorry बविता okay no family okay sorry so बविता के चाचा ने देखा in the experiment it is found बहुत बड़ सैंटिस बनते हैं खुदको in the experiment it is found that mercury column in the barometer has a height of about 76 cm at sea level sea level पे कोई गया, बेरो मीटर को रखा कितनी height है? 76 अब pressure कितना होगा? आओ pressure at sea level pressure at sea level तो बेटा, बेरो मीटर में pressure की reading कैसे आ रही है? P A T M is equals to H rho G, H कितना है? 76 cm 76 but a 100 into density of mercury 13.6 into 10 to the power 3 into G की value 10, तो बेटा ये सारी value रखके हमको value मीडी 1.01 into 10 to the power 5 newton per meter square और इसी को हम लोग ने बोल दिया 1 A T M clear है? 1 A T M 1 A T M बोलो clear है? 1 A T M 1 A T M pressure at sea level is 1 A T M clear है? A pressure equivalent of 1 mm is called a TOR अब ये क्या मतलब हुआ? अब बेटा प्रेशन ना height के terms में मेशर कर सकते हैं 76 cm of mercury मतलब 1 A T M अब यहां से अपनी एक logic बन रही की नहीं बन रही है? ये भी तो एक तरीका हो गया pressure measure करने का क्या चीज धूड़ी है? गजब गजब 66 cm 66 cm मतलब 760 mm क्या सकते हैं? 76 cm मतलब 1 cm is 10 mm 760 mm of HG इसका मतलब क्या है? 1 A T M तो एक तरीका ये भी हो गया आज से pressure measure करने का ये भी एक तरीका हो गया pressure measure करने का height of mercury column से height of mercury column से ये भी एक तरीका हो गया height of mercury column 760 mm of HG 1 A T M ये एक तरीका हो गया height of mercury column इसमें कई बार पूछा जाता है कि mercury ही क्यों use करते हैं? देखो नीचे तो वही कहानी समझाई है अब pressure equivalent of 1 mm is called a TOR 1 mm को हम लोग 1 TOR बोल देते हैं और 760 mm क्या बन जाएगा? अब pressure equivalent of 1 mm is 1 TOR तो बिटा 760 mm क्या हो जाएगा? ये मैंने starting में लिखा था आज के lecture के 1 A T M is 1.01 10 की पार 5 Pascal is 1 bar is 760 mm of HG is 760 TOR अब pressure equivalent of 1 mm is called a TOR तो 1 mm को 1 TOR भी बोल सकते हैं तो 760 TOR है ये तो starting बता दी था 1 A T M is 1.01 10 की पार 5 Pascal is equals to 1 bar is equals to 760 mm of HG is equals to 760 TOR अब मैं पूछ रहा हूँ why mercury? why HG? ठीक है? why mercury? तो इसका प्यारास answer comment में लिखना है it is cheap मारेंगे बहुत पानी से cheap कुछ है क्या? water ले ले? mercury cheap लग रहा है तरे को why not water then? है? you tell me नेहा पाल नेहा पाल आप बताएं why not water is used? water क्यों नहीं use करते यहाँ? water तो और सस्ता है, खाली मिलता है water transparent है, दिक्कत यही है transparent आर पार दिखने लगेगा दिखेगा इनी reading कहा है? पानी भर के ले गए? tube के अंदर tuba में पानी भर के ले गए? tuba में पानी भर के ले गए? भया transparent है, रीडिंग ही नहीं पापा होगे दूसरी बात क्या है? water की density बहुत कम है तो hide बहुत जादा लेगा, दूसरा दिक्कत यह है high density है, hide जादा लेगा और क्या दिक्कत है? बहुत दिक्कत है water के अंदर it's his choice, मारेंगे इतना न दिक्कत क्या है? water is toxic, चीची खीची, खराब रीजन बता रहे हो water weds the glass, दूसरी दिक्कत क्या? glass में चिपक जाएगा पानी, यहना दूसरी बार reading सही नहीं आएगी, mercury does not wet the glass यह हो गया, खुद ही बता रहे बच्चे बताते जो, does not stick to glass अच्छा, Mercury क्या होता है? चम्कीला होता है. काईची होता है, चम्कीला होता है शाइनी होता है, ओपेक होता है, light को block करेगा water transparent है, reading नहीं दिखे की transparent में कहा water है, कहाँ पे glass है दिखे गई नहीं, कहा water खतम हुआ, कहाँ glass Mercury क्या opaque है, shiny liquid है दिखाई पड़ता है मरकरी की specific gravity यानि relative density बहुत जादा है तो कम height में काम बनता है अगर मैं water use करता तो बेटा 1 ATM के लिए मुझे water की कितनी height चाहिए होती मेरे को water की 10 meters की height चाहिए होती 1 ATM के लिए water की कितनी height चाहिए होती 10 meter 10 meter की water की height 10 meter समझ रहे हो 1 meter, 2 meter तो 10 meter बड़ा कहां से pipe लेके आएगा मैं barometer लेके जा रहा है अपन tractor JCB की खुदा ही देखने जा रहा है JCB लेके चलना पीछे पूरा 10 meter लंबा barometer ये 1 meter होता है 10 meter रही से room से लंबा barometer लेके जाएंगे इप्रेशन वज़र करने तो ये सब प्रॉब्लम है water के साथ challenges है ठीक है transparent है तो इसको comment में सब लोग न सजा किसका एक answer लिखना comment में सजा के ठीक है छोटे भाइबैन से लिखवा देना बाकी ये हो गया 1 tor is 133 pascal you don't need to learn this data manometer manometer कौन है जो मोनू का दोस्त होता है manometer क्या होता है ये gas pressure measure करता है manometer क्या measure करता है बेटा जी manometer measure करता है gas का pressure measures gas pressure gas pressure measure measure करता है तो बेटा ये रहा manometer ये gas रहा और ये रहा manometer का arrangement अब बेटा इस gas का pressure माल लो PG है ठीक है इस gas का pressure PG है paying gas ये इसका PG है अच्छा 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 तो बेटा यहाँ पे देखो इस जगह पे gas का pressure PG होगा और इस liquid के pressure को मैं P1 माल लेता हूँ चलो तो इस जगह पे बेटा देखो या के equilibrium हो गया है यानि gas का pressure P1 के बराबर अच्छा ये liquid सेम बरा है water बरा हुआ इसके इंदर और कोई liquid नहीं है you can use water you can use mercury तो बेटा यहाँ पे किसका pressure है gas का pressure है और यहाँ किसका pressure है liquid का अब देखो ये horizontal level है और horizontal level pressure क्या होगा सेम क्योंकि same liquid है बात समझो भाई ये 1 पे भी liquid है भाई यार डिसलाइक मत करना भाई वीडियो को भाई वीडियो को डिसलाइक नहीं करना है भाई दिल से बुरा लगता है भाई भाई यार भाई यार तुम लोग वीडियो को डिसलाइक कर देते हो ये P1 ये P2 और बेटा यहाँ काउंसा pressure है pressure of gas है तो एक बात बता एक बात बता यहाँ का pressure P1 और यहाँ का pressure P2 दोनों बराबर होगा और P1 P2 के बराबर होगा तो अपन बोलेंगे P1 equal to P2 ठीक है और P1 P2 कितना होगा ये P0 plus H rho G P2 कितना होगा P0 plus H rho G अरे हाँ या ना यार P2 कितना होगा P0 plus H rho G और P1 P2 के बराबर एक काम करते हैं P1 किसके बराबर P1 किसके बराबर pressure of gas के और P2 किसके बराबर P0 plus अब बेटा हम लोग अपनी बटन भरी जैसी आखों से अपनी बटन जैसी आखों से H देख लेंगे बटन जैसी आखों से H देख लेंगे बटन जैसी आखों से H देख लेंगे पीनॉट हमें पता होगा काम खतम, clear, खतम, बोलो खतम, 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 बोलो हो गया, pressure of gas निकलाया, height देख लेंगे कितनी है, और भाया density तो पता ही है, यहाँ जो liquid भरा है, उसकी density रख देंगे, खतम, this is what, manometer clear, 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 clear आरे यार सिंपल है देखो अगर मैंने यहाँ पे कोई एक प्रेसर लगाया एक इन्क्लोस्ट फुलिट कहां पे लगेगा बिटा यह ध्यान रखना पास्कल्स लॉग कहां पे वैलिड है पास्कल्स लॉग वैलिड है इस पे किस पे इस पे इस पे इस पे वैलिड है पास्कल्स लॉग Contained in a vessel बिटा कहा भी लगता है Inclosed fluid पे लगता है कहा लगता है Inclosed fluid पे लगता है अब देखो जरा यहाँ पे अगर मैं कोई प्रेशर लगाऊं यहाँ पे मैं कोई extra pressure लगाऊं माल्लो मैंने यहाँ एक delta P pressure लगाया which is force upon area अगर यहां पे मैं extra pressure लगाऊंगा तो बटा यहां पे भी वो extra pressure आएगा यहां पे भी वो extra pressure आएगा यहां पे भी वो extra pressure आएगा मेरे करण अर्जुन आएंगे मेरे करण अर्जुन आएंगे बात समझो, अब जरह definition पढ़ो Whenever external pressure is applied on any part of a fluid contained in a vessel it is transmitted, it is transmitted undiminished and equally in all direction बिना diminished हुए और बराबर से हर direction में, हर जगा enclosed fluid में वो extra pressure पहुच जाता है मालो एक गुबाडा बंद है और उसके अंदर है पानी एक गुबाडा बंद है और उसके अंदर है पानी यहाँ पे आपने उंगली से दबाया यहाँ पे आपने उंगली से दबाया आपने extra pressure लगाया यहाँ पे आपने उंगली से दबाया आपने extra pressure लगाया यह extra pressure हर point पे पहुचेगा फिर से बताऊंगा फिर से बताऊंगा, तुमको समझाऊंगा तुम्हे पास कल सुल सिखाऊंगा वाव माशतर वाव वाव जि तुमúde आजे देखो अगर यहां माल si एक एक्ठ्र प्रेशर डाल दिया शुँर्स कलो टू पास कल का मैंने यहां पर two isτο प्रेशर टीय ¿कैसे टीय किया फ्रेश लगा के जनेरेट कर दिया बेटा Inclosed fluid था मैंने force लगाई Inclosed fluid पे मैंने force लगाई Inclosed fluid इसे force लगाया तो pressure generate हो गया भी या बंध था इसे मारा तो force upon area से pressure generate हो गया माल लो pressure generate हुआ 2 pascal का ठीक है कितना 2 pascal अगर यहां पे 2 pascal generate हुआ तो यहां भी प्रेशर दो पास्कल बढ़ जाएगा पहले जितना था वो था दो पास्कल और बढ़ जाएगा यहां भी प्रेशर दो पास्कल और बढ़ जाएगा यहां भी प्रेशर दो पास्कल और बढ़ जाएगा माललोच लग लायन में लगे District सबको मिलता है वही जीज है यह धक्का ही तो है पुचकु यह क्या तुमने एक extra pressure दिया एक बंद जग्हे में सारे fluid के molecules कैसे होंगे जुड़ जुड़ खड़े होंगे ऐसे बाइठे होंगे fluid molecule सोचे अंदर कैसे होंगे दूसा प्रेशर सबको मिला तो जो भी आप external pressure चेंज करोगे किसी एक पॉइंट पे वो हर जगा चेंज इक्वली अंडिमनेज्ट बिना खतम हुए हर जगे पहुचेगा यही बात लिखी है whenever external pressure is applied on any part of a fluid contained in a vessel इसमें बंद होना जरूरी है enclosed होना जरूरी है it is transmitted undiminished and equally in all directions बिना खतम हुए और बरावर से हर direction में पहुचेगा बोलो आया की नहीं आया बोल अभी आया की नहीं आया बोल क्लियर हुआ की नहीं हुआ बोल क्लियर हुआ की नहीं आज कितना लंबा जाएगा कोई रिकार्ड नहीं बनेगा टेंशन मतलो टापिक एदम टाइम पे खतम होगा, सब पढ़ा के खतम होगा, मैं तेज चल लाँ, टिंसन मतलो, बताओ, अर आया, आपके रहा, ग्राविटी की वज़े से प्रेसर, आया, आया, प्रेसर हर चीज की वज़े, कुछ और पढ़ा रहा है, कुछ और पूछ रहा है, मैं बता र यह सब तो ऐसी मोटिवेट करने के लिए बोलते हैं, यार, यह सब तो साइर टीचर मोटिवेट करने के लिए बोलते हैं, सब को सब आता था, तेखो, जैसे यहाँ पर अपन के पास क्या है, यहाँ पन पास पिचकारी है, यह पिचकारी जैसा नहीं लग रहा है, इसे देल्टा पी यहां पे भी प्लस डेल्टा पी यहां पे भी प्लस डेल्टा पी हर जगा यहां पे भी प्लस डेल्टा पी यहां पे भी हर जगे बराबर से देखो सोच के देखो अगर यहां से पुचुक करें पुचुक करें क्लियर हुआ हाईड्रोलिक लेफ्ट सबने देख रखी है application of Pascal's law सबको पता हो गए यी बात बच्पन से देखते आ रहे हो मेरे ख्याल से लकेजी की किताब में होता था हमारे स्कूल में तो था हमारे स्कूल में पढ़ा जाता था जी तुम्हारे स्कूल वाले कितने खराब है हमारे या तो था है ना और उनका स्कूल जाके देखो है डंबे पर डंबा इसना स्कूल निकलता है अब लोग कॉलेज में हमारे स्कूल में तो ऐसा था फिर मैं पहुंचा और एक में दोस्ते हमारे स्कूल ऐसा है हमारे इतना बड़ा है मैं uthattik उनके शहर है तो लाह कहा है यह वहारा इसुछ है हमना में चाहा है हमें आ। स्कूल और इतना हम लोग इमोशनल होते थे ये मेरा स्कूल ये तुम्हारा स्कूल अच्छा तुम लोग तभी स्कूल में हो ओ स्वारी है दस साल रुकों थब समझ में आएगा जतर यहाँ पर आते हैं तो भी दो योड़लिक लिफ्ट है यह बटा जादू करती जादू यहाँ आप I have कैसे होता है जादू, देखो जरा, बढ़ा मज़ा आएगा, बढ़ा मज़ा, बढ़ा यहां से force लगाई, तो यहां पर हमने कुछ delta P नहीं दे दिया, क्या, दे दिया, force लगाते ही, जो delta P यहां दिया है, वही delta P यहां प्राप्त होगा, क्यों, क्योंकि यह enclosed fluid है, जो भी excess pressure ल से, तो यहां मैंने delta P दिया, तो यहां पे भी delta P कहरी हुआ, बहुत बढ़िया, तो इधर का delta P, उधर के delta P के बराबर, तो delta P of one side is equals to delta P of other side, है न, जितना pressure यहां excess दिया, वहां पे भी extra मिला, बेटा, pressure कितना होगा, F1 by A1, और यहां कितना हो जाएगा, F2 by A2, ठीक है, अभी देखो, मजा आने वाला है, अभी आने वाला है, मजा, अभी आने वाला है, मजा, F1 by A1 is equals to F2 by A2, अच्छा, बहुत है, अब सुनो, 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 ध्यान से, ध्यान से, F2 by F1 is equals to A2 by A1, ठीक है, सबको दिख रहा है कि A2, A1 से जादा है, A2, A1 से जादा है, सबको दिख रहा है, सबको दिख रहा है, A2, A1 से जादा है, इसका मतलब F2, F1 से जादा होगा, भाई, डिरेक्ली तो एरिया दिख गया एटू एवन से जादा है तो एफटू एफ़न से जादा होगा यानि यहां दस न्यूटन लगाओं तो वहां पचास न्यूटन मिलेगा ये तो गलत है ये तो गलत है अगर मैं यहाँ दस न्यूटन लगाओ तो यहाँ पचास न्यूटन मिल रहा है ये कईसे हो सकता है यह रांग है हरी conservation of energy कहा गया पर ऐसा होता है ये तो close ने इतना मारेंगे close क्यों नहीं है यहाँ से है राम close है राम कईसे बच्चें आए है याँ यूटूब आपे close तो है अब बताओ यह pressure कैसे बढ़ गया फिर pressure कैसे बढ़ गया भाईया एक बात बताओ मान लो हम कहते हैं कि a2 की value मान लो 5 meter square और a1 की value 1 meter square तो बेटा f2 f1 के 5 गुना हो जाएगा इस केस में क्या होगा f2 will be 5 times of f1 yes or no अगर यह 5 है यह एक है यह जादा होगा उससे दिखी रहा है तो f2 क्या हो जाएग 5 कुना तो बेटा यहां से आपने 10 newton लगाया वहाँ 50 newton तो वही हो गया इधर से यालू डालेंगे उधर से सोना निकलेगा यह ना थे तो वही बात हो गई तो ऐसा कैसे हो रहा है कंदर वेशन ओफ एनेर्जी नहीं खराब हो रही है कंदर वेशन ओफ एनेर्जी के बारें बताओ कि यह तो सबको समझ में आ गया कि f2 will be greater than f1 then how so conservation of energy के बारें कुछ बताओ या यह कैसे हुआ अरे भया फोर्स बाढ़ लगी है इनर्जी क्या होता है वर्क क्या होता है force into displacement इधर force कम है इधर displacement ज़ाधा होगा इधर ज़ाधा अंदर दबाना पड़ेगा इधर कम उपर जाएगा नहीं समझे भाई यहाँ पे जब तुम नीचे ले जाओगे H1 हाइट तक दबाते हुए तब यहाँ पे थोड़ा सा ही उपर आएगा यह H2 हाइट तक और वर्क डन क्या होता है force into displacement तो जितने गुना उधर की force यहाँ से बड़ी होगी उतने गुना उधर का displacement इधर से छोटा होगा क्लियर हुआ क्लियर हुई बात कि यहाँ force तो बढ़ रही है पर displacement तो कम हो रहा है overall energy conserved है यहाँ से यहाँ पे आपने force multiplier देख लिया देखो machines होती हैं अलगता है यह force multiplier है यह force को multiply कर रही है पर velocity को घटा रही है यहाँ से आप जब h1 नीचे जाते हो तो वहाँ सिर्फ h2 पर आते हो इधर का displacement कम कर दिया तो बढ़ा क्या होगा कि इधर का work done is equals to इधर का work done होगा कहने का मतलब f1 into h1 will be equal to f2 into h2 clear हुई बात बढ़ा f1 into h1 is equals to f2 into h2 clear तो बढ़ा यहाँ से f2 upon f1 यहाँ से हम लोगे सकते है f2 upon f1 h1 by h2 f1 is proportional to a1 तो आपन लिख सकते है a1 into h1 f2 is proportional to a2 a2 into h2 बोलो यह बात समझ में आई क्या अई रे है क्या किया माश्टर तो यहाँ पर आपने delta p plus लगाया तो यहाँ भी delta p plus गया अच्छा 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 तो मैंने लिखा delta p is equals to delta p बस एक सकेंड एक सकेंड एक सकेंड यहाँ पर फिर लगाई हमने f1 upon a1 यहाँ पर फोर्स हो गई f2 upon a2 फिर मैंने बोला अगर हम रेशियो निकालें फिर हमने बोला अगर रेशियो निकालें f2 upon f1 is equals to a2 तुम्हें क्या लग रहा है बाई साब यहाँ से अगर नीट ने सवाल पूछा तो वो आपसे फोर्स का रेशियो नहीं पूछेंगे वो आपसे फोर्स का रेशियो नहीं वो आपसे हाइट का रेशियो पूछेंगे जिस दिन यहां से सवाल आएगा फिर मैंने कहा कि हम लोग यहां से साफ साफ देख सकते हैं कि if मैंने का इफ माल ले अगर A2 की वैल्यू 50 cm2 कुछ भी रख लो यार A1 की वैल्यू 1 cm2 तो A2 50 गुना बढ़ा है तो F2 विल बी 50 times of F1 तो conservation of energy कहा गया तेल लेने तो conservation of energy नहीं लगाओगे क्या लगाएंगे भया फोर्स बढ़ाएंगे फोर्स बढ़ाएंगे तो displacement कम हो जाएगा इधर जादा डिस्प्लेस करना पड़ेगा इधर नीचे गए अपन H1 डेप तक और इधर थोड़ा था यूप पर उठा H2 ताकि force into displacement क्या रहे बराबर रहे energy conserved रहे तो conservation of energy important है जितना इधर से work done करोगे उतना इधर से work output मिलेगा या उससे कम भी मिल सकता है depending upon efficiency अभी हम माल लेते है 100% efficiency अभी हम माल रहे है 100% efficiency कि जितना work input है उतना work output है तो बेटा work input कितना हुआ F1 into H1 work output कितना हुआ F2 into H2 बोलो clear हुआ बेटा F1 किसके proportional A1 के F2 किसके proportional A2 के so A1 into H1 is equals to A2 into H2 बोला या बोला है सब चोटा चोटा टॉपिक है फिर तो volume displaced हाँ यार ये equally तो हो गया volume displaced कोई बात नहीं देर आए पर दुरूस्त आए clear है बेटा हाँ जम सही बोला उसने बोला volume displaced equal कर देंगे बेटा इधर जितना volume नीचे आए इधर उतना volume उपर गया इधर कितना volume नीचे आए A1 into H1 इधर कितना volume उपर गया A2 into H2 कर तो दिया बराबर clear हुआ येस येस अफकोस volume displaced equal है इधर जितना volume नीचे आए A1 into H1 इधर उतना volume उपर गया A2 into H2 बोलो clear देखो इधर इतना volume नीचे गये इधर उपना उपर तो भाई इधर देख रहो पतला है तो ज्यादा नीचे जाना पड़ेगा clear? ओ भाई clear है ओ भाई चलो आगगे चल भाई अगला सवाल 2 pistons of a hydraulic machine have diameters 20 cm and 2 cm जाहिर सी बात है इसका diameter 20 होगा है ना डाइग्राम से दिखाई पढ़ ला है तो इसका diameter कितना है 20 cm और इसका diameter कितना है 2 cm फिर क्या बोल रहा है find the force exerted on the larger piston वो larger piston है when 50 kg weight is placed on the smaller piston कितना रखा गया बेटा जी? 50 kg weight is placed on the smaller piston तो इस वाले पे 50 kg का weight रख दिया गया तो पूछा वहाँ कितनी force आएगी तो बड़ा असान सवाल हो गया बेटा F1 बड़े A1 is equals to F2 बटे A2 बेटा F1 कितना हो जाएगा? 50 kg का weight so 50 kg का weight ऐसी लिख लेते हैं upon A1 कितना हो गया बेटा? A1 कितना हो गया? इसका area pi d square बटे 4 तो pi into 2 का square बटे 4 यही होता है न? pi r square और r की जगे diameter रख ना हो तो d by 2 रख होगे r क्या होगा? d by 2 so pi d square बटे 4 आ जाएगा pi r square d by 2 square by 4 is equals to बेटा इधर की force मेरे को? नहीं पता pi d square 20 का square बटे 2 तो बेटा रख फोर स्वरी pi r square बटे 4 sorry pi d square बटे 4 है न? भाई area क्या होता है? pi d square बटे 4 हाँ अब बताओ क्या होगा? pi से pi मर गया 4 से 4 मर गया तो बेटा क्या हो गया? 50 बटे कहां जगा है? 50 बटे कितना आ रहा है? 50 बटे 2 का square 4 is equals to f बटे 20 का square 400 4 1 दा 400 तो f is equals to 50 into 100 तो ये कितना हो गया? 5000 kg का वेट क्योंकि इन्होंने kg वेट बोला था तो हम भी answer किस में दे देते हैं? kg वेट में बोल देते हैं kg वेट का मतलब होता है kg into g ये भी समझ लो अगर एक्जाम में कभी ऐसा हो कि आंसर kg वेट में ना हो ये से 50 kg वेट का मतलब होता है 50 into g यानि 500 newton ये इसका मतलब होता है पर क्योंकि उन्होंने kg वेट में सवाल पूछा है तो हमने आंसर भी किस में दिया? kg वेट में अगर newton में आंसर हो तो इसको multiplied by multiplied by 10 कर देना है अगर newton में आंसर हो तो 5000 into 10 कर देना ठीक है? kg into g कर देना g की value 10 रखोगे तो कितना हो गया? 5000 5000 newton अगला point क्या है? When the smaller piston moves through 50 cm by what distance the other piston moves out? यह कितना नीचे गए? 50 cm तो यह कितना उपर जाएंगे? definitely कम जाएंगे बेटा क्या करें है अपन? volume बराबर कर दें a1 h1 is equals to a2 h2 a1 हो गया pi d square but a4 h1 कितना है? 50 बो सही है a1 कितना है? pi d square but a4 and h1 कितना है? 50 a2 कितना है? pi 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 जोड के बने हो 20 का स्क्वेर बढ़े 4 into h2 मैंने को नहीं पता अब बता बेटा क्या होगा? pi से pi 4 से 4 दोनों मर गया तो में बेटा कितना हुआ? 2 का स्क्वेर हुआ 4 4 into 5 हो गया 200 और बेटा यहदर कितना हो गया? 400 into h2 0000 मर गया h2 की value कित्ती हुई? 2 बटे 4 बोलो सही है? 2 बटे 4 तो यह कितना हो गया बेटा? 0.5 क्या? cm क्योंकि इसको भी आपने cm में रखा है सभी का आया? 1 cm किसका आया? जिसका बन आ रहा है यह बन वाले बन मक्खल लगा के खाले कलत है 0.5 cm तो दो आंसर हो गया अपने पास force है 5000 kg का वेट force है 5000 kg का वेट और हाइट कितनी है? 0.5 cm बहत बढ़ी है ठीक है? अब option है नहीं तो मैंने ऐसे ही छोड़ दिया यार option होता तो अलग बात होती अब आए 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 अब थरस्ट what a beautiful topic now we'll deal with upthrust apparent weight relative density argument is principle law of flotation you will just solve it I don't know if you love it or not you have to solve it मैठा upthrust क्या होता है? जब भी आप किसी चीच को किसी liquid में fluid में liquid नहीं बोलते है liquid आप देखो वही हम भी आगए fluid में डुबाते हो तो क्या होता है? EU होता है ना इसी EU को upthrust बोलते है है ना कभी माल लो हम हाथ में क्या ले लें वो नहीं आती थी वो 10 रुपए की जो गेंदा होती थी इसमें हवा भरी होती थी उसको पानी में डुबाओ तो EU उपर की तरफ upthrust तो बैटा upthrust की value कित्ती होती है बिना बकवास किये upthrust is equals to VF into rho F into G formula याद कर ले upthrust is equals to VF into rho F into G बस एक formula याद करेंगे upthrust का और कोई नहीं VF into rho F into G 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 बैटा what is VF? VF into rho F into G what is VF? VF is volume of fluid displaced कितना fluid का volume displaced हुआ displaced हुआ यानि हटाया गया कितना fluid का volume displaced हुआ यानि हटाया गया volume of fluid displaced तो बेटा यहाँ volume of fluid displaced क्या है यह यह है VF volume of fluid displaced what is VF? volume of fluid displaced what is ρो F? density of fluid what is G? everybody knows that density of fluid बेटा what is volume of fluid displaced? देखो इतना fluid displaced कर दिया गया अपनी जगे से हटा दिया गया क्यों? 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 इतना fluid अपनी जगे से displaced हो गया अपनी जगे से हट गया क्यों? क्योंकि solid अंदर आ गया volume of fluid displaced is also equal to volume of body immersed is also equals to volume of जितनी body अंदर immersed होगी उतना fluid displaced होगा clear जितनी body अंदर immersed होगी उतना fluid displaced होगा volume of fluid displaced is equals to volume of body immersed जितनी body अंदर immerse करोगे उतना fluid displaced होगा आया so VF rho F into G अप्चरस का एक फॉर्म्मला VF rho F into G सबको clear VF rho F into G VF rho F into G volume of fluid displaced कितना fluid displaced होगा जितना solid अंदर immerse होगा जितना solid अंदर आया उतना fluid होगा VF rho F into G VF rho F into G clear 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 Archimedes principle Archimedes principle Archimedes principle कहा जाता है ये principle Archimedes जब report करने गयते तो he was nude ऐसा बोला चाहता है क्योंकि scientist होते हैं ऐसे होते हैं अचानक से discover कर लिया washroom वगेरा मैं पहुँच गये बताने when a body is emerged wholly or partially in a fluid when a body is emerged wholly मतलब completely और partially यानि आधाती हा in a fluid it is lifted up by a force equal to the weight of fluid displaced by the body जड़ा ध्यान से पढ़े Archimedes principle क्या बोलता है Archimedes principle बोलता है कि upthrust is equals to weight of ये बोलता है अब थ्रस्ट is equals to weight of fluid displaced upthrust is equals to weight of fluid displaced ये ये बोलता है upthrust is equals to weight of fluid displaced एकदम ये बोलता है अब देखो इसकी definition क्या है when a body is partially or wholly immersed in a fluid then it experience an upward force which is equal to the weight of the fluid displaced by the immersed part of the body आई राम जिछे when a body is partially or wholly immersed in a fluid then it experience an upward force which is equals to the weight of the fluid displaced by immersed part of the body कुछ नहीं upthrust is equals to weight of fluid displaced इतनी लंबीद अपने से अच्छा सिंपल जो upward force मिलती है चाहो तो पढ़लो when a body is immersed wholly or partially in a fluid it is lifted up it is when a body is immersed wholly or partially in a fluid it is lifted up इसको उपर की तरफ lift किया जाता है by a force equal to the weight of fluid displaced by the body ये जो उपर की तरफ force लग रही है बेटा ये कौन सी force होती है upthrust जो उपर की तरफ upthrust मिल रही है is equal to the weight of the fluid displaced by the body चरह आराम से VF क्या है volume of fluid displaced rho F क्या है density of fluid VF क्या है volume of fluid displaced आराम से देको तुर्रिंट आने वाला है बेटा येही तो VF है ना येही तो VF है ना VF volume of fluid displaced rho F क्या है density of fluid बेटा VF into rho F क्या mass of fluid displaced नहीं बन गया ओय हुआ है mass is density into volume अरा भया mass is density into volume ये क्या है volume of fluid displaced ये ये Sl between volume of fluid displaced density of fluid displaced volume density mass of minerals M into G क्या बन गया बेटा बलो clear, weight of fluid displaced clear, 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 weight of fluid displaced अब thrust is equals to weight of fluid displaced ये बात आपको याद होनी चाहिए ये बात आपको याद रहे अब thrust is equals to weight of fluid displaced या VF rho F into G सवाल, आओ A stone of density 3000 kg per meter cube is submerged in a water if the mass of fluid is 30 kg, find up thrust क्या है बेटा? A stone of density 3000 kg per meter cube is submerged in water submerged मतलब डूबा हुआ है हाँ, क्या है? Find up thrust, बेटा, up thrust क्या होता है? up thrust का एक formula, क्या होता है? बोलो, बोलो, बोलो VF into rho F into G simple VF into rho F into G तो बेटा, volume of fluid displaced कितना होगा? यही पूरा का पूरा solid ही अंदर है तो यह क्या हो गया? volume of fluid displaced जितना solid अंदर डालोगे, उतना fluid हट जाएगा है कि नहीं? यह पूरा solid अंदर आ गया तो इतने fluid को हटा देगा volume of fluid displaced यह किसके बराबर होगा इस टाइंग? volume of solid के into density of ऐसे नहीं करते हैं ऐसे इतने बार बार नहीं लिदते हैं volume of fluid displaced क्या यह volume होगा? so volume of fluid displaced किसके बराबर होगा? volume of solid के होगा इस टाइंग? अब बेटा, solid का volume क्या होगा? बताओ mass upon density mass कितना given है? 30 kg density कितनी है? 3000 तो volume कितना हो जाएगा? mass upon density बोलो आ रहा है बुलो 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 आ रही ये बात भाई अप्थ्थरस्टिस VF, Rof, F into G VF क्या है? Volume of fluid displaced कितना volume displaced होगा? इतना पुरा है ना? अब volume को क्या लिख सकते हैं हम लोग बेटा? ये volume क्या होगा? यह solid का volume है mass upon density mass upon density तो मैंने mass 30 upon density 3000 into density of fluid भाईया density of fluid कौँण सा fluid है यह तो water है पानी दे पानी तेरा कौँण सा रंग तो बेटा 10 to the power 3 लिख लिया मैंने और G की value तो 10 चिपका लेंगे बेटा अब बताओ 000 000 का इंसिल 3 बन जा 3 3 टेंजा 30 into 100 कितना आ रहा सभी का आ गया सभी का आ गया ननी मुन्ने बच्चे तेरा ए क्यों आया 300 क्यों आ रहा है यहां गल्दी की होगी ए बहुत लोग का आया है इतनी मार लगाएंगे न इतनी मार लगाएंगे बता रहे हैं यहां से मारते हुए तुमको टेक्निकल गुरू जी के चानल तक लेकर जाएंगे अरे यार क्या कर रहा है वॉल्यूम अफ लूइड इंसटी अफ लूइड इंटू जी लिखा है वॉल्यूम अफ लूइड क्या होगा ये वॉल्यूम जो डिस्प्लीज हुआ यह volume कितना होगा mass by density तो mass 30 density तीन आज़ा अरब यह divide कर दिया अच्छा इंटु रो एफ 10 की पावर 3 इंटु G 10 लिख लिया बेटा यह 0000 मर गया थी टेंज थाट्टी सो न्यूटन खता हूँ छीचीच Next An iron cube of mass 5 kg and side 10 cm क्या है बेटा? Iron cube An iron cube of mass 5 kg and side 10 cm Tension in the thread क्या किया है बेटा हमने? एक iron cube है जिसका mass 5 kg है and side 10 cm Suspended by a thread in water तो बेटा एक thread से हमने iron cube को लटका दिया ठीक है It's suspended by a thread in water Find the tension in thread Tension मांग रहा है बेटा FBD बनानी पड़ेगी और कुछ नहीं हमसे tension मांगा है FBD बना लो बेटा इस पे लगने वाली forces बताओ जल्दी से नीचे की तरफ क्या लगेगी? Mg उपर की तरफ क्या लगेगी? Upthrust और Tension तो बेटा इसका equilibrium देख लो Upthrust Plus Tension किसके बराबर? Mg खतम? खतम बाबाई टटा हो गया? फिनिस नहीं आया अरे बेटा नीचे की तरफ Mg उपर Tension और Upthrust लग जाएगा? Tension तो श्रिंग के वाएसे Upthrust उपर Upthrust Plus Tension is equals to Mg Upthrust कितना होगा? VF into Rho F into G और Plus Tension is equals to Mg अब बेटा Volume of Fluid Displaced यह रहा Volume of Fluid Displaced? क्या Volume of Fluid Displaced बराबर है Volume of Solid के? हाँ इतो बराबर है तो बेटा Volume of Solid कितना होगा? सोच लेते हैं Volume of Solid कितना होगा? 10 cm की साइड है तो Q का Volume कितना होगा? 10 x 10 x 10 10 x 10 10 x 10 10 का Cube और स्क्राइब में क्या आ रहा है? cm3 1 cm is 10 की पार – 2 10 की पार – 2 का Cube 10 की पार – 6 सही है? बाई, यह Volume कितना आएगा? 10 x 10 10 की पावर 3 cm3 है ना? बेटा, 1 cm है 10 की पार – 2 10 की पार – 2 का Cube 10 की पार – 6 है ना? सही तो लिख रहा हूँ into density of fluid बेटा, fluid क्या है? पानी है तो density कितनी हो गए? 10 की पार – 3 into G की वैलू 10 plus T is equals to M into G बेटा, मास दे रखा होगा 5 kg खतम 5 into G 5 into G G की वैलू 10 अब बेटा, 10 की पार – 3 10 की पार – 3 10 की पार – 6 10 की पार – 6 कैंसल हो गया पूरा का पूरा कचर, कुचुर, कचर क्या बचा? 10 plus T is equals to 50 तो बेटा, T की वैलू हो गई 50 minus 10 40 newton आ गया सभी का 40 आ गया सभी का C, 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 C clear, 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 clear बेटा, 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 आया की नहीं आया? देखो, आज जो पूरा पड़ेगा मैं लास्ट में उसको आज डान्स करके दिखाऊंगा ठीक है? ठीक है? I will dance चलो, अरे 80 किस कार आ रहे? 40 आएगा चलो Next A stone or related density K अच्छा A stone of RDK is released from rest on the surface of a lake If viscous effects are ignored यानि friction ignored है No friction Viscous effects are ignored यानि there is no friction The stone sinks in water with an acceleration of The stone sinks in water with an acceleration of Stone का क्या acceleration होगा? Stone का क्या acceleration होगा? क्या पूचा है? The stone sinks in water with an acceleration क्या बोल ला है भाई सवाल क्या बोल ला है A stain of relative density K is released from rest on the surface of a lake हमने क्या किया यहाँ पर एक stone को छोड़ दिया यह एक stone है यह एक stone हमने छोड़ दिया फिर क्या पूछा The stone sinks in water with an acceleration off तो stone किस acceleration से डूब रहा है बड़ा मजा रहा है stone को डुबाने में आओ इसको डुबाते हैं आओ इसको डुबा देते हैं बहुत मजा आएगा तो बड़ा stone पर force लगेगी नीचे की तरफ mg उपर की तरफ यप्थरस्ट और बड़ा किधर जा रहा है यह definitely अप्थरस्ट कम पढ़ गया यह पत्थर होता है पानी में डूब जाता है अप्थरस्ट कम पढ़ जाता है तो बड़ा अगर यह डूब रहा है तो डूबते का acceleration पूछा है mg नीचे अप्थरस्ट उपर दूबते का acceleration पूछा है तो बड़ा इसकी equation क्या बनेगी mg minus of thrust is equals to ma लिखेगा मैं बात समझ मैं यह equation बनेगी यहां भाई a stone of relative density के rd इसका k है देखा जाएगा नहीं देखा जाएगा rd के is released from rest on the surface of a lake if the friction force are ignored the stone sinks in water with an acceleration तो भाई यह stone नीचे जा रहा है a acceleration से mg minus u is equals to ma लगा दिया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अब बेटा मेरे को यह निकालना है बेटा stone की बात करते हैं stone का volume v मान ले यह रहा stone stone का volume v और density of stone को मैंने rho s मान लिया ठीके so what is mass of stone mass of stone will be density of stone into volume है ना so mass of stone is density of stone into volume into g minus अब थरस्ट क्या होता है बेटा vf into rho f into g यहाँ बेटा mass of stone है तो mass of stone is equals to rho s into va into a बोलो clear है मैंने कहा इस stone के बारे में बात करें stone का volume मैंने v माना density rho s माना तो stone का mass हो जाएगा density into volume तो मैंने stone के mass लिएगे density into volume into g अब थरस्ट vf rho f g होता है बेटा यह सर्व mass लिएगे density into volume into a रख दिया mass लिएगे density into volume रख दिया sorry बेटा यहाँ से v अच्छा देखो rho s into v into g माइनस बेटा what is volume of fluid क्या यह volume of fluid भी होगा क्या volume of fluid volume of solid के ही बराबर है यही तो होगा volume of fluid क्या volume of fluid जो अप्थरस्ट में volume of fluid आता है क्या वो volume of solid के ही बराबर है हाँ भाई तो इसको भी density of fluid into g rho s into v into a और बेटा water ही तो है तो यहाँ water लिख ले density of fluid में है ना fluid क्या है water भाई अंदर क्या है पानी है water है तो density of water लिखेंगे अब बेटा देखो v v v मर जाएगा kya बचा बेटा rho s into g minus rho w into g is equals to rho s into a rho s into g minus rho w into g is equals to rho s into a यही बच रहा है rho s into a बेटा acceleration चाहिए था मेरे को acceleration is equals to rho s g minus rho w g upon rho s तो बेटा rho s, rho s, rho s कट गया एक तो g बहा ले लो पहले rho s, rho s कट गया 1 minus rho w upon rho s अब बेटा कुछ relative density का खेल सोचो जरा relative density क्या होती है relative density is density of solid upon density of water इसकी value k दे रखी है यह क्या है p rho, rho w upon rho s अपने पास rho s upon rho w की value है तो यह बेटा उसका उल्टा हो जाएगा हाँ या ना so a is equals to g अला या relative density क्या होती है rho s by rho w इसकी value k है यहां क्या आया 1 minus rho w by rho s उसका उल्टा आया तो यह कितना हो जाएगा 1 minus 1 by k यह मिल गया acceleration is g into 1 minus 1 by k g into 1 minus 1 by k this is here see बो आया बो आया बो आया आ गया आ गया बो आया की नहीं आया सभी लोग सभी लोग एक स्वर में बताएं clear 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 c c c c c clear समझ गया a is equals to f net by m से भी कर सकते हैं वा बेटा यही उमीद थी मैं जो तुमसे दस यही बचा था कहना a is equals to f net by m बहुत बढ़ी है बढ़ी है बहुत बढ़ी है यही बचा था बहुत बढ़ी बात बता ही तुमने discovery कर दी तुमने clear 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 बहुत बढ़ी है चलो next apparent weight of a body अब क्या हुआ बेटा इस stone को पानी के अंदर डाला महीने stone को पानी के अंदर डाला stone के पानी ने डाला stone पे कौन कौन सी force लगी पानी के अंदर डालते ही बेटा इस पे नीचे की तरफ इसका weight लगा यह इसका actual weight और बेटा एक upthrust आ गया अब क्या होगा इसका stone कुछ कम महसूस होगा एक पत्थर को पानी के अंदर हाथ मे लो उसका weight तुम्हे कुछ कम फील होगा क्यों? क्योंकि पानी upthrust दे के तुम्हें support कर देता है माल लो तुम्हें एक पत्थर लिया और पत्थर को बाल्टी के अंदर डुबो दिया पानी वाल्टी उसके अंदर डुबो दिया और हाथ में पकड़े हो तुम्हें पत्थर का weight कम लगेगा क्यों? क्योंकि अप्थरस तुम्हें support करेगा पहले तुमको आई से बहुत उठाना पड़ ला है तुम पानी के अंदर चले जाओ पानी क्यों उठाएगा स्ट्वन को उपपर दिमाग लग गया अब तुम्हें इसका weight कम महसूस होगा तो इस टाइम बेटा इसका apparent weight क्या हो जाता है? इस टाइम इसका apparent weight क्या हो जाता है? डबलू apparent is equals to weight in air minus upthrust weight in air minus upthrust यह हो गया apparent weight weight in air minus upthrust भाई साब एक तो weight इसका actual में था ही बट upthrust ने क्या कि अब weight को कम feel कराया? मान ले इसका weight है 500 newton 500 newton का weight है अंदर गए पानी के 100 newton का upthrust मिल गया उपपर 100 newton अब तुम्हें कितना weight feel होगा? 400 newton का feel होगा क्योंकि upthrust ने तुमको help कर दी है ना? So apparent weight is weight in air minus upthrust clear, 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 clear apparent weight is equals to weight in air minus upthrust आपने एक solid लिया उसको पानी के अंदर या किसी fluid के अंदर उबाया fluid ने क्या दिया? upthrust दिया तो पहले तुमको उसका weight 500 लग रहा था fluid के अंदर 100 newton का upthrust मिल गया तो तुम्हें कितना force लगाना है? 400 लगाना है So apparent weight क्या हो गया? कम हो गया Weight in air minus upthrust clear है? बहुत बढ़िया apparent weight formula तीन formula यहां से आपको पकड़ने हैं पहला formula formula number 1 formula number 1 तुम खाओ बनमक्खन weight apparent is equals to weight in air minus upthrust यह तो पता था? बहुत बढ़िया दूसरा formula weight apparent is equals to weight in air 1 minus rho f upon rho s density of fluid upon density of solid weight apparent is equals to weight in air bracket 1 minus rho f upon rho s density of fluid upon density of solid इसको निकाल सकते हो यहां से कोई सा लंबा derivation नहीं है weight in air minus upthrust है बेटा तो इसको बहुत असानी से derive भी कर सकते हो अभी derive नहीं कर रहा है चलो इसे लिख देते हैं weight apparent is equals to weight in air 1 minus rho f upon rho s तीसरा formula density of rho f क्या है density of fluid rho s क्या है density of solid नॉर्मल density of fluid density of solid next तीसरा formula ध्यां से ध्यां से ध्यां से थार्ड फर्मला ध्यां से ध्यां से ध्यां से density of solid is equals to weight in air upon weight in air minus apparent weight into density of fluid तीनों formula याद होने चाहिए याद करें इसको इसको स्वाद अनुसार हम लोग यूज़ करेंगे different जखे पर different formula यूज़ करेंगे स्वाद अनुसार पहला formula apparent weight का clear है apparent weight is equals to weight in air minus up thrust बहुती असान लगा दूसरा apparent weight is equals to weight in air 1 minus rho f by rho s density of fluid upon density of solid ये भी clear हो गया तीसरा rho s is equals to weight in air upon weight in air minus apparent weight into rho f density of fluid याद करें, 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 इसको याद करें, इतना याद करें, फिर आगे बढ़ें, इतना याद करें, weight apparent is equals to weight in air minus of thrust weight apparent is equals to weight in air 1 minus rho f by rho s and last rho s is equals to weight in air upon weight in air minus apparent weight into rho f लिखें और याद करें लिखें और याद करें और कितना बचा है मेटा पूरी जिंदगी बची है पढ़ने को अब नीट का पेपर तो सामने है अब दो साल नहीं पढ़ा है तो अभी तो पढ़ना पढ़ेगा है ना शालो याद हो गया next सवाल याद हो गया apparent weight is equals to weight in air minus of thrust apparent weight is equals to weight in air 1 minus rho f by rho s and last क्या है रो s is equals to weight in air upon weight in air minus apparent weight into rho f यह तीन फामले याद होने चाहिए है clear, clear, a stone of density 300 kg per meter cube is lying submerged in water of density 1000 kg per meter cube a stone of density 300 kg per meter cube is lying submerged अंदर है in water of density ठीक है if the mass of stone in air is 150 kg calculate the force required to lift the stone आप बताएए कितनी force लगेगी इसको उठाने में, सवाल क्या पूछा है calculate the force required to lift the stone force required to lift the stone, बेटा what is the force required to lift it force required to lift it कितनी force लगेगी इसको उठाने में force required to lift it बेटा जितना इसका apparent weight होगा उतनी force लगेगी है ना, force required to lift it, what is this, calculate the force required to lift the stone, यह तो apparent weight के बराबर होगा, force required to lift the stone, किसके बराबर होगा, apparent weight, जिसका इतना weight होगा, उतनी force से यह उठेगा, है ना, तो बिटा, weight, apparent is equals to weight in air, 1 minus rho f, बटे, rho s, खतम बेटा, weight in air, if the mass of stone, if the mass of stone in air is 150 kg, तो बेटा, कितना हो गया, m into g, 1 minus rho f by rho s, so weight in air कितना हो जाएगा, 150 into g, बोल सकते हैं, m g, है ना, और rho f, density of fluid, 1000, upon density of solid, 3000, clear, कितना हो जाएगा, बेटा, यह, एक और page है अपने पास, कितना हो जाएगा, 150 into g, बाई, जितना इसका apparent weight होगा, उतनी force लगेगी, 150 into g, into 1 minus 1000, बटे 3000, ओके master, यह भी ठीक है, so 150 into 10, और यह LCM होगे, LCM छोड़े या, 3, 3, 3 काट, 3 minus 1, 2 बटे 3, माफ करना मुझे, है ना, यह काटा, 3 minus 1, 2 बटे 3, 3 बन जा 3, 3 फाइब जा 15, 0, 5, 2 जा 10, 5, 2 जा 10, 0, और 0, 0, so apparent weight कितना आ रहा है, 1000 newton, बोलो आगे से भी का, 1000 newton बहुत बढ़ी है, सब बास, है ना, force required to lift it, कितनी force लगेगी, इसको lift करने में, जितना इसका apparent weight होगा, apparent weight का सिधा सिधा formula, weight in air, 1 minus rho f by rho s, वन्ना या, निकालते रहो, weight in air, minus up thrust, टाइम लगेगा, है ना, तो आपन सिधा यह formula पकड़ ले, तीन formula बताए मैंने, apparent weight is equals to weight in air, minus up thrust, apparent weight is equals to weight in air, 1 minus rho f by rho s, और तीसरा, density of solid is equals to weight in air, upon weight in air, minus apparent weight, into density of fluid, एक बार फिर से देख ले, इनको याद करके ही आगे बढ़ेंगे, याद कर ले इसको, याद करें, इनको याद करके ही आगे बढ़ेंगे, clear, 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 चालो, weight apparent is equals to weight in air, minus up thrust, weight apparent 1 minus rho f by rho s, rho s is equals to weight in air, upon weight in air, minus apparent weight into rho f, clear, चालो, आगे, next, a piece of steel has a weight w in air, w when completely immersed in water, and w2 when completely immersed in an unknown liquid, the relative density of liquid is, okay, a piece of stone has weight w in air, तो weight in air, w, w when completely immersed in water, weight in water, देखो बस data collect करते जाओ, क्या है, a piece of steel has a weight w in air, so weight in air, कितना है, w, w, w1 when completely immersed in water, so weight in water, कितना है, w1, and w2 when completely immersed in unknown liquid, weight in liquid, w2, है, and w2 when completely immersed in an unknown liquid, the relative density of liquid, हम से relative density of liquid, पूछा है, relative density of liquid, पूछा है, relative density of liquid, कैसे करें, भाया, यह सवाल, कैसे करें, कैसे करें, different, different weight दे रखें हैं, different, different weight दे रखें हैं, अगर मैं पारी-पारी से चलूँ, या बारी-बारी से चलूँ, बारी-बारी से चलूँ, मैं पहले water की बात करूँ, density of solid is equals to weight in air density of solid is equals to weight in air upon weight in air minus apparent weight into density of fluid यह formula अपन यूस करेंगे अपन यही formula यूस करने जा रहे है अगर water की बात करें density of solid is equals to weight in air is w weight in air is w water की बात करें तो apparent weight in water water में weight दिया है w1 into density of water बोलो यहां तक clear बोलो यहां तक clear यह तो एकदम आसान था अगर हम water की बात करें सबसे पहले तो क्या हम लिख सकते है density of solid is equals to weight in air w upon weight in air को w बोला apparent weight किसमे? water में तो water का weight w1 given है minus weight apparent तो बेटा weight apparent किसमे? water में तो water का weight कितना है? w1 तो w1 लिखा into density of water यह हुई water की कहानी अब आते हैं unknown liquid पे अगर मैं unknown liquid पे भी यही फॉर्मला लगाऊं same formula density of solid is equals to weight in air upon weight in air minus apparent weight into density of fluid अगर यही फॉर्मला मैं लगाऊं so density of solid is equals to weight in air is w weight in air is w apparent weight in the liquid कितना है? w2 into density of liquid बेटा यह दोनों expression बराबर कर सकते हैं बरबर कर सकते हैं बरबर तो बेटा इनको बरबर कर दो इन दोनों को compare करके बरबर कर दो तो w upon w minus डरबू 1 rho w w upon डरबू minus w2 into rho l अब बेटा डरबू डरबू मर जाएंगे wwf मर गए बेटा अपने को क्या चाहिए? अपने को क्या मंगता? अपने को मंगता है relative density density of liquid बेटा relative density क्या होती है? density of liquid upon density of water तो बेटा density of liquid upon density of water कर लो यहां से आजाएगा relative density क्या होती है? density of substance upon density of water तो density of liquid upon density of water तो density of liquid upon density of water यह इधर चला गया? कितना हो गया? डरबू minus डरबू 2 अपान डर्बू माइनस डर्बू 1 कॉत हम डर्बू मैनस रफू टू अपान अई रफू इह डर्बू माइनस डर्बू 2 कउए डर्बू 152-1 भोलो आया baby बोलो आया-ाया बोलो आया कितना ब्रेक लोगे जी तुम लोग एक सवाल तो और कल के लिए जाओ Condition for Flotation and Sinking Condition for Flotation and Sinking अब देखो Flotation और Sinking की Condition चलो यहीं पर रोक लेते हैं ब्रेक की ले लेते हैं Break, break, break 10 मिनिट का ले ले क्या है झाल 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 मैं झाल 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 तुम्हार इसे बात झाल प्रवां पढ़ात लॉप फ्लोटेशन क्या कहता है लॉप फ्लोटेशन चीज क्या है फ्लोटेशन का मतलब होता है इकली बीरियम यस फ्लोटेशन का मतलब होता है इकली बीरियम कहने का मतलब नेट फोर्स क्या होती है जीरो होती है फ्लोटेशन का मतलब है इकली बीरियम और कुछ नहीं है फ् एक लिविरियम, net force 0, अच्छा, अच्छा, माल लो ये body फलोट कर रही है, let us assume that this body is floating, तो फलोट करते वक्त इस पर दो force लगेगी, नीचे की तरफ लगेगी, mg और उपर की तरफ लगेगी, सभी लोग साथ में, एक ही स्वर में, बोलेंगे, upthrust, हा किना भाई है, नीचे की त अच्छा, अगर बोड़ी फलोट कर रही है, तो net force क्या होगी, 0 होगी, और net force 0 होने का मतलब, upthrust किसके बराबर होगा, mg के बराबर होगा, बेटा, upthrust कितना होता है, upthrust कितना होता है, सभी लोग बता है, अभी पागग आई थे, अरे सुस्ता आगए, क्या साब एक दम नियंद में है, upthrust की value बोलेंगे, upthrust की value क्या होती है, वी एफ इंटू रो एफ इंटू जी, है ना, जी एफ, सोच रहे थे, जी एफ हो जाए किसी तरह से, है ना, वी एफ इंटू रो एफ इंटू जी, और बेटा, मास को क्या लिख सकते हैं, solid के, solid के, mass को आप क्या लिख सकते हो, what can you write the mass of solid as, this is solid, तो solid की a volume, मानलो volume of solid is vs, density of solid is rho s, so mass of solid will be rho s into vs, बोलो हा या ना, अगर पूरे solid का volume vs लिखा मैंने, density of solid rho s लिखा, तो mass होगा density into volume, yes master, तो यहां पर रख दिया मैंने, rho s into vs into g, बेटा, g से g मर जाएगा, मेरे को मिला, rho f into, sorry, मेरे को, aanे चीचीची, मेरे को मिला, vf into rho f is equals to, आ रहा ही, यार, यहां तक आया कि निया अब तरस, क्या होगा, वी एफ रो एफ जी बेटा वी एफ क्या होगा वी एफ क्या होगा क्या वी एफ ये होगा येस माश्टर यही होता है जो अंदर डूबा हुआ होता है जो डूबा डूबा रहता हूं आखों में तेरी दीवाना बन गया हूं मैं चाहत में तेरी अब दिन गुजरते नहीं रा बेवफा बेवफा सुन बेवफा बेवफा नाजा डूबडूबर रहता हूँ यादो में तेरी दीवाना बन गया हूँ मैं चाहत में तेरी अब दिन गुजरते नहीं राते कटती नहीं तस्वीर से बात बनती नहीं तू नाजा बोल हो गया बेटा बोल हो गया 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 हो गय एकले बिरियम मतलब नेट 4-0 बेटा नेट 4-0 का मतलब क्या हुआ अब थ्रस्ट और एम जी वराबर बेटा अब थ्रस्ट की जगे विए रोएफ जी एम की जगे और रहे पूरे सॉलिड का वॉल्यूम व्लयूम व्ल्यूम व्लूम व्ल्यूम व्ल्यूम वयल्यूम व्ल्यूम मी फɔर क्यू बोड़ी few ler nota बहुत इंशन ने लेनी है बहुत सान है बहुत टेंशन नहीं लेनी है यह हो गया volume of fluid और यह हो गया volume of solid बेटा खतम करते है सीधा condition for flotation क्या है VF into rho F is equals to Vs into rho S खेल खतम अब बेटा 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 volume क्या होगा area into height माल लेते हैं इसका base area A है माल लेते हैं इसका base area माल लेते हैं इसका base area A है माल लेते हैं base area A है और यह height माल लेते है H F है ठीक है और यह height माल लेते है H S है height of solid मान सकते हैं अच्छा अब बताव volume of fluid बेटा यह volume कितना होगा आहे रे वाह श्क्टर कुछ आई नहीं रहा है क्या बता रहे हो, अराम से देखो, मैंने कहा यह होता है volume of fluid displaced, तुमने कहा हाँ, मैंने कहा यह volume of solid, तुमने कहा हाँ, फिर मैंने कहा क्या यह height of fluid बोल सकते हैं, तुमने कहा हाँ, मैंने कहा क्या यह height of solid बोल सकते हैं, तुमने कहा हाँ, क्या मैं base का area A मान सकता हूँ, तुमने क condition for flotation लिख सकते हैं क्या आपन condition for flotation लिख सकते हैं Vs sorry Vf into rho f is equals to Vs into rho s बेटा ये तो clear हो गया अब Vf क्या है volume of fluid है volume of fluid क्या होगा area into height so area into height of fluid into density of fluid volume of solid पूरे solid का volume area into height so area into height of solid into density of solid area area cancel हो गया बेटा Hf into rho f is equals to Hs into rho s तो जो formula volume क्ले बनाया था वही formula height क्ले भी applicable है बट ये formula आप cylindrical और cubical body में लगाओगे स्फियर में मत लगाना क्योंगी स्फियर की height नहीं होती क्योंकि स्फियर की height नहीं होती क्योंकि स्फियर की height नहीं होती clear है तो बेटा condition for floatation क्या आ गई अपने पास condition for floatation है Vf into rho f is equals to Vs into rho s Vs पूरा volume Vf जो डूबा हुआ volume अगर body कैसी है cylindrical है या cubical है तब उस case में आप लिख सकते हो Hf into rho f is equals to Hs into rho s बट हमेशा नहीं भाई, स्फियर की height नहीं होती तो इस स्फियर की case में ऐसा कुछ लिख नहीं सकते clear स्फियर की height नहीं होती तो यह कहा लिख सकते हो ठीक है चले सवाल ओके अरे कहा तैर रहा है तू हाँ पानी आ गया अभे कहा तैर रहा है अई कुछू पानी आ गया चलो सवाल an ice cube of density 900 kg per meter cube is floating in water of density 1000 kg per meter cube the percentage the percentage of volume of ice outside the water is कितना percentage ice, पानी के बाहर है सबको कहानी पता होगी टाइटैनिक की क्या कि रोज भाया डूब गए थे जैक भाया डूब गए थे रोज मैडम को बचाने में पानी के अंदर रोज वो नहीं सबको यह पता होगा न कि भाया टाइटैनिक जाके Iceberg से टकरा गया था क्यों टकरा गया था क्योंकि Iceberg का Maximum हिस्सा कहा होता है समुद्र के अंदर और उपर कितना दिखता है इतना छोटा था उसको देखके आप लोड़ों देखा होगा कई ऐसे कौन होते हैं क्या बोलते हैं उसको वह आपने देखा होगा कई जो वाल्यूम औफ आइज आउटसाइड दा वॉटर परसेंटेज आउव गैस आउटसाइड दा वॉटर अच्छा कैसे किया जाए एक काम करते हैं यहां मेरे को वाल्यूम आफ आइस नहीं बताया अगर मैं वाल्यूम आफ आइस को 100 ले लू 100 कुछ भी सेंटी मीटर क्यों, मीटर क्यों कुछ भी, volume of ice solid अब ice float कर रही है ice float कर रही है, बेटा float कर रही है तो VF into ρो F is equals to Vs into ρो S S क्या है बेटा, solid, solid कोने, ice है, अच्छा, volume of fluid, बेटा fluid का क्या volume होता है जो volume अंदर होता है, मुझे नहीं पता कितना ice अंदर है, जो अंदर होता है उसी को volume of fluid volume of fluid displaced, तो ये मुझे नहीं पता ice time, VF मुझे नहीं पता, कोई बात नहीं ρो F तो पता है, density of fluid कितना है, 1000, volume of solid, volume of solid मतलब पूरे solid का volume बेटा, volume of solid, ice का volume अपने कितना ले लिया, 100, यही तो solid है, तो 100, density of solid बेटा, density कितनी है, 900 तो बेटा, यहां से 0000, और 10, volume of fluid कितना आया, 0000, 0000, 0000, 90, तो बेटा, कितना volume अंदर है, 90 अंदर है,100, बाहर कितना हुआ, 10, जल्दी बताओं कितना percentage बाहर है, बेटा, जल्दी बोल, जल्दी बोल, जल्दी बोल, जल्दी बोल अगला सवाल खुद से बनाएं अगला सवाल खुद से बनाएं नेक्स्ट क्या है एक सवाल हमसे हुआ तो इन्होंने अच्छा सवाल दे दिया क्या बोल रहे हैं तो पहले बाद करते हैं पानी की पहले बाद करते हैं पानी की अब बोडी फ्लोट्स इन वाटर विट 40% अफ इस वॉल्यूम आउटसाइड वाटर तो एक बोडी है वो फ्लोट कर रही है कितना परसेंट बाहर है? 40% बाहर है तो कितना अंदर हो गई वेटा? 60 अंदर हो गया है ना तो अपन एक काम करते हैं एक काम करते हैं वॉल्यूम आफ सॉलिड को सौ मान लेते हैं तो हमसे कह रहा है 40% अफ इस वॉल्यूम आउटसाइड तो 40 बाहर है तो 60 अंदर लिख लिया हमने अच्छा अग एक्वेजन क्या बनेगी वेटा फ्लोटेशन की? वोल्यूम आफ सॉलिड यानी देंसिटी और वॉटर सौलिड कितना है? डेंसिटी आफ सॉलिड ये एक्वेजन बन हो घए density of solid given है कैसे सवाल में नहीं आगे बढ़ते हैं when the same body floats in an oil, 60% of its volume remains outside oil when the same body floats in an oil, अब यही body oil में float की when the same body floats in an oil, 60% of its volume remains outside oil तो जब यह oil में float की, तो कितना बाहर है? 60 बाहर है तो अंदर कितना हो गया? 40 अंदर हो गया अच्छा, यहाँ पर भी लगाते हैं VF into rho F is equals to Vs into rho S volume of fluid कितना इस बार? 40 density of fluid यानि density of oil पता नहीं volume of solid कितना था? 100 density of solid पता नहीं, second equation मैटा आप ध्यान से देखो, second और first तो बराबर है rho S into 100 इसके बराबर rho S into 100 इसके बराबर यानि दोनों बराबर होंगे rho S into 100 इसके बराबर rho S into 100 इसके बराबर यानि from 1 and 2 दोनों बराबर है from 1 and 2 दोनों बराबर है 60 into rho W is equals to 40 into rho O 100 into rho S 100 into rho S एक बराबर हो गया अच्छा बेटा 0-0 cancel, अपने को चाहिए क्या सवाल में, देखो, the relative density of oil, अपने को चाहिए rd of oil, तो बेटा rd of oil क्या होगा, density of oil upon density of water, density of oil upon density of water, इसको इधर लाए, यह इधर आया, 6 बटे 4, 236, 224, 1.5, बेटा यही क्या हो गया? बोला आया, सभी ने dd मार दिया, बहुत बढ़िया, बच्चे सीख रहे हैं, बच्चा सीख रहा है, बच्चा अच्छा है, सर्जी क्लास किती देर क्यों ने, में ख्याल से 5 मिनिट और बच्चा है, खतम पे है, कुछ आही निजगी, इसके बाद क्या ही बच्चा है, लॉट फ्लोटेशन कल लेंगे, इसके बाद क्या है, streamline flow, फिर Bernoulli's, equation of continuity, फिर Bernoulli's, बस खतम हो गया, venture meter, सवाल होगे थोड़े बहुत, फिर क्या है, खतम पे है, बस और कुछ नहीं है, फिर Torsalis है थोड़ा बहुत, फिर Stokes law, बस end, ठीक है, चल, next, सवाल, a sphere is floating in water, it's one-third part is outside the water, the density of the liquid is, बताएं बच्चा, a sphere is floating in water, तो इसमें भी कहानी सेम है, पहले पानी में तैर आएंगे, फिर unknown liquid में तैर आएंगे, हैना, तो कहानी स्टार्ट करते हैं, तो पहले पानी में तैर आते हैं, वाटर में, क्या चीज़ है बेटा, अपने पास, a sphere, तो यह रहा, a sphere is floating in water, a sphere is floating in water, its one-third part is outside the water, तो बेटा, कितना part outside है, 1 by 3, है ना, माल लेते हैं, sphere का volume V है, let us suppose, volume of sphere is V, है ना, volume of solid is V, तो यहाँ पढ़ो, a sphere is floating in water, its one-third part is outside the water, तो यानी, one-third of V outside है, तो बेटा, अंदर कितना हो जाएगा, 2 by 3 V, अंदर हो जाएगा, है ना, total V है, एक बटे तीहाई इन हिस्सा, एक तीहाई हिस्सा बाहर है, यानी, दो तीहाई हिस्सा अंदर हो गया, नहीं समझे, a sphere is floating in water, its one third part is outside the water, तो एक तीहाई हिस्सा बाहर है, तो दो तीहाई हिस्सा अंदर हो गया, बेटा formula लगा देंगे, VF into rho F is equals to Vs into rho S, VF कितना है, 2 by 3 V, और rho F कितना है, density of water, density of solid को मैंने, sorry, volume of solid को V माना, और density of solid, नहीं, यहाँ बे भी बही निकालना है, same, the liquid, then density of liquid is है, तो density of solid अभी given नहीं है, अब आते हैं बेटा, दूसरी कहानी पे, यह liquid है, हम liquid पे आ गए, इसमें भी वही sphere तहरा देंगे, same sphere को यहाँ भी तहरा दिया, इस बार क्या बोला है, अब कितना बाहर है, तीन बटे चार भी, तो बेटा अंदर कितना हुआ, एक बटे चार भी, बोले इतना समझ भाता है, 4 का 3 हिस्सा 3 चौताई हिस्सा बाहर है यानि 1 चौताई हिस्सा अंदर होगा यहाँ भी same equation लगा देंगे VF into Rho F is equals to Vs into Rho S volume of fluid कितना V बटे 4 density of liquid liquid की density मुझे पता नहीं यही शायद निकालनी है volume of solid is V into Rho S अब देखो इन दोनों को ध्यान से देखो अगर मैं दोनों को compare करूँ यह first यह second तो दोनों equation का RHS same है V into Rho S V into Rho S so from 1 into दोनों का RHS same है equate कर सकते हैं 2 बटे 3 V density of water V बटे 4 into density of liquid दोनों का देखो RHS same है तो LHS भी same होगा V से V मर जाएगा अपने को चाहिए क्या बेटा density of liquid is मेरे को density of liquid चाहिए relative density नहीं चाहिए अपनको density of liquid और किसमें है gram पर cc gram पर cc तो यह तो CGS unit में है तो water की density भी gram पर cc में रखने पड़ेगी भाया तो V we cancel 2 बटे 3 और water की density 1 gram पर centimeter Q V तो cancel होगया एक बटे 4 into density of liquid तो बेटा density of liquid हो गई चाहर दुनी 8 8 बटे 3 gram पर cc किते लोग का आया 8 बटे 3 ओपी भाया बहुत बड़ी है 8 बटे 3 8 बटे 3 8 बटे 3 अच्छे इसमें आपसन नहीं था तो बेटा E रहन A E रहन B E रहन C E रहन D clear 8 बटे 3 8 बटे 3 8 बटे 3 आया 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 अब लेते हैं level up एक अच्छा सवाल लेते हैं इसके उपर चलते हैं level up नहीं ले रहे आजा आजाओ next सवाल a tank contains water on top of a mercury as sole है ना तो बेटा mercury भारी होता है है ना specific gravity 13.6 पानी से 13.6 गुना ज्यादा भारी तो नीचे चला गया और पानी उपपर ये क्यूबिकल ब्लॉक किसमें है? मस्त इकलिविरियम में है सवाल क्या है? सवाल है ये मरकरी के अंदर कितना है? ये सवाल है depth of the block inside mercury हमसे ये पूछ रहा है कि ये कितना है? depth of the block inside mercury क्या बताया है? relative density of the material of block 8.56 इसकी density है 8.56 ग्राम पर संटीमीटर क्यूब कर सकते हैं क्योंकि relative density क्या होता है? value of density in ग्राम पर संटीमीटर क्यूब तो इसकी density मिली हुई है relative density of mercury तो mercury की density भी दे दी है 13.6 ग्राम पर संटीमीटर क्यूब भाई density in ग्राम पर संटीमीटर क्या होती है? rd है न जोसकी value होती है अच्छा अब देखो इस सवाल को करना कैसे है? सवाल यह है कि करना क्या है? बेटा करना कुछ नहीं है एक line पर ध्यान देना है यहाँ पर एक line लिखी है यह, is in equilibrium side कितनी है? 10 cm is in equilibrium बेटा जैसे ही यह बोलते है is in equilibrium वैसे हम इस बात को पकड़ लेंगे कि यह equilibrium में है और बेटा अगर यह equilibrium पर है तो इस पे लगने वाली net force क्या होगी? 0 अब इस पे लगने वाली forces identify कर लेते हैं जल्दी से बेटा एक तो लगेगा इसका weight यानि mg एक तो इसका weight यानि mg की force और बेटा क्या force लगेगी? इस पे दो तरहे के upthrust लगेंगे कैसे? एक upthrust water लगाएगा एक mercury so upthrust by water and upthrust by mercury है न ही लिखना चाहिए बड़ अभी chemistry नहीं पढ़ ला है तो M लिख रहे है तो दो upthrust और एक weight so हम लोग बोलेंगे upthrust by water plus upthrust by mercury है न? upthrust by water यह ऐसे लिख लेते हैं upthrust by mercury plus upthrust by water is equals to mg simple simple यहाँ तक simple बात समझ में आ रही है इस सवाल को समझ के चलो आराइट इंसन नहीं पहले समझ के चलो पहले को no cheating पहले समझ के तो नीचे weight लग रहा है सब समझ के क्या होगा नीचे weight उपर दो upthrust एक पानी ने लगा नीट में आ रहा है ऐसे सवाल अगर तुमको लग रहा है नहीं आ रहा है भी दिखा दूँगा आए हुँआ सवाल है अब सीर्यस हो जो तो उपर water ने भी upthrust लगाया और mercury ने भी upthrust लगाया है ना साफसी बात है दो liquid है दोनों ने upthrust लगा दिया अच्छा upthrust की value क्या होगी बेटा volume of fluid यानि volume of mercury density of mercury into g plus volume of water density of water into g बेटा यही तो होता है न upthrust v rho g volume of fluid density upthrust क्या होता है यहां लिख ले upthrust क्या होता है volume of fluid density of fluid into g यही होता है upthrust what is upthrust volume of fluid density of fluid into g right volume of fluid तो volume of mercury density of mercury into g volume of water density of water into g is equals to m अब क्या इसका mass दे रखा है a cubical block of side 10 cm is in equilibrium नहीं दे रखा कहीं इसका mass नहीं गिवन है इस solid का कहीं mass नहीं गिवन है बेटा इस solid का mass कहीं नहीं गिवन है तो अपने एक काम करते हैं अपने एक काम करते हैं इस solid का mass नहीं गिवन है तो अपन माल लेते हैं कि solid का volume v है और density of solid को rho s कर लेते हैं ठीक है तो इसका mass कितना हो जाएगा density into volume तो mass की जगे density of solid volume of solid into g यह कर सकते हैं इसका solid का volume vS कर लेते हैं density of solid into minus g अच्छा अब बेटा एक चीज़ देखो इसकी हमें यह पता है यह cube की side कितनी है 10 cm कितनी है 10 यह cube है वेटा क्या चीज़ है यह cube क्या चीज़ है यह cube what is this this is a cube this is a cube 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 है यह ठीक है तो अगर यह cube है ठीक है अगर यह cube है जाए और इसके base का area यदी मैं A मान लूं इसके base का area यदि मैं A मान लूँ अगर यह cube है और इसके base के area को यदि मैं A मान लूँ अगर यह cube है और इसके base के area को यदि मैं A मान लूँ ठीक है और मरकरी के अंदर इसकी height को मैं x मान लूँ तो ये height कितनी होगी भाई total इसकी side कितनी है 10 cm अगर मैं इसको x मान लूँ तो ये कितना होगा 10 minus x येस अगर मैं इसकी इस height को x मान लूँ कि मरकरी के अंदर इसकी height कितनी है x तो बेटा उपर कितनी height होगी 10 minus x ये सौन लो क्योंकि total height कितनी है 10 cm अगर मैं mercury के अंदर की height को x मान लूँ सो water में height कितनी होगी 10 minus x complete इसकी side 10 cm है क्या बेटा मैं volume को area into height लिख सकता हूँ बिल्कुल क्या मैं volume को area into height volume of mercury को मैं लिखूंगा area into height of mercury density of mercury जी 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 तो cancel हो गया volume of mercury को मैंने लिखा area into height of mercury ठीक है into density of mercury volume of water को मैं क्या लिख सकता हूँ area into height of water into density of water is equals to density of solid volume of solid को क्या लिख सकता हूँ बेटा solid का पूरा volume क्या हो जाएगा solid की height कितनी है 10 और area of base कितना माना आपने a तो solid का volume कितना हो जाएगा बेटा पूरा पूरा solid का volume area into 10 अगर value डाले हम area into 10 आओ अब यहां बेटा a a a a b cancel इसको area into height of solid दिख लेते हैं यह ना this is nothing but height of solid अच्छा यह हो गया अब देको equation क्या बनी rho m into h m plus rho w into h w is equals to rho s into h s ठीक है values रखनी start करें values रखनी start करें height of mercury is x density of mercury is 13.6 height of water is 10 minus x density of water is 1 क्योंकि देखो यहां gram per centimeter cube वाली value रख रहा हूं mercury की density क्या रखें मैंने 13.6 gram per centimeter cube तो water की density density भी gram per centimeter cube वैसे भी gram per centimeter cube क्या हो जाएगा cancel तो unit का tension नहीं है density of solid बेटरा solid की density कित्ती बता रहा है relative density of the material is 8.56 अगर gram per centimeter cube में density चाहिए तो इसके आगे gram per centimeter cube लगा दो भाई rd क्या होता है value of density in gram per centimeter cube तो 8.56 में gram per centimeter cube लगा दीना और hs कितना है 10 है यह ना unit का tension मतलो सब cancel हो जा रहा है यह centimeter में यह centimeter में यह centimeter में यह centimeter cancel gram per centimeter ग्राम per centimeter ग्राम per centimeter cancel ठीक है तो यह हो गया 13.6 x plus 10 minus x is equals to यह हो जाएगा 85.6 right यह हो गया 12.6 x plus 10 is equals to 85.6 यहां से बीटा 12.6 x plus 10 is equals to 85.6 यहां से बीटा 12.6 x यह धर जाके minus हुआ 85.6 minus 10 75.6 यहां से x की value 75.6 upon 12.6 point point हट गया 126 x 6 करो 6 x 36.3 गया हासिल 6 2 गया 12 गया 15.1 गया हासिल 6 गया 6 और 1 7 ठीक है कट रहा है यानि 6 जा तो x की value कितनी होगे 6 क्या 6 cm तो कितना portion अंदर है 6 cm अंदर है फाइनल आंसर इस 6 cm देप्ट ऑफ दी ब्लॉक इंसाइड मर्करी इस 6 cm यार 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 दोस इतना लंबा मैथेड कहां लगाएंगे अपने पास तो क्या होता है अपने पास होता है अपने पास दो लिक्विड है नामकरण कर देते हैं एक को बोल देते हैं वन एक को बोल देते हैं यह सॉलिड है simple simple rho 1 into V1 plus rho 2 into V2 is equals to rho of solid into V of solid rho 1 into V1 plus rho 2 into V2 is equals to rho of solid into V of solid अब अगर बॉडी क्यूबिकल है अगर बॉडी क्यूबिकल या सिलेंड्रिकल है तो बेटा वॉल्यूम क्या हो जाएगा area into height सिलेंड्रिकल या क्यूबिकल केस में वॉल्यूम क्या होता है area into height यह area into h1 area into h2 area into hs और area देखो सबका base area क्या होगा सेम देश area सबका सेम होगा है न इसका वॉल्यूम क्या होगा area into h1 area into h2 area into hs है न यह h1 हो गया यह हो गया h1, यह हो गया h2 और यह पुरा हो गया height of solid है न यह हो गई height अपनी h1 यह हो h2 और यह पूरी height of solid तो अपर लिख सकते हैं रो 1 A into H1, तो H1, रो 2 A into H2, तो H2, रो S A into Hs, Hs. For cylindrical and cubical body, रो 1 into H1 plus रो 2 into H2 is equal to रो S into Hs, खतम. रो 1 into H1 plus रो 2 into H2 is equal to रो S into Hs. रो 1 into H1 plus रो 2 into H2 is equal to रो S into Hs. रो 1 V1 plus रो 2 V2 is equal to रो S into Vs. सीधा लगाएंगे खेल खतम. आईए सवाल देखते हैं. चलो. A metallic sphere floats in immisible mixture of water, density इतना, and a liquid density इतना. Immisible मतलब मिलेंगे नहीं. एक metallic sphere float कर रहा है. किस mixture में water भी है और एक liquid भी है. Such that it's 2 by 3 part is in water, and 1 by 3 part in the liquid. The density of the metal is. आओ बनाते हैं. एक metallic sphere float कर रहा है. यहीं बना लेते हैं. किसमें? water की density कितनी है? 10 की power 3. और बेटा जो liquid है उसकी density कितनी है? 8 into 10 की power 3. यानि यह liquid भारी है पानी से. है ना? है ना? And a liquid density कितनी है? 8 into 10 to the power 3. तो बेटा यह तो भारी है. तो जो भारी liquid होगा वो कहां आ जाएगा? नीचे. तो यहां आ गया भारी liquid. यह water नहीं है, यह कोई भारी liquid है. ठीक. और पानी इसके उपर हो जाएगा. यह water हो गया. और यह वो liquid हो गया जिसकी बात कर रहे हैं. और कैसे float कर रहा है? इनके बीच में कहीं float कर रहा है. यह रहा है sphere. अब क्या बताया है? Such that 2 by 3 part is in water. तो water में कितना part है? 2 बटे 3 part water में है. ठीक है? कितना? 2 by 3 part. तो पूरा volume V माल ले. So 2 by 3 V water में है. And 1 by 3 part in liquid. तो liquid में कितना है बेटा? 1 by 3 of V. अगर total volume V माल ले. The density of the metal is. तो बेटा simple. Rho 1 V1 plus Rho 2 V2 is equals to Rho S into Vs. Rho 1 बेटा अपन पानी को माल लेते हैं. Water को अपन first liquid बोल देते हैं. और इसको अपन second बोल देते हैं. So Rho 1 is density of water. लिख लेते हैं. Volume of water. Rho 2 is density of liquid. Volume of liquid. Rho S is density of solid. Volume of solid. चलो. So density of water कितना हो गया? 10 की power 3. And volume of water कितना है? 2 by 3 V. Density of liquid कितनी हैं बेटा? 8 into 10 to the power 3. And volume of liquid कितना है? V by 3. Density of solid कितनी हैं बेटा? वही तो निकालनी है. Density of the metal. And volume of solid को मैंने V माना है. तो बेटा यहां पर क्या cancel हो रहा है? V V V V V V cancel हो गया. V V V V cancel. Density of solid आपको सीधा सीधा मिल गई. क्या है? 10 की power 3 into 2 by 3. Density of solid is equals to. 10 की power 3 into 2 by 3. Plus. 8 into 10 to the power 3 by 3. 8 into 10 to the power 3 by 3. बोलो इस है है? 8 into 10 to the power 3 by 3. 10 to the power 3 into 2 by 3. ठीक है. तो बेटा यहां पर 3 तो LCM हो गया. 8 into 10 की power 3. 2 into 10 की power 3. 10 की power 3 common लेलो. 3 LCM हो गया. 2 plus 8 हो गया 10. तो यह हो गया 10,000. बटे 3. kg पर मीटर क्यूब. बोलो आगया. बोलो आए. योदली वो, you dude, यूडूड बोले है सग्राप ज्यादार क्लास लेंगे तो मैं बुरा मान जाओंगा. प्लीज, प्लीज, भूरा मत मानना, you dude, मैं कैसे जीऊँआ तुमारे बेना. मेरी हर सांसों में तुम हो, मेरी धरकन में तुम हो और तुम भी अपने दिल से पूछो कि तुमको यही आवाज आएगी प्लीज बुरा मत मानना, एक दिन की बात है इतना नहीं कर सकते हैं, में ले, you dude हाँ चालो सभी का, सभी का, बी, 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 बी container, two non-mixing liquids, दो non-mixing liquids हैं, of density rho and n rho are put in a container, the height of each liquid is h, तो बीटा मेरे ख्याल से, जिसकी density n rho है, वो नीचे चला जाएगा, क्योंकि n is greater than 1, two non-mixing liquids of density rho and n rho, n is greater than 1, are put in a container, तो n rho क्या होगा, बीटा भारी होगा, क्योंकि n greater than 1 है, तो वो नीचे आ गया, ठीक है, तो यह आ गया n rho वाला, और इसके उपर हो जाएगा, rho वाला, तो इसको उपर बना लेते हैं, इसके उपर हो गया, rho वाला, इसकी density rho, अच्छा, अब क्या बोल रहा है, height of each liquid is h, है ना, the height of each liquid is h, तो बेटा यह भी कितनी height है, h, और यह भी कितनी height है, h, यही तो बोला, the height of each liquid is h, तो दोनों h, h height given है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इससे तो, इसकी कितनी height है, h, इसकी भी कितनी height है, h, है ना, the height of each liquid is h, a solid cylinder of length L and density D is put is in container, the cylinder floats with its axis vertical and length rho L in the denser liquid, ध्यान से पढ़ो सवाल को, a solid cylinder, ध्यान से पढ़ेंगे, a solid cylinder of length L and density D is put in this container, the cylinder floats with its axis vertical and length rho L in the denser liquid, rho is less than 1, of course, rho L in the denser liquid, तो एक cylinder डाला, इसके अंदर हमने, एक cylinder डाला, इसके अंदर हमने, जिसकी length L है, cylinder की complete length L है, cylinder की density D है, और क्या है, the cylinder floats with its axis vertical and length rho L in the denser liquid, यहाँ पे कितनी length है, rho L इसकी इसके अंदर है, और rho less than 1 भी बता रहा है, of course less than 1 इसकी होगा, P L है कि rho L, I don't know, I think it's P, I think it's P, और is it rho, रो और यह P है, I think it's P और rho, यह क्या होगा, किसी इक पास information, यह P है कि rho है, किसी इक पास information, यह P है कि rho है, P, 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 कई लोग rho, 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 बता रहे हैं, बेटा, simple आते हैं, अपन, mentor of जिंदिगी method, खेल खतम करते हैं, अपन mentor of जिंदिगी लगाएंगे, बेटा, सीधा, rho 1 into H1, कोई solve करने का जर्मत नहीं, सीधा क्या लिखेंगे अपन, rho 1 into H1 plus rho 2 into H2, is equals to rho of solid into height of solid, खतम बेटा, rho 1, बेटा, इसकी density, density, इसको 1 ले ले, इसको 2 ले लेते हैं, rho 1, बेटा, इसकी density कितनी है, N into rho, H1, बेटा, इसमें height कितनी हो गई, P into L, है न, इसमें height कितनी हो गई, P into L, H1, ये height कितनी हो गई, P into L, बेटा, इसमें कितनी height हो जाएगी, total length L है, P L इसमें चली गई, ये कितनी हो जाएगी L-PL ρो 2 बेटा कितनी density है second वाले कितनी है ρो ही है ρो 2 कितनी density है ρो है उपर float कर रहा है H2 कितना हो जाएगा L-PL H2 कितना हो जाएगा ये height कितनी हो जाएगी L-PL is equals to density of solid solid density कितनी है D into L तो next page पे चलते हैं N rho rho L plus rho into L-PL अरे यहाँ पे एक P है न plus rho into L-PL L-PL is equals to D into L तो पेटा ये हो गया N rho PL plus यहाँ से L common rho L 1-P is equals to D into L तो पेटा L-L-L मर जाएगा अपने को D की value चाहिए तो कितना हो गया यहाँ से P common लिया क्या बचा? N rho यहाँ बचाई न बचाई बचाई बचा? N P plus 1-P is equals to D तो रो ये हो गया 1 प्लस P common N-1 is equals to D बोलो आया, बोलो आया, clear, P है सर, 33 year book में, तो P ले लिया मैंने भी, clear मैंने भी P ले लिया, clear तो कितना हो जाएगा, D is equals to row common 1 plus P into N-1 D is equals to row common 1 plus P into N-1, option B D is equals to P common 1 plus N-1 into row, clear बताओ दूसरा method तो है पासे तो बताओ, बताओ, कोई कह रहा है इससे छोटा method, बताओ इससे छोटा method है तो I am here, you are here बताओ इससे कोई और छोटा method तो मैं पास है तो अरे बताओ, इस mentors method इससे छोटा method है तो बात करो फिर अब यह मत होलना यही formula में जल्दी जल्दी वाईलू रख देंगे, कि इसमें जल्दी जल्दी वाईलू रख देंगे तो जल्दी खतम हो जाएगा बताओ बताओ, बताओ, method बताओ, इससे छोटा अरे तो method तो बताओ, नाम लिखने से थोड़ी ना मेरे को सौझ में आएगा method तो बताओ, exact method क्या है, इससे छोटा इससे छोटा method तो बताओ, तुक्का, तुक्का नहीं चलेगा method होना चाहिए, method होना चाहिए, method होना तो बताओ, fast calculation fast calculation करके देख सकते हैं, वो एक अलग बात है 1-n आ रहा, कहाँ पर, n-1 आ रहा, कहाँ पर, n-1 आ रहा, कहाँ 1-n आ रहा, वाल यहाँ ले लिया, p common, n-1 बताओ ना, इस से छोटा method अभी तक comment कर रहे थे if n is equals to 1, then you should density of liquid, अगर n की value मैं 1 ले लूँ कहा है भई यह, n की value 1 कहाँ given है, कहाँ लिखा है n की value 1, चालो, exam में click कैसे करेगा, कि अगर मैं ऐसा कर लूँ, चालो, fluid dynamics पर आते हैं, है न, अब हम लोग dynamics पर आ गया, अपिनी की statics खतम, अपनी statics over, ठीक है, तो अपन को क्या समझ में आया है, कि जब दो fluid दे दे अपने को, तो क्या करना है, जब अपने को दो fluid दे दे क्या करना है, rho 1 v1 plus rho 2 v2 is equals to rho s into vs, या तो, rho 1 into h1 plus rho 2 into h2 is equals to क्या लिख सकते हैं हम लोग, rho s into hs, खतम, clear, खतम, अब आ गए हम लोग fluid dynamics में, अब fluid बहिना चालू करेगा, आओ भया, फ्ल्यूड को बहाते हैं, आओ, फ्ल्यूड को बहाते हैं, चलो, steady flow या streamline flow या laminar flow, अब इसको समझते हैं, steady flow मतलब बहुत बढ़िया फ्लो होता है, ठीक है, steady flow हो गया, या streamline flow राम लिख दिया, यह उसका laminar flow राम लिख दिया, यह कैसे flow है, बहुत बढ़िया फ्लो है, कैसे बढ़िया फ्लो है, इसमें क्या होता है, देखो, पहली चीज़ तो यह तभी possible है, जब velocity थोड़ी कम हो, ह यह बात हम लोग लिख लेते हैं, यह कब possible है, ऐसे flow, at low velocities, low velocities के अंदर यह possible है, ठीक है, अब stream line flow की कहानी क्या है, stream line flow की कहानी यह है, कि मानलो यह fluid बह रहा है, यह fluid बह रहा है, तो different points पे, fluid की velocity different हो सकती है, yes, different points पे, fluid की velocity different हो सकती है, पर at a given point, जो भी particle pass करेगा उसकी same velocity होगी, नहीं समझ में आया, समझते हैं, यहां से पहला particle गया, उसकी velocity v1, यहां से दूसरा particle गया, यहां से दूसरा particle गया, उसकी velocity भी क्या हो गई? v1 हो गई, assume n is equals to 1, तो n is equals to 1, assume क्यों कर रहो? तुम्हें एक नाम में कौन बताएगा कि n की value, चलो 1 मानते हैं कि 0 मानते हैं, यहां, चलो, तो यहां में माल लो अपन आये, तो यहां से पहला particle गया, उसकी velocity कित्ती है, v1, method ऐसे लगाओ जो हर गोशन में लगे, हमेशा, भले ह वह shortcut हो, बट अगर तुम यह सोचोगे कि option checking, तो इतना encourage नहीं करना चाहिए, कभी भी option checking को, तो option checking को, बोलोगो तो option checking को मैं believe नहीं करता, इधर कम विता method, और कम विता shortcut, option checking is not recommended, क्योंकि option checking में क्या है, पेपर के बाद क्लिक कराना असान है, मेरे हाथ पेपर दे तो मैं बता हुआ हो, आते हैं बेटा, यहाँ पे V1, यह V2 और यह V3 प्राइब, अब देखो क्या कह रहा हूँ, यहाँ से पहला particle निकला उसकी velocity V1, दूसरा particle निकला उसकी velocity भी V1, तीसरा निकलेगा उसकी velocity V1, यानि किसी particular point से कोई भी particle पास किया, तो उसकी velocity क्या रहेगी, सेम, यहा गार्ड बोलता है कि यहाँ से पास करने के लिए आपकी velocity 2 meter per second होना चाहिए, पहला आदमी आया, 2 meter per second से, दूसरा आया, 2 meter per second से, तीसरा आया, 2, तो यहाँ से जो भी particle जायेगा, यह गार्ड बोलेगा उसकी velocity कितनी हो, 2 meter per second, north east, direction भी confirmed है, पर यह कहता है, आगे जाके अपन इसनी velocity मान लो, 4 meter per second कर दिया, निकल गया, अब यहाँ भी एक गार्ड बैठा है, इसने कहाँ पहला वाला किसी speed से गया है, 4 से, तो अगला आया, उसने बोला, तुम भी 4 से जाओगे, कहा तुम भी 4 से जाओगे, अगला चला गया, फिर तीसरा आया, बोला, तुम भी 4 से जाओगे, कहने का मतलब कि हर एक point पे velocity fixed है, but different points की velocity different है, हर एक point की velocity fixed है, steady flow का मतलब या streamline flow, यह word सबसे ज़्यादा यूज होता है, सबसे ज़्यादा यह word यूज होता है, streamline flow, streamline flow, हर एक point की velocity fixed है, इसके अंदर, अब यहाँ से जो भी particle निकलेगा, उसकी speed क्या होगी, 2 meter per second, northeast, यहाँ से जो भी particle निकला, उसकी speed क्या है, 4 meter per second, east, कुछ भी मान सकते हो, तो हर एक point की velocity fixed है, वहाँ पे एक guard खड़ा है, बोलेगा, यहाँ से pass करना है, तो इसी speed से गाड़ी बढ़ाओ, अगले आगे जाके आगे देखना, आगे दूसरा guard खड़ा है, यहाँ से pass करना है, तो इसी speed से, हर एक point की velocity fixed है, but different point पे different velocity हो सकती है, अब इसी बात को पढ़ is constant with time, velocity at a given point is constant with time, यहाँ की जो velocity है, वही रहेगी, दूसरा particle है, तीसरा है, चौथा है, जो इसके आगे वाले ने किया, वही हमें करना पड़ेगा, आगे वाले को देखें, इस gate से कैसे निकले, दो मीटर पर सेकंड, हम भी दो मीटर पर सेकंड, मेरे पीछे वाला अच्छ मीटर पर सेकंड भी गया, तो पीछे गाली वाला भी चार मीटर पर सेकंड से आएगा, उसके पीछे वाला भी चार से जाएगा, तो हर एक given point की velocity fixed है, but different points with velocity different, clear हो गया, velocities of fluid particles can be different, कहा पर, at different points, velocity of fluid particles can be different, but velocity at a given point is constant with time, यह, the path followed by a fluid particle in steady flow is called stream line, यह जो रास्ता फॉलो करता है यह, यह जो रास्ता है, इस रास्ते को हम लोग बोलते हैं, stream line, जो path आपने follow की, किस में, steady flow के अंदर, steady flow समझ गया क्या है, वही stream line है, वही steady है, जो रास्ता आपने follow किया, उसको हमने stream line कहा, steady flow क्या है, कि, steady, steady से क्या दिमाग में आता है, steady से दिमाग में आता है, constant, जब भी हमसे कोई steady word use करता है, steady, तो हम सोचते हैं, भाया, constant, तो क्या constant है, क्या velocity हमेशा constant रहेगी, नहीं, velocity at a given point constant रहेगी, clear है, steady का मतलब यह नहीं है कि velocity हर जगे सेम रहेगी, steady का मतलब है, velocity at a given point constant रहेगी, अलग-अलग point पे अलग-अलग velocity रहेगी, ठीक है, at a given point velocity is constant, यहाँ पे आते हैं, the path followed by a, इसको एक बार समझ लेते हैं, theory है, फिर पढ़ते हैं, the path followed by a fluid particle in a steady flow is called stream line, क्या चीज, the path followed by a fluid particle in a steady flow is called, यह जो रास्ता फॉलो किया, इसको बोलते हैं, stream line, velocity of fluid particle at any point of the stream line is along tangent to the curve at that point, velocity of fluid particle at any point of the stream line is along the tangent to the curve at that point, यार यह तो electric field, gravitational field जैसी कुछ चीज है, कि आपको कहीं पे velocity का direction चाहिए, आप stream line पे tangent बना दो, है ना, मैंने का भाई एक बात बताओ, कि यहाँ पे velocity का direction क्या है, आपने stream line पे tangent बनाया, velocity का direction मिल गया, तो stream line is like electric field lines, electric field lines अपने पढ़ी है, electric field lines अपने पढ़ी है, अगर कहीं पे मेरे को electric field का direction चाहिए, तो क्या बनाते हैं अपन, tangent बनाते हैं, सेम वही कहानी, अपने कहीं पे अगर velocity का direction चाहिए, तो tangent बनाते हैं, यह दो points याद रखना है, वैसे आगे भी फिर आएगा, यह सब को समझ में आ गया, थोड़े सा थियोरी है, इसका यह मतलब नहीं है कि, अलग-अलग points पे भी velocity same हो जाएगी, this does not mean that the velocity at different points is same, अलग-अलग points पे velocity same होगी, यह नहीं है, steady का मतलब यह नहीं कि पूरे रास्ते same velocity चलेगा fluid, अलग-अलग अलग velocities चलेगा, है ना, घर के बार नाला वाइता है, यह ना लग जाएगी देखा, एक जगे बेखा, खुच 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 भाग रहे हैं, दूसर जगे बेखा, सब धी में धी में चल रहे हैं, तो अलग-अलग जगे particles की speed, fluid particles की अलग-अलग है, बट अट गिवन प्लेस, fluid की particle की speed, fixed है, यह ना, the velocity of a particular particle may change, है ना, the velocity of a particular particle may change, as it moves from one position to another, that is, at some other point, the particle may have a different velocity, but every other particle, which passes through the same point, behaves exactly as the previous particle, that has just passed through that point, मेरे को बताओ, क्या यह कहानी पूरी समझ में आई, थोड़ी boring सी थी, यह पूरी कहानी clear हुई? क्या यह पूरी कहानी clear हो गई? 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 कि different points पे velocity different but at a given point velocity क्या रहती है same, yes clear properties of streamline flow at a given point velocity same और अलग-अलग point velocity different in streamline flow no two streamlines can cross each other अच्छा, ये कुछ याद आ रहा है no two electric field lines can cross each other एक दम वैसे ही नहीं लग रहा है no two streamlines can cross each other क्योंकि अगर cross करती है तो क्या होता है याद है ये तो electric field में पढ़ाता हम लोगे no two electric field lines can cross each other because if they do so then at the point of interaction there will be two direction of field yes or no because if they do so then at the point of intersection there will be because if they do so then at the point of intersection there will be two direction of flow, याद है then at the point of intersection there will be two direction of field और यहाँ पर क्या हो जाएगा two direction of velocity बेटा direction of velocity कैसे निकलता है direction of velocity कैसे निकलता है by tangent on stream line एक stream line ऐसे है एक stream line ऐसे है इसको मैंने बोला first stream line इसको मैंने बोला second stream line अगर मेरे को यहाँ पर direction of velocity चाहिए तो बेटा direction of velocity कैसे आएगा देखो अभी लिखा था हम लोग ने यह velocity of a fluid particle at any point of the stream line is along the tangent to the curve at that point velocity of fluid particle at any point of the stream line is along the tangent तो बेटा tangent बनाना पड़ेगा तो अगर मैं second के हिसाब से पूछू velocity किदर है तो वो कहेगा इधर है फस से पूछू velocity किदर है वो कहेगा इधर है एक ही point पे दो direction velocity के नहीं हो सकते तो यह चीज़ electric field भी पढ़ते थे हम लोग no two stream lines can cross each other if they do so the particles of the liquid at the point of intersection will have two different directions for their flow which will decrease the steady nature of the liquid flow clear है कि आम लोग ने electric field के अंदर पढ़ लखा है यह चीज़ क के आम लोग ने electric field के अंदर पढ़ लखा है यह चीज़ के हम लोग ने electric field के अंदर पढ़ लखστ में था है ना कि 2 electric field lines can never intersect each other and if they do so then at the point of intersection there will be two directions of electric field which is impossible यही चीज़ यहाँ पे भी है No two streamlines can intersect each other because if they do so, then at the point of intersection there will be two directions of velocity which is impossible, बहुत बढ़िया, next, the greater is the crowding of streamlines at a place, greater is the velocity of the liquid particles at that place, यह भी आपने electric field lines में पढ़ा है मेरे साथ, यह मेरे साथ पढ़ा है, कहीं भी पढ़ा होगा, किताबों में भी होता है, कि जितनी जादा density होगी, field lines की, उत्ती strong field होगी, यहाँ पर क्या बोल रहा है, greater is the crowding, बेटा यहाँ से सवाल बन सकता है, आप छोड़ इतने प्यार से, greater is the crowding of streamlines at a place, greater is the velocity of the liquid particles, जैसे देखो, मानलों streamlines कुछ यूँ है, बताओ, velocity कहाँ जादा है, V1 पे की V2 पे, जहाँ पर crowding जादा है, वहाँ पर velocity जादा है, clear? greater is the crowding of streamlines at a place, greater is the velocity of liquid particles at that place and vice versa, clear हुआ? तो जहाँ पर crowding जादा होगी, वहाँ पर velocity जादा, तो यह properties थोड़ी बहुत पढ़ रहा है, यहाँ से सवाल ना आ जाए, Streamline flow is possible only if the liquid velocity does not exceed a limiting value called critical velocity, है ना, तो इसलिए बहाँ बोल रहा हूँ, low velocity पे होता है, Streamline flow is possible only if the liquid velocity does not exceed a limiting value called critical velocity, एक particular velocity के बाद यह नहीं होता है, Streamline कहाँ पे होता है, low velocity पे होता है, ठीक, next, steady flow is achieved at low flow speeds, beyond a limiting value called critical speed, this flow loses steadiness and becomes turbulent, यहना, plane में नहीं बोलते हैं, turbulence आ रहा है, turbulence मतलब अब steady flow नहीं है, अब इसी point से एक particle किसी और speed से जाएगा, इसी point से दूसरा particle किसी और speed से, तीसरा particle किसी और speed से, यह steady nature खतम हो जाएगा, कौन से nature आ जाएगा, turbulent nature, कहां पे थोड़ी जादा speed पे, low speed पे आपको stream line flow मिलता है, high speed पे आपको turbulent, यह हमारे स्लेबस में एकदम भी नहीं है, हमें हमें एकदम नहीं पढ़ना, हमें क्या पढ़ना है, पूरे स्लेबस में क्या पढ़ना है, stream line flow, तो turbulent flow कहां आता है, high speed पे, streamline nature खतम हो जाता है, इसी point से एक particle कम speed से गया, इसी point से दूसरा particle ज़्यादा speed से चला जाएगा कब होता है, beyond a limiting value, called critical speed, this flow loses steadiness and becomes turbulent next, turbulent flow की बात कर रहे है, है ना, इसकी theory पढ़ दिया, ऐसा नहीं कि इसके उपर कुछ और कहानी नहीं है, theory पढ़नी पड़ेगी, बाकी जितने भी हम cases पढ़ेंगे, सब streamline के, in rivers and canals where speed of water is quite high, है ना, नदी और canals में, where speed of water is quite high, और the boundary surfaces cause abrupt changes in velocity of the flow, then the flow becomes irregular, then the flow becomes irregular, such flow of liquid is known as turbulent flow, है ना, तो नदीयों अगेरा में क्या होता है, पानी इधर टकराया, उधर टकराया, बाउनरी से, और या तो पानी की धारा बहुत तेज हो गई है, तो वहाँ पे steady flow नहीं मिलता, हमें क्या मिलता है, वहाँ पे turbulent flow मिलता है, does the flow of liquid in which velocity of all particles crossing a given point is not same, and the motion of the fluid becomes irregular or disorder, this is called turbulent flow, clear है, turbulent flow की definition मिल गई, जो मैं बता रहा था आपको भी थोड़ी देर से बार-बार, कि इसी point से एक particle कम speed से गया, इसी point से दूसरा particle जादा speed से गया, है ना, does the flow of fluid, पढ़ने को दी से, does the flow of fluid in which velocity of all particles crossing a given point is not same, and the motion of the fluid becomes irregular or disorder, this is called turbulent flow, clear, the flow of liquid in which velocity of all particles crossing a given point is not same, clear, velocity of all particles crossing a given point is not same, clear, बोलो clear बोलो clear बोल बेटा बोल यहां तक clear हुई कहानी clear है अच्छ अब देखो ये दो example NCRT काई डियाग्राम है साफसी बात बेटा आप भी समझ रहो ये streamline flow और ये कौन सा दिख रहा होगा आपको भी समझ में आ रहा है turbulent flow ठीक है ते तो NCRT से उठाया है मैंने एक टो अभी तक इस पे से direct सवाल नीट में कहीं पूछा नहीं गया है Streamline turbulent पढ़ के जाना चाहिए तो कुछ जादा पूछेगा नहीं अभी अगे समझ में नीट सवाल आता है तो अभी यही पूछेगा कि यह streamline में different points की speed क्या होगी आप से पूछ लिया क्या V1, V2, V3 बराबर होंगे या V1, V2, V3 time के साथ constant रहेंगे इस तरह के सवाल भी पूछ सकता है ठीक है चलो Reynolds number dimensionless अब Reynolds number क्या होता है यह decide करता है nature of flow dimensionless number है decides nature of flow decides nature of flow R is equals to rho Vd बटे इटा rho Vd बटे इटा मालो इस tube में से fluid flow हो रहा है अब इस tube में से fluid कैसा flow करेगा streamline होगा turbulent होगा यह decision हम लोग लेते हैं Reynolds number के basis पे मालो यह tube है और इसमें से fluid बह रहा है तो Reynolds number के basis पे हम यह decide करते हैं कि flow कैसा होगा माल लेते हैं बेटा इसका diameter D है D is the diameter ठीक है इसके अंदर से जो fluid flow कर रहा है उस fluid की density rho है ठीक है V बेटा speed है V बेटा speed है V speed है flow की V is the speed of flow V is the speed of flow और बेटा इटा होता है coefficient of viscosity शायब सुन रखा हो इटा बेटा एक constant होता है physics में coefficient of viscosity है ना यह different liquid का different होता है different liquid जैसे density नहीं होता है उसी तरह का constant है different material का different so eta is coefficient of viscosity r is equals to rho V d by eta r is equals to rho V d by eta r क्या है बेटा Reynolds number कई किताब में इसको R e भी लिखा होता है Reynolds number को ठीक है so यह dimensionless number है पहली चीज़ अगर इसका सवाल आता है dimensions के इंदर Reynolds number का dimension बता ही यह dimensionless number दूसरा decides the nature of flow यह याद रखना dimensionless number है पूछ सकता है एक्जाम में ठीक है decides nature of flow rho V d by eta rho क्या है density of fluid V क्या है speed of fluid D क्या है diameter of d बेटा अगर R की value Reynolds number की value अगर 1000 से कम आ जाए तो streamline flow अगर Reynolds number की value 1000 से कम आ जाए तो streamline flow अगर Reynolds number की value 2000 से जादा आ जाए तो turbulent flow अगर Reynolds number की value 1000 से कम आ तो streamline 2000 से जादा आ तो turbulent अब सवाल आता है बीच में क्या होगा है ना तो अगर Reynolds number की value बीच में रहती है तो बेटा हम लोग लिख देंगे यहाँ पे unsteady flow ठीक है neither इसको streamline बोल सकते है ना completely turbulent इसको unsteady बोल दिया जाता है तो यह data आपको memorize ही करना पड़ेगा ठीक है इसको याद करें सो Reynolds number क्या है rho v d by eta rho v d मैंने बता दिया rho क्या है density है v क्या है velocity है d क्या है diameter है eta को vision of viscosity Reynolds number 1000 से कम तो भाईया mast flow streamline हर particle एक particular point से same speed से pass करेगा है ना अगर Reynolds number 2000 से ज़्यादा है भाईया गल बढ़ी हो गई फिर तो turbulent और अगर 1000-2000 के बीच में है तो unsteady बीच में कहानी भी है clear इसको याद करना पड़ेगा clear चालो आगे equation of continuity पे आ गया अब बेटा मान लो ये एक pipe है जिसके dimensions vary कर रहे है यहाँ area जादा है वहाँ पे area कम है हम मानेंगे यह जो fluid flow कर रहा है हम मानेंगे यह जो fluid flow कर रहा है यह incompressible है कैसा fluid है incompressible fluid है यानि इसकी density change नहीं हो रही हम मान रहें कैसा fluid है incompressible fluid है मतलब density change नहीं होगी incompressible fluid इसकी density change नहीं होगी अच्छा ठीक है मान लिया अब बेटा हम एक चीज़ देखें कि मान लो यहाँ से 1 kg water अंदर गया एक सेकेंड में तो यहाँ से 1 kg water बाहर भी आना चाहिए अगर एक pipe है और इधर से उसमें 1 kg पानी एक सेकेंड में अंदर गया तो इधर से 1 kg बाहर आएगा भाई अंदर तो दब नहीं सकता आपने क्या बोल दिया आपने बोल दिया incompressible अंदर तो दब नहीं सकता pipe में पानी भरा है अगर आप इधर से 100 ग्राम पानी एक सेकेंड में भेजोगे तो इस तरफ से 100 ग्राम बाहर निकलेगा है ना तो यही इसका concept है वेटा mass of fluid entering per second is equals to mass of fluid leaving per second जितना mass of fluid हर सेकेंड में अंदर आएगा उतना ही mass of fluid हर सेकेंड में भाहर आएगा mass of fluid entering per second is equals to mass of fluid leaving per second अच्छा अब कितना mass of fluid अंदर आया बेटा mass क्या होता है density into volume so density of fluid into volume which is coming inside per second is equals to density into volume which is going outside per second right density into volume जो हर सेकेंड अंदर आ रहा है density into volume जो हर सेकेंड बाहर आ जा रहा है density density cancel अब बेटा एक सेकेंड में कितना volume अंदर आया एक सेकेंड में कितना volume अंदर आया तो बेटा एक सेकेंड में ये कितना चलेगा v1 by distance is equals to speed into time एक सेकेंड में कितना चलेगा distance is equals to speed into time तो ये कितना चला v1 आगे तो ये कितना volume हो गया बताओ एक सेकेंड में कितना चलेगा एक सेकेंड में कितना चला distance is equals to speed into time distance is equals to speed into speed कितनी V1 into time कितना रख लिया आपने 1 रख लिया तो यह कितना हो जाएगा बेटा time कितना रख लिया 1 तो कितना distance चले आप V1 distance चले कितना distance चले V1 और यह कितना है A1 तो बेटा यह volume कितना हो गया एक second में आप इतना ही तो चलोगे distance is equal to speed into the v1 into 1 तो यह volume कितना हो गया a1 into v1 रो रो cancel a1 into v1 और density cancel outside कितना जाएगा इसी तरह से A1 V1 is equals to A2 V2 A1 V1 is equals to A2 V2 बट इसको इस तरह सिहाद रखना बेटा अगर A1 V1 is equals to A2 V2 रट के गया तो तो भाई नीट का सवाल गरत कर देगा क्योंग तेरा concept निकलियर है तो रट के गया है A1 V1 A2 V2 लगा के भागाएगा बिलकुल ने बिलकुल ने, कभी नहीं बेटा, कभी नहीं, never ये याद करो ये याद करो, concept ये अगर ये concept तोड के तुमने लगाया भाई या फॉर्मूला गये तुम गये, सवाल गलत कर दोगे सिधा सिधा mass of fluid entering per second is equals to mass of fluid leaving per second ये याद रखना है, खेर A1 V1 is equals to A2 V2 उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ आपको actual formula समझ में आना चाहिए, कहां से आज़ा है A1 V1 is equals to A2 V2 पहली बात तो ये हो गई यानि हम कह सकते हैं, A into V क्या है constant है यानि हम कह सकते हैं, velocity is inversely proportional to area velocity is inversely proportional to area यानि किसी ट्यूब को यदी मैं अचानक से पतला कर दूँ किसी ट्यूब को मैं अचानक से पतला कर दूँ ये मानलो area अपना let us suppose ये अपना area 2A है और ये area A है यहां मानलो fluid की velocity V है तो आपने अचानक से area आधा किया तो velocity क्या होगी बोलो आपने suddenly area आधा किया भाई A1 V1 is equal to A2 V2 यानि A into V constant है यानि velocity inversely proportional to area तो area अगर आपने suddenly आधा किया तो velocity कितनी हो जाएगी आपकी यहां पे आके double हो जाएगी clear है suddenly आपने area आधा किया तो velocity क्या हो जाएगी double हो जाएगी clear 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 double हो जाएगी clear velocity is inversely proportional to area बट बट तुम्हें यह चीज़ समझनी चाहिए कि यह है में mass of fluid entering per second mass of fluid अगर यह नहीं समझो तो सवाल आगे अच्छे वाले तुमसे होंगे ही नहीं चलो दिखाता हूँ कैसे आपको लगता है यह क्या equation of continuity से क्या सवाल बनाएंगे यार बर knowledge पड़ते हैं यार आभी देखो तो यार इसलिए तो retail में पढ़ा रहे हैं यार बात ही नहीं समझे volume rate of flow rate of flow मतलब कि कितना volume per second flow कर रहा है volume rate of flow का मतलब क्या है volume करते हैं Q से generally volume rate of flow Q is equals to D volume by D volume that flows per second तो बेटा rate of flow आभी इसको बोलते हैं A1 into V1 या इसको लिख सकते हो A2 into V2 area into velocity है ना अगर कहीं आपको area दिख रहा है A और velocity दिख रही है V तो बेटा volume rate of flow क्या होगा A into V ठीक है इसको याद रखेंगे ये आग इस अभी आने वाले fluid dynamics में हर जगे वैलिड होगा area A है velocity V है तो बेटा volume rate of flow क्या होगा area into velocity volume that flows per second ठीक है area into velocity clear area into velocity चलो सवाल water is flowing through two horizontal pipes of different diameters which are connected together the diameters of the two pipes are three centimeter and six centimeter respectively if the speed of water in the narrower tube is 4 meter per second then the speed of water in the wider tube is चलो बेटा इसको जल्दी चोड़ाते है ये तो हलवा एकदम सवाल क्या है water is flowing through two horizontal pipes of different diameters which are connected together the diameters of the two pipes are बेटा एक पतला है इसका diameter कितना है 3 centimeter and 6 centimeter दूसरा वाला क्या है pi into d square बटे 4 v1 कितना है 4 a2 कितना हो जाएगा pi into d square बटे 4 into v2 तो बेटा ये pi बटे 4 pi बटे 4 तो मर जाएगा अरे रे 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 एक मिनट आख मिनट आख आख सकंड गो आमी का तो मैं आख सकंड गो 1 v1 is equals to 8 v2 आमी करके दिखाएगा तो बेटा ये हो जाएगा pi into 3 का square बटे 4 into 4 pi into 6 का square बटे 4 into v2 की वेलू बेटा पता नहीं चलो तो बेटा pi बटे 4 pi बटे 4 मर जाएगा तो ये हो गया 3 का square हो गया 9 9 for 36 is equals to 6 का square 36 into v2 तो बेटा v2 की वेलू हो गई 1 सभी का आग या पीछा पलट के देखने की जर्वत भी नहीं इतना गंदा सवाल मास्टर चले आगे बढ़े छी मास्टर छी है C लिख रहा था इसका भी अभी भी लिखा है निकुन शर्मा भाई V Clear Next चलो यह बता An incompressible liquid An incompressible liquid is flowing through a horizontal pipe as shown in the figure The value of the speed v is यहाँ पे speed v की value क्या होगी बताए The value of speed v is यहाँ पे speed v की value क्या होगी The value of speed v is बताए अब देखो क्या हुआ अब तुम A1 V1 is equals to A2 V2 लगाओगे गए काम से तुमने का A1 V1 is equals to A2 V2 उड़ गए भाईया A1 V1 is equals to A2 V2 तब हो उड़ गए अब क्या करें बताओ ऐसे सवाल के अंदर अब बताओ क्या करें अब कोगे ऐसा सवाल आता नहीं A2 V2, 3A into V A A cancel, V is equals to 8 बते 3 3 2s are 6 20 2.6 तो समने कहा 2.6 इन दोनों के बीच में B मार रहे हैं देखो लोग मैक्सिमूम अब करो करो यही A1 V1 concept मत पढ़ो अब आओ बतातें कैसी होगा यह अब बतातें कैसी होगा यह अब बता इसी से होगा यह क्या मास ओफ फ्लुइड एंटरिंग पर सेकेंड इससे गलत नहीं होगा is equals to मास ओफ फ्लुइड लीविंग पर सेकेंड अब देख भाई कितना मास अंदर आ रहा है density इन्टु वॉल्यूम कमिंग इंसाइड density इन्टु और कितना बाहर जा रहा है भाई बाहर इधर से भी जा रहा इधर से भी जा रहा तो कितना मास एंटर कर रहा है पर सेकेंड रो इन्टु ए इन्टु एट और कितना लीव कर रहा है वहाँ से रो इन्टु 0.8 ए इन्टु 6 भाई लीव दो तरफ से कर रहा है ना तो कितना एंटर कर रहा है रो इंटू A इंटू 8 और कितना लीव कर रहा है रो इंटू 0.8 A इंटू 6 प्लस रो इंटू 3 A इंटू V अब खतम बेटा रो ए रो ए रो ए कैंसल 8 is equals to 0.8 इंटू 6 रो ए कैंसल हो गया 3 V तो बेटा कितना हो गया 0.8 इंटू 6 8 is equals 6 A जा 48 4.8 प्लस 3 V यहां से 3 V is equals to 8 minus 4.8 तो बेटा कितना हो जाएगा 5 तक पहुचे 3 3.2 तो यहां से V की value हो गई 3.2 बटे 3 3 बन जा 3 0 20 36 जा 18 36 जा 18 1.066 1.1 आई बात समझ में आल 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 कोई बोला 10 गंटे का लेक्चन नहीं बेटा इसा नहीं है बस खतम पे I think 7 7.5 क्लिर वी बात खतम अब आप समझ में आया वाया A1 V1 A2 V2 से काम नहीं मनता है A1 V1 A2 V2 से काम नहीं मनता है खेल खेलना बढ़ेगा Mass entering per second is equal to mass leaving देखो नीट का सवाल I hope तुम सही करोगे इसको I hope तुम इसको सही करोगे चलो Retest 2015 चलो I hope तुम इसको सही करो The cylindrical tube of a spray pump has radius R One end of which has N fine holes Each of radius R If the speed of liquid in the tube is V Then speed of the ejection of the liquid through the holes is क्या बोल ला है master कुछ समझ में नहीं है The cylindrical tube of a spray pump has radius R The cylindrical tube of a spray pump has radius R तो यह spray pump है इसका radius कितना है R The cylindrical tube of spray pump has radius R अच्छा One end of which has N fine holes One end of which has N fine holes Each of radius is small R One end of which has N fine holes Each of radius R तो इसके एक end पे N fine holes है कितने? N कितने? N holes है और इन N holes का radius कितना है इन N holes का radius small R है यह ना One end of which has N fine holes Each of radius R If the speed of the liquid in the tube is capital V If the speed of the liquid in the tube is capital V इस tube के अंदर speed of liquid capital V है If the speed of the liquid in the tube is capital V The speed of the ejection of the liquid through the holes The speed of the ejection of the liquid through the holes Holes में से किस speed में liquid निकल रहा है? The speed of the ejection of the liquid through the holes इन holes में से किस speed से liquid निकल ला है, let it be v dash, let it be v dash, की hole से v dash निकल ला है अब बेटा, mass entering per second is equals to mass leaving per second, mass entering per second is equals to mass leaving per second तो बेटा, कितना mass enter किया, rho into area into velocity, कितना mass leave किया, अब यहाँ पे गलती करता है बच्चा, यहाँ पे अगर a1 v1 से बच्चा करेगा, तो क्या बोलेगा वो, वो बोलेगा a1 v1 is equals to a2 v2, अब देखो कितना गलत जा रहे हो आप, a1 को आप रखोगे pi r square, v1 को आप v, a2 को आप र r square v2 r square, ऐसा कोई option है क्या, r square v2, कोई option भी नहीं देखा, तो यह गलती आप नहीं करोगे, इस पे आओ आप, अब देखो, mass leaving per second, तो बेटा, एक hole से कितना mass निकलेगा, density into area into velocity, और ऐसे कितने holes हैं, ऐसे n holes हैं, बोलो बात समझ में आई, बात समझ में आई, बात समझ में आई, एक hole, एक पहली बात, यहां से कितना mass enter किया, rho into a into v, है न, यह हो गया simple, कितना leave किया, तो बेटा, एक hole से कितना निकलेगा, density into volume, per second, तो density into a dash into v dash, ऐसे n holes हैं, तो multiplied by n कर दिया, अब rho, rho cancel हो जाएगा, a into v is equals to a dash v dash into n, एक इतना है बेटा, pi r square into v, a dash हो जाएगा, pi small r square, इसका area क्या हो जाएगा, pi small r square into v dash into n, बेटा, pi pi यहां से cancel हो जाएगा, v dash की value कितनी हो जाएगी, v r square upon n r square, v r square upon n r square, c, बोलो आया, बोलो आया, a1 v1 is equals to a2 v2, इस ही लेटा detail में जाना बड़ता है, अगर उपर उपर से भागो कि a1 v1 is equals to a2 v2, तो खेल भी कर जाएगा, क्या mass entering per second is equals to mass leaving per second, ये सही concept है, क्लियर, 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 एक बच्चा बोला है, unit match से सीधा कतम हो जाएगा, बेटा, unit इसकी और इसकी सेम है, कब बंद करोगे तुम लोग ये सब अटकल पच्कुनी मांक लगाना, तुक्केवाजी, कब बंद करोगे, unit इसकी और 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 इसकी कोशिश करोगे कि इस मेथर से कोस्टन हिल जाए तब तुम कोशिश करोगे कि पहले सा कि आइसा ही किसी मेथर से हिल जाए अगर आप कोशिश कर रहे हो जान दो इसकी युनिट बता र-sqe-r-sqe-r-cancel n की कोई unit है नहीं number है number तो pure number velocity unit इसकी देखो R² R² cancel, N की कोई unit है नहीं, velocity, इसकी देखो, R² R² cancel, N की कोई unit है नहीं, velocity की नहीं, तीनों match कर गए, अब बताओ, clear हुई बात, चलिए आगे बढ़ते हैं, Bernoulli's principle, we now suppose that an incompressible, non-viscous and irrotational fluid is flowing through a pipe in a steady flow, अब हम लोग क्या ले रहे हैं, कि हमारे पास एक incompressible, अच्छा अपने को ये clear हो गया ना पूरा, ये clear हो गया अपने को, कि जितना mass enter किया, उतना leave किया, और mass entering और mass leaving कहानी क्या है बेटा, ये याद रहना चाहिए हम लोगो, रो into a1 into v1, यहाँ लिख लेते हैं ये चीज़, ये step लिख लेते हैं, याद रहेगी, ये step skip नहीं करते, रो into a1 into v1, रो into a2 into v2, रो रो cancel होगा अफकॉस, बट लिख लेते हैं, a1 v1 is equals to a2 v2, clear, आगे हम लोग Bernoulli's theorem पे, चलो, येस, but not this principle, बेटा हमारे पास incompressible fluid होना चाहिए, यानि density, fixed होनी चाहिए, density change ना हो, ये न, दुछी चीज़, non viscous होना चाहिए, बेटा, friction नहीं हो, कोई friction ना हो, कोई tangential force ना हो, ये rotational fluid हो बेटा, कोई angular velocity ना हो, fluid particle के पास, irrotational मतलब, omega नहीं होना चाहिए, यहीं लिख दो, irrotational मतलब, omega equal to 0, है न, कोई angular velocity ना हो, ये तीनों condition satisfy होने पे, आप क्या लगा सकते हो, Bernoulli's principle, बेटा, Bernoulli's principle is nothing but conservation of energy, it is second law of thermodynamics, है न, second law of thermodynamics क्या लेके आता है, conservation of energy की सारी definition, तो Bernoulli's principle उसी का part है, conservation of energy in a flowing fluid, एक बहते हुए fluid, even static fluid में लगा सकते हो, एक बहते हुए fluid में conservation of energy, चलो बेटा, अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं, लिखने जा रहे हैं, चलो, तीन तरह की energy हैं, तीनों को हम लोग add करेंगे, पहली pressure energy, P1, प्लस kinetic energy पर unit volume, half, rho, sorry, पहली pressure energy पर unit volume, P1, इस जगे पर, अपन दो जगे पर लगा रहे हैं, यह रहा first, यह रहा second, याद करना है, start करें, P1, प्लस half rho V1 square, प्लस rho GH1, is equals to, उधर चलते हैं बेटा, pressure P2, प्लस half rho V2 square, प्लस rho GH2, simple, P plus half rho V square, प्लस rho GH, is equals to, उधर का, P plus half rho V square, प्लस rho GH2, यह बेटा क्या होता है, constant होता है, clear, यह हो गया, बर्नोलिज theorem, तीसरा point है, तो उस पर भी लगा सकते हैं, यहां कहीं बीच में तीसरा point है, वहां pressure P3, velocity V3, you can apply there, ठीक है, अच्छा, दूसरी बात बेटा, यहां का area अगर हम A1 मान ले, mean while, mean while यहां का area A1 और यहां का area यदि अपन A2 माल ले, तो यहां पर equation of continuity भी लगेगा, A1 V1 is equals to A2 V2, equation of continuity भी valid है, A1 V1 is equals to A2 V2, बनोलिज शिरां को और समझते हैं बेटा, pressure energy per unit volume, kinetic energy per unit volume, potential energy per unit volume, यह क्या रहती है बेटा, इसका total sum, total sum मतलब total energy per unit volume, यह constant रहती है for a flowing fluid, next page भी उसे लिखता हूँ मैं, मैं क्या कहना चाहरा हूँ किसी मी point पे, P1 plus half rho V1 square plus rho GH1 is equals to P2 plus half rho V2 square plus rho GH2 साब बेटा सेम होंगे, इस fluid में आप कितने भी point ले लो, और इन तीन energy का sum करो किसी मी point पे, तो answer सेम आएगा, इस fluid के अंदर, इस fluid के flow होने में आप कोई भी एक point लो, और वहाँ इन तीनो energy को जोडो, कौन-कौन से energy, pressure energy per unit volume, kinetic energy per unit volume, potential energy per unit volume, तो यह क्या हो गया? Total energy per unit volume, यह हर जगे क्या रहेगी? सेम रहेगी, ठीक है? जैसे आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे potential energy कम है, यहाँ potential energy बढ़ गई, तो बाकी energy कम हो जाएंगे, पोटेंशन energy per unit volume बढ़ ही है, तो हो सकता हो kinetic energy कम हो जाए, हो सकता हो pressure energy कम हो जाए, ठीक, तो इसको हम लोग कैसे लेखेंगे, P plus half rho V square plus rho GH, क्या रहेंगे, constant, ठीक, P stands for pressure energy per unit volume, ठीक है, half rho V stands for kinetic energy per unit volume, rho Gs stands for potential energy per unit volume, इन स्तीनों की energy के sum, इन तीनों energy का sum क्या रहता है, constant, तीनों को जोड़ लो तो बिटा क्या बन गया, तीनों को जोड़ लो तो क्या बन गया, total energy per unit volume, constant, so Bernoulli's principle क्या है, conservation of energy, क्या लिखोगे, P plus half rho V square plus rho GH is equals to constant, P plus half rho V square plus rho GH is equals to constant, simple, P plus half rho V square plus rho GH is constant, P क्या है, pressure energy per unit volume, half rho V square kinetic energy per unit volume, rho GH potential energy per unit volume, clear, next, different heads, अब different heads क्या होते हैं, जड़ा समझो, मैं फिर से Bernoulli's principle लिख रहा हूँ, सभी लोग याद करने ही कोशिश करें, P plus half rho V square plus rho GH is equals to constant, different words को repeat करें, pressure energy per unit volume, kinetic energy per unit volume, potential energy per unit volume, पूरी कहानी को rho G से divide कर दो, पूरी कहानी को rho G से divide कर दो, यह हो जाएगा P plus rho G, यह हो जाएगा V square rho rho cancel 2G, पूरी कहानी को भाया rho G से divide कर दो, तो P बटे rho G, और बेटा इसको rho से divide करोगे, rho rho cancel, V square by 2G, और इसको rho G से करोगे तो H, अब इनको बोलते हैं हम लोग heads, क्या है यह head है, किसके head है, आओ देखते हैं, बेटा इसको बोलते हैं pressure head, यह pressure का head है, इसको बोलते हैं velocity head, ठीक है, pressure head, और इसको बोलते हैं velocity head, और बेटा इसको बोलते हैं potential head, अच्छा एक चीज़ बताओ, थोड़ा बहुत dimensional analysis पढ़ा होगा, कि अगर तीन टर्म जोड़ रहे हैं, तो तीनों का dimension क्या होना चाहिए, same होना चाहिए, तो बेटा h का dimension तो length का होगा, v square by 2g का भी length का होगा, p better o g का भी length का, तो dimension का यह सवाल बन सकता है, what is the dimension of velocity head, अब सोच रहे हैं velocity head क्या है, यह जितने भी head है, सबका dimension क्या होगा, dimension of length, ठीक है, तो यह बात याद रखेगा, all heads have dimensions of length, भाई, इतना तो dimension पढ़ाई होगा तुमने, कि वही terms add हो सकते हैं, जिनकी unit same हो, जिनका dimension same हो, तो बेटा, इनका और इनका dimension same, तो velocity head का dimension, length के बराबर, pressure head का dimension, length के बराबर, पड़ इसको याद रखना, different head को, देखो, यह हो सकता हो, exam में नायाद आए, तो क्या करेंगे, कुछ नहीं, Bernoulli's theorem लिखेंगे, P plus half rho V square plus rho GH is equals to constant, मान लो, सर मुरे को exam में याद ही नहीं आ रहा, कौन सा head कौन सा है, Bernoulli's theorem लिखेंगे, अब कोशिश कर यहाँ पे H रह जाए, है न, कोशिश कर यहाँ पे H रह जाए, यह तो याद रहेगा, भाई, head के नाम से, कि H रह जाना चाहिए, so P plus half rho V square plus rho GH is equals to constant, मस कोशिश कर यहाँ पे H रह जाए, किसी तरह से, बस यह कोशिश कर, तो rho G, rho G से divide करना पड़ेगा, P by rho G, pressure head, यहाँ rho cancel हो जाएगा, V square by 2G, velocity head, और H is equals to constant, तो यह भी एक तरीका है, Bernoulli's theorem स्टेट करने का, that the sum total of pressure head, velocity head, and potential head, that the sum total of pressure head, velocity head, and potential head, for an incompressible, non-viscous, irrotational, ideal fluid, remains constant, at different places, clear, वो gravitation head है, potential head बोलते हैं, बैटा, gravitational potential क्या सकते हैं, आप उसको gravitation head बोल दो, potential head बोल दो, gravitational potential head बोल दो, proof, अब इसका proof यहाँ थोड़ी ने कराएगे, चूजे हो क्या, यहाँ proof कराएगे, नीट का exam पास भी, प्रूफ देखोंगे तम इसका, proof, चूजा, Google पर साच कर ले, YouTube पर साच कर भाई, but knowledge theorem, physics वाला, class 11, you will get the proof, clear, clear, for fluid at rest, मालनो, fluid रुका हुआ है, for fluid at rest, भाई, fluid at rest है, तो velocity वाला term गायाब कर दू, P1 plus rho GH1 is equals to P2 plus rho GH2, भाई, यहाँ velocity वाला term गायाब हो जाएगा, P1 plus half rho V1 square, fluid किस पर लिया आपने, रिस्ट पर ले लिया, तो बेटा, V1 और V2, कितना हो गया, 0, तो kinetic energy पर unit volume गायाब कर दिया हमने, ठीक है, अच्छा, बड़ी interesting चीज़ है यहाँ पर, जारा देहान से देखना आप है ना, मैं P2 इदर लाता हूँ, P1 minus P2, rho G, H2 minus rho G, H1, यहाँ से rho G common हुआ, H2 minus H1, H2 minus H1, तो बेटा, यह H2, यह H1, तो यह H2 minus H1 को मैं H बोल सकता हूँ क्या, H2 minus H1 को मैं H बोल सकता हूँ, तो कितना हो जाएगा, rho G, H, P1 minus P2 rho, अरे यह तो कुछ देखा हुआ लग रहा है, यह तो कुछ देखा देखा लग रहा है, यहाँ से यहाँ pressure का difference क्या होगा, rho G, H, देखवा गया, भाई, fluid rest पे भेजते ही, आप कहाँ पहुँच गया, fluid statics पे, fluid को आपने रोक दिया, आप कहाँ पहुँच गया, fluid statics पे, और fluid statics में तो आपन यह बाद पहले ही discuss कर चुके है, जो ही result आया, बोलो clear है, fluid को आपने rest पे दिया, तो V1, V2, 0 करते ही, आप कहाँ पहुच चुके हो, fluid statics पे, तो P1 प्लस ρोजी H1, P2 प्लस ρोजी H2, इसको इदा लाया, P1 माइनस P2, रोजी H2 माइनस H1, रोजी H2 माइनस H1, H2 माइनस H1 को H ले लिया, और यह तो आपन पहल चुके हैं, fluid statics में, कि pressure जब नीचे आते हैं, तो बढ़ता है, नीचे कितना बढ़ा है, P1 देखो P2 से बढ़ा है, P1 माइनस P2, रोजी H, P1 P2 से कितना बढ़ा है, रोजी H, clear हुई बात, clear हुई, रोजी H, clear, चलिए आगे बढ़े, अरे कौन है यह मिन मुखिश दाश, बढ़ा, proof के लिए YouTube पर साच कर लो, Bernoulli's theorem, physics वाला class 11th, you will get the proof, ठीक है, this is for dropper, in horizontal pipe, in a horizontal pipe, अब बढ़ा, horizontal pipe में क्या scene है, दोनों तरफ height same है, दोनों तरफ height same होगी, horizontal pipe में यह कहानी है, कि दोनों तरफ height same हो गई है, अच्छा, अब अगर मैं लिखना चाहूं, 1.1 और 1.2 पे, Bernoulli's theorem, तो क्या लिखूँगा मैं, Bernoulli's equation में, P1 प्लस half rho V1 square, P1 प्लस half rho V1 square, प्लस rho GH, यह तो दोनों तरफ same निकनेगा, मेरे से कड़ जाएगा यह, P2 प्लस half rho V2 square, प्लस rho GH, क्योंकि H दोनों तरफ same है, horizontal में, तो rho GH, rho GH, cancel, so what you get, P1 प्लस half rho V1 square, is equals to P2 प्लस half rho V2 square, P1 प्लस half rho V1 square, is equals to P2 प्लस half rho, V2 square, साथ ही साथ बेटा, यह भी लगा सकते हैं, A1 V1 is equals to A2 V2, हो लो clear, A1 V1 is equals to A2 V2, खत्म, A1 V1 is equals to A2 V2, यह भी clear है, बढ़ा simple है यार, जब रोके, तो velocity वाले terms को हटा दो, जब parallel में दे दे, तो यार potential वाले terms को हटा दो, तो दोनों तरफ potential जी बराबरे, क्या फाइदा मिलेगा लिखके, Are you getting it? अगर बोल दे, फ्लूइड रुका है, तो दोनों तरफ से velocity वाले term हटा दो, अगर बोलता है, same horizontal level में पे है, तो इधर से height, इधर से height, same कर दो, सवाल, चलो, तो बेटा, इसका ग्राफ है, यह P versus X का ग्राफ है, प्रेशर versus X का ग्राफ है, देखो, इसको अराम से टैकल करते हैं बेटा, यह horizontal tube दिख रहा है, सभी को दिख रहा है, horizontal tube, सभी को horizontal tube दिख रहा है, तो हम क्या लिख सकते हैं, P1 plus half rho V1 square, is equals to P2 plus half rho V2 square, ठीक है, horizontal है बेटा, दोनों तरफ height क्या है, same है, ground से ऐसा नहीं की दोनों की height, different है, ground से ऐसा नहीं की दोनों की height, different है, P1 plus half rho V1 square, is equals to P2 plus half rho V2 square, ठीक है, अच्छा, अब जड़ा ध्यान से देखो बेटा, अगर हम बात करें यहां से, तो यहां area बहुत ज़्यादा है, शुरुवात में area बहुत ज़्यादा है, और बाद में area कम हो गया, शुरुवात में area ज़्यादा है, बाद में area क्या कर गया, decrease कर गया, तो बेटा, अगर area कम होगा, तो velocity बढ़ेगी, right, a1 v1 is equals to a2 v2, तो बेटा, area कम हुआ है, तो velocity बढ़ेगी, v2 greater than v1 होगा, area कम हो रहा है, अपने को पता है न, velocity क्या होती है, inversely proportional to area, यह अपनी बात हो चुकी थी थी न, a1 v1 a2 v2, तो यहां से यहां area कम हो रहा है, तो velocity बढ़ जाएगी, तो यहां पर velocity जादा हो गई, अब बेटा, velocity जादा होने से यह term बढ़ा हो गया, यानि यहां पर pressure वाला term छोटा हो जाएगा, भाई, overall balance भी तो रखना है, overall balance भी तो रखना है, बात समझो, a1 v1 is equals to a2 v2, इधर area कम हो रहा है, तो velocity जादा है, यहां पर velocity जादा है, that means, यहां पर velocity अगर मैं बोलू वी वन, तो यहां velocity क्या है, v2, यहां v1 तो यहां v2, तो बेटा, velocity यहां पर क्या हुई, बढ़ गई होगी, अब velocity अगर यहां पर जादा हो गई, तो यह वाला term बढ़ा हो गया, तो अपने आप यह term छोटा हो जाएगा, बैलन्स करना है न, यहां पर velocity कम है, तो यह term छोटा, यहां velocity यादा यह term बढ़ा, तो यह term छोटा, यानि P2 will be less than P1, P2 will be less than P1, तो शुरुवात में क्या होगा बेटा, यहां पर P1, यहां पर pressure जादा होगा, और यहां पर pressure कम हो जाएगा, velocity जादा हो गई, तो velocity वाले term बढ़ा हो गया, प्रेशर वाले term छोटा, तो शुरुवात में pressure जादा होगा, और बाद में कम हो जाएगा, यह, शुरुवात में pressure जादा है, फिर कम हो गया, clear, सब यो clear, तो यह horizontal tube के अंदर अब इस बात को आप याद भी रख सकते हो, कि horizontal tube में, horizontal tube में, जहां पे velocity ज़्यादा होती है, वहां पे pressure कम होता है, इस बात को याद रख सकते हो, horizontal tube में, horizontal tube में, यह बात याद रख सकते हैं हम लोग, कि जहां area ज़्यादा, वहाँ velocity कम और वहाँ pressure ज्यादा जहाँ area ज्यादा वहाँ velocity कम वहाँ pressure ज्यादा खतम जहाँ area ज्यादा वहाँ velocity क्या हो जाएगी जहाँ area ज्यादा तो धीमे धीमे flow करेगा velocity कम और velocity कम हो गई तो kinetic energy का term कम हुआ तो pressure energy का term बढ़ जाएगा clear x क्या है x बेटा distance है न, दे तो रखा है along the axis of the tube x ये distance है बेटा ये x है x along the distance of the tube clear clear, clear, clear क्या ये बात समझ में आ गई सभी को clear सभी को समझ में आ गई बस एक सवाल और फिर देता हूं परे क्या सभी को ये बात समझ में आ गई clear चलो एक सभाल और ये बात समझ में आई आई आपको कि जहां पर pipe पतला होता है बेटा वहाँ पर velocity बढ़ती है velocity बढ़ी तो ये kinetic energy वाला term बढ़ा तो pressure वाला term कम हो जाता है ये न, तो जहां पर pipe पतला हुआ ये बात याद रख सकते हो horizontal tube में जहां पर area कम हुआ वहाँ velocity जादा velocity जादा होते ही ये term जादा तो वहाँ पर pressure कम ये चीज़ें याद रख सकते हो एक सभाल और करें फिर ब्रेक देते हैं water is in a stream line flows along a horizontal pipe with non uniform cross section at a point in the pipe where the area of cross section is 10 cm square the velocity of water is 1 meter per second and the pressure is 2000 pascal the pressure at another point where the cross section area is 5 cm square ये है कहानी water is in a stream line along a horizontal pipe तो बिटा horizontal pipe जैसे ही बोल दिया हम से तो हम ये भूल दाएंगे कि different points की height अलग-अलग है horizontal का मतलब different points की height same है तो अपन का potential energy वाला term तो गया है ना दोनो points की हम लोग height approximately same जिसा दिखने में लग रहा है कि ये उपर नीचे हो गया approximately क्या मानी हमने दोनों की height same मानी तो अपना वो potential energy वाला term तो चला गया ठीक है अच्छा अब देखते हैं आगे क्या है at a point where the area of cross section is 10 cm square इसको first बोल दे इसको second बोल दे यहाँ पर area कितना है 10 cm square है the velocity of water is 1 meter per second यहाँ पर velocity कित्ती है 1 meter per second है and the pressure is 2000 pascal यहाँ पर pressure भी given है 2000 pascal फिर क्या बोला है the pressure at another point where the cross section area is 5 cm square यहाँ area कितना है 5 cm square यहाँ pressure हमसे मांगा है अच्छा बेटे यहाँ से यहाँ area आधा हुआ है तो velocity double हो जाएगी पहले equation of continuity लगा दो आप a1 v1 is equals to a2 v2 a1 है 10 v1 है 1 a2 है 5 v2 मुझे पता नहीं तो v2 कितना हो गया 2 meter per second भया velocity area आधा हुआ velocity double हो गई तो यहाँ की velocity मिली पहले अब बेटा आप Bernoulli's theorem लगा दो Bernoulli's theorem क्या बोलेगा horizontal line पे horizontal tube पे बेटा horizontal tube में potential energy वाले term की जर्वत नहीं है तो p1 plus half rho v1 square p2 plus half rho v2 square खतम करते हैं बेटा p1 कितना है दो हजार plus half rho density of water कौन सा liquid देगो यहाँ से water तो density of water 1000 रख लेते हैं सीधा सीधा 10 की power 3 फिर v1 का square v1 कितना है 1 1 का square 1 रह गया फिर p2 बेटा मुझे पता नहीं यही तो निकालना है half rho density of water 10 की power 3 और v2 कितना आया है 2 2 का square ठीक है तो यह हो गया 2000 यह 1000 बटे 2 तो 500 यह p2 प्लस 1000 इंटू 4 आएगा तो 2 तू जा 4 दो हजार मुलो सही है यह 4 आएगा 2 तू जा 4 2 इंटू 10 पावर 3 2000 2000 दो हजार कैंसल 500 पास्कल बोलो आया सभी का 500 पास्कल बहुत बढ़िया डी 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 लोगों ने कॉमेंट मार दिया बहुत तगड़ा भाई डी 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 अच्छा एक सवाल यह भी करोगे टैप वाले टैप अले करोगे टैप अले करोगे टैप अले सवाल करोगे करके जाए जाए यह ब्रेक लेते हैं फिर इस पे करते हूँ टैप वाले इसकी बात कराते है ब्रेक लेते हैं 10 मिनिट्स का फिर मिलते हैं झाल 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 या नीचे जाके क्या उसकी velocity बचेगी बाई जाहिर सी बात है नीचे जाके अगर एरिया कम हो गया तो velocity जादा हो जाएगी यह तो जाहिर सी बात है यहाँ पे जब नल खोलते हो तो एक मोटी धारा होती नीचे आते आते पतली धारा अच्छा यहाँ पे clicking point क्या है tap problem के अंदर बहुत important है कि बेटा अगर इन दो points को मैं consider करूँ 1 & 2 तो बेटा यहाँ पे pressure कौन सा लग रहा है atmospheric pressure क्योंकि यह open है exposed atmosphere को तो pressure कौन सा लगेगा atmospheric pressure यहाँ कौन सा pressure है atmospheric pressure और यह भी exposed है open है तो यहाँ भी क्या लगेगा atmospheric pressure तो यह बात याद रखेंगे कि tap problem में दोनो points पे कौन सा pressure है atmospheric pressure यहाँ pressure वाला term eliminate हो जाता है tap problem में क्या होता है जो pressure वाला term है वो eliminate हो जाएगा pressure वाला जो term है वो eliminate हो जाएगा क्योंकि दोनों तरफ pressure same है अच्छा चलो सबसे पहले equation of continuity लगाते है a1 v1 is equals to a2 v2 तो बेटा वहाँ area कितना है a0 a0 की value 4 v1 बेटा v1 नहीं given है v1 की value v0 a2 यहाँ पे area a कितना है बेटा 1 meter square और v2 कितना है बेटा v2 की value v लिखी है बोलो clear है so a0 v0 is equals to ऐसे लिख लेते हैं इसको जैसे लिखा है इनोंने कैसे लिखा है a0 v0 is equals to a v ठीक है तो a0 की value 4 दी है v0 की value पता नहीं a की value 1 है और v की value पता नहीं हमें निकालना क्या है velocity v then velocity v is यहां समें एक चीज पता चली v0 is v बटे 4 v0 is v बटे 4 दूसरा अपन लगाएंगे Bernoulli's theorem एक तो यह कहानी हो गई दूसरा क्या बचता है Bernoulli's theorem ले देखे दोनों तरफ pressure energy क्या पढ़ लई है same पढ़ लई next page पे कल ले दोनों तरफ pressure energy क्या है pressure दोनों तरफ same है तो अगर pressure अगर लगाते चलो यहां भी मिल गया diagram यह first point यह second point तो यहां भी कौन सा pressure है atmospheric pressure यहां भी कौन सा pressure है atmospheric pressure है तो अगर मैं Bernoulli's theorem लगाता हूँ तो मैं लिखूंगा P plus half rho v square या v0 square plus rho g बटा कितनी height उपर है h high 2 पर rho g h is equals to pressure कितना है बेटा atmospheric pressure अगर दूसरे point पर आए बेटा 1 और 2 पर लगा रहे है यहां भी atmospheric pressure है P atmospheric यहां पर भी है ठीक है plus half rho v square half rho v square plus बेटा इसकी height कितनी है इसकी height तो 0 हो जाएगी क्योंकि अपनने कहीं न कहीं यहीं पर तो क्या मान दिया है यहीं पर अपनने क्या मान दिया है reference line यहीं मानी है तब ही तो इसका हम लुक potential energy पर unit volume कितना कह रहे है rho g h यहीं कैसे हो सकता है किसको no audio आ रहा है audio आ तो रहा है क्या audio नहीं आ रहा है यह बच्चा क्यों बोल रहा है audio नहीं आ रहा है कबसे हो ने अच्छा funded ओके यह सही में हो रहा है ऐसा seriously यह कर रहे हैं लो वो तो बोल ले थे cyber complaint कराने की बता नहीं क्या क्या मैं तो नहीं बोलूँगा यह सब क्यों फेक हूँ cyber complaint करा दूँगा चार मेंने होगा एक उस तो रिपोड बताओ कब बताओगे cyber complaint करूँगा एक एक को निकालूँगा मेरे lodge भी कर दिये प्रोसीडिंग्स तो बता दो कहां तक पहुची cyber complaint एवी एवी टर्म यूज करते यह cyber crime हमने complaint की है यह अपना ही बंदा निकलाया होगा crime के अंदर या तो फिर की थी complaint चोटे चोटे बच्चों को गुम रहा है cyber crime complaint कहा है रिपोट कहा है थीन-चार महीं नहीं होगा है कुछ तो दिखाओ हम तो यहां कड़े है पुलिस भी नहीं पूछने है हमसे ने हम नहीं बोल ला है cyber crime कहा हूं सब नहीं जाएंगे इन सब बात cyber crime के पाद जाएंगे हम मारेंगे मेरे को पढ़ा से बागया से पढ़ा सब्सक्क्राइबने कैल आएज जाके यह मटरल सब्सक्राइब लाएज चुनि-चुनि अब बैवर क्राईब है और इसकी स्もうब्लेइन हो गयी और मैरे Works कम प्र दीया का मैंखे मुझे है मुझे दो मेरे को अधकड़ी पनाओ, बच्चों को पनाओ, जो भी इलजाम था ले तो आओ, है कहा रिपोर्ट, रिपोर्ट तो मैं खा गया, इतनी कॉमेडी हुई थी भाईया, पी एटियम, पी एटियम, कैंसल, आप रो भी नॉट स्क्वेर, चलो आगे बढ़ते हैं, रो रो भी कैं कमप्लेइन कहा है, सबने बोलाता उस टाइल, एक नहीं, सब आगे बोलेते, कि हम साइबर क्राइम है, इसकी कमप्लेइन करें, और कर दिये, सब यही कह रहे थे, हमने कमप्लेइन कर दिये, तो कोई तो मतलब उसमें उठाया गया होगा ना, और बोला तो हम ही को था, तो कुछ कहीं, कोई वीडियो, कुछ, अचा नहीं की थी कमप्लेइन, भेक दिया था, आचा अचा वो भी ठीक है, साइबर क्राइम कमप्लेइन, ने देखो, साइबर क्राइम तो था, अंडाउडली, पर, पता नहीं साइबर सलीज को एक्सेप्ट करेंगी कि नहीं, चोटे- I don't know, I don't know, क्या action लेना चाहिए था, I don't know, शाइद लेना चाहिए, I really don't know, V0 square, बटा, LCM 2 हो गया, plus 2GH is equals to V square, so here V square is equals to V0 square plus 2GH, पता नहीं कहां से याद आगया, मुझका, अचा वो नो ओडियो से, V0 square plus 2GH is equals to V square, ठीक है, तो अपन खेल खतम करते हैं, खतम हो गया बेटा, V0 की value क्या थी, V by 4, अपन को V तो चाहिए, so V square, V बटे 4 का is square, plus 2GH, अपने को क्या चाहिए, अपने को V की value चाहिए, अपने ये equation, कुछ नहीं यार, simple equation, खतम, V0 square by 2GH plus V square by 2, बेटा, LCM ले लिया 2, तो 2GH हो गया, और 2, 2 cancel हो जाएगा, देखो LCM 2 लेंगे, तो ये 2GH हो जाएगा, 2, 2 cancel हो जाएगा, फिर हमने V0 की जगे क्या put कर दिया, V0 की जगे V by 4 कर दिया, क्योंकि V की value चाहिए थी, so V by 4 put कर दिया, तो V square is equals to, V square by 16, plus 2GH, तो बेटा, इसको इस तरफ ले आएँगे, मेरी बहुत अच्छी दोस्ती है, मैं तो बहुत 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 लाँ, कहा है, लाँ दो, तो LCM हो गया 16, 16-1, LCM हो गया 16, 16-1, 15 बटे 16 V square, is equals to 2GH, तो बेटा, यहांसे V की value कित्ती हो जाएगी, अरे यार, Mentos method इत्ती हो जाएगी, रुको जारा, रुको जारा, सबर करो, V square is equals to 16 बटे 15, into 2, into G की value 10, और H की value भी गिवन है, I think, 2 meter, है न, so 2 into G की value 10, H की value 2 meter, so इसको solve करते मैं, 5, 3s are 15, 5, 2s are 10, तो यह हो गया, V square is equals to, 2, 2s are 4, 4, 2s are, अरे यह तो कुछ रिगा, square भी नहीं बन रहा है, यह कैसे होगा, 128 by 3, 3, 4s are 12, 3, 4s are 12, 3, 2s are 6, 20, 42.6 V square, यानि V की value कुछ 6 से 7 के बीच में, है न, V square 42.6, तो V की value कुछ 6 से 7 के बीच में, अरे नहीं, किसी academy, ऐसे थोड़ी ना बोल दाते है, यह गलत बात है, अरे वैं तो बच फ्रेंडली में बोल ला हूँ, तो हूमरस में बोल ला है, complain, और report, V square is equals to 128 by 3, मैंने कोई complain नहीं की थी, V 4s are 12, 3, 2s are 6, 20, 42.6, तो बेटा, गर V square 42.6 है, 42.6 है, तो V की value क्या होगी, 6 से 7 के बीच में होगी, 6.5 सहीं लग रहा है मुझको, 42.6 तो 6.5 से 7 है, ठीक है, अब बेटा, इसका shortcut क्या होता है, Mentos method क्या है, tap problem, पता नहीं, आपने की भी हैं कि नहीं की है, tap problem मुझे पता ही नहीं, क्या पता आप मान के बैठे हो, tap problem तो कभी दिखनी नहीं है यह paper में, तो tap problem का बेटा, shortcut क्या होता है, यह Mentos method क्या tap problem का बड़ा असान है, मजा आ जाएगा तुमको, tap problem में दो formula लगाओ, सवाल खतम, पहला equation of continuity, A0, V0 is equals to A into V, दूसरा बेटा एकदम simple kinematics, कितनी हाइट नीचे आए, H हाइट नीचे आए, initial velocity V0, final velocity V, V square is equals to U square plus 2AS लगाना है, simple, final velocity V square, initial velocity V0 square, acceleration हो गया G, displacement हो गया H, खतम खतम, खतम, कहां यार, बर्नॉलीज लगाएंगे, pressure से, मैं ये, वो, एकदर, खतम, area into velocity, area into velocity बरावर कर दिया, उसके बाद, बेटा, H हाइट जब नीचे गिरोगे, तो क्या velocity होगी, V square is equals to V0 square plus 2GH, खतम, करे, करे, एक सवाल करें, इस पे, एक सवाल करें, एक सवाल करें, एक, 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 बस एक, एक, एक सवाल, इस पे आजओ, एक सवाल, इस बाद जल्दी से उड़ाना पर, अब बनॉलीज ते और हम कुछ नहीं लगाएंगे, A1, V1, A2, V2, और यहां के velocity, V square plus 2GH, खतम बया, आओ, सवाल, water from a tap emerges vertically downwards, with an initial speed of 1.0 meter per second, अच्छा, the cross sectional area of the tap is 10 to the power minus 4 meter square, assume that the pressure is constant throughout the stream of the water and that the flow is steady, पूरे टाइम प्रेशर क्या है, same, क्योंकि atmospheric pressure उनको खुद बता है, तब ही तो लिख रहे हैं, पूरे टाइम प्रेशर अट्मोस्फेरिक, अट्मोस्फेरिक, अट्मोस्फेरिक लग रहा है, तो खुद ही बोल ले, assume करो कि constant है, अच्छा, the cross section area of the stream 0.5, 15 meter below the tap, सवाल क्या है, सवाल पूछ रहा है कि, the cross section area of the stream 0.15 meter below the tap, सवाल इस बार क्या पूछ रहा है बेटा, इस बार क्या मांग रहा है आप से, cross sectional area, cross sectional area of stream 0.15 meter below the tap, cross sectional area of stream 0.15 meter below the tap, यहाँ पे area कितना है, h कितना है, 0.15 meter below the tap, क्या बोल रहा है, h कितना, 0.15 meter, यहाँ पूछ रहा है, area कितना होगा, velocity भी मुझको नहीं पता खेर, और यहाँ का area a0, velocity v0 वो भी नहीं पता, हाँ, क्या पता है, पता है, with an initial speed of, हाँ, water from a tap, emerges vertically downward, with an initial speed of 1 meter per second, तो बेटा, अपने को, v0 की value पता है, 1 meter per second, है ना, water from a tap, emerges vertically with an initial, the cross sectional area of the tap is 10 to the power minus 4, a0 कितना है, फिर क्या है, assume that question, the cross sectional area of the stream 0.15 meter below the tap, तो 0.15 meter below area पूछ रहा है, तो बेटा, दो ही equation लगानी यहाँ, a0, v0 is equals to a into v, यह कितना है, 10 की power minus 4 into 1, area भी नहीं पता, velocity भी नहीं पता, velocity निकाली जा सकती है, second formula, बेटा, नीचे आके velocity, v2 is equals to v0 square plus 2gh, simple, v2 is equals to u square plus 2gh, खताम, v2, v0 square, 1 का square, plus 2 into 10 into h is 0.15, तो point हटाया, नीचे 100 आगया, 0 से 0 cancel हो गया, तो 2 into 15 बटे 10, 5, 3 is a 15, 5, 2 is a 10, 2, 2 cancel, 3 और 1, 4, तो बेटा, v की value हो गई 2, यहाँ पे 2 chip कादे खेल, खताम, अजया, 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 अज बोलो आया आया यार किसी कान सर्ण नहीं अब क्या हो गया बही दो स्टेप में बताया मैंने अब तुम यहाँ पर नौलिश्ट ट्रॉम लग आ रहा हो सब कर रहे हो मैं बहुत बताया कि यहां के विलॉस्टी कितनी ही होती है V square plus 2GH, तो यहां की velocity निकाल नहीं मैंने, V square में, पहले 1 का square, 2 into 10 into H, 0.15, 0, 0 cancel, 2 into 15, यहां 10, 5 to the 10, 2 भी cancel, 4, तो V कितना हुआ, 2, फिर मैंने का A not V not is equals to A into V, तो A not रख दिया 10 की power minus 4, V not रख दिया 1, A पता नहीं, V पता चल चुका है, खतम, बोलो आ गया, बहुत बढ़िया, तो अब इसका यह कहानी याद रखेंगे, tap problem के लिए, चलो, tap problem के लिए दो points याद रखेंगे, A not V not, और दूसरा V square is equals to V not square plus 2GH, next, air streams horizontally past an airplane, अब देखो यह Bernoulli's का application है, कि arrow plane कैसे उड़ता है, this is the application of Bernoulli, सवाल के थू, air streams horizontally past an airplane, the speed over the top surface is 60 meter per second, देखो यह एक wing है, ठीक है, यह माल लोग एक wing है, air streams over the top surface, the speed over the top surface 60 meter per second, तो इसके उपर से वेटा कितनी speed है, 60 meter per second, है ना, and that under the bottom surface is, नीचे से क्या speed है वेटा, 45 meter per second, यह ना, just wing के just नीचे क्या speed है, 45 meter per second, अब भया एक बात बताओ, तो aeroplane इतना उपर उड़ता है, इतना उपर उड़ता है, कि उसके wing के lower surface की height, और upper surface की height में क्या ही difference होगा, है, यानि इन दोनो, जोनो surface जो है, upper surface और lower surface, इनकी height तो same ही मानोगे न, यार, aeroplane बहुत उपर उड़ता है, तुम बोलो नहीं, दोनो surface को height में, अर, क्या difference आएगा, है, क्या ही difference है, इतना उपर उड़ता है, तो बेटा, इनके दोनो surface की बीच में, height का कोई difference नहीं है, यानि आप इसको horizontal tube की कहानी समझ सकते हो, कि H दोनो जगे same रखेंगे, बाई, aeroplane तो बहुत उपर है, तो इसके lower surface की height, aeroplane के, और upper surface की height करीब-करीब same होगी, तो अपन दोनों तरफ height को तो same मानेंगे, तो यहाँ height का factor तो आएगा नहीं, अपन यह बोलेंगे, H1 is equals to H2, approximately equal कर लो, क्योंकि बाई, aeroplane इतना उपर है, lower surface की height होगी, वही करीब-करीब upper surface की height होगी, अब pressure की बात करते हैं बेटा, यहाँ पर velocity ज़्यादा है, तो kinetic energy वाला term ज़्यादा हो जाएगा, kinetic energy per unit volume यानि यहाँ का pressure क्या हो जाएगा कम हो जाएगा यहाँ की velocity कम है तो kinetic energy वाला term कम हो जाएगा तो यहाँ का pressure जादा उपर से pressure कम, नीचे से pressure जादा plane उड़ जाएगा तो यह Bernoulli's theorem लगता है plane के उड़ने पे, अब सवाल पे आते है the density of air the density of air is 1.29 kg per meter cube then the difference in pressure is हमसे क्या मांगा है difference in pressure मांगा है दोनों surface के बीच में difference in pressure मांगा है तो यहाँ का pressure हम P1 बोल देते हैं यहाँ का pressure हम P2 बोल देते हैं difference in pressure मेरे से मांगा है चलो, तो अपन क्या लगाएंगे बेटा अरे, यहाँ तो जगाई नहीं है आरर, राम राम, राम, राम तो जगाई नहीं दे रहा है चलो, थोड़ा कम जगा में कनने कोसिस करते हैं ठीक, यहाँ pressure कुछ कम होगा और यहाँ pressure ज़ादा यहाँ velocity ज़ादा है, pressure कम velocity कम है, pressure ज़ादा तो बेटा, हम लोग दूसरी चीज क्या बोलेंगे कि H1 is nearly equal to H2 तो बेटा, P1 plus half rho V1 square is equals to P2 plus half rho V2 square अच्छा, अपने को P1 minus P2 चाहिए P1 कम है, P2 minus P1 P1 plus एक मिनट, दोनों में से बड़ा कौन है बेटा दोनों में से बड़ा कौन हो रहा है, बड़ा कौन हो रहा है बड़ा कौन हो रहा है, P2 बड़ा हो रहा है तो इसको इधर ले जाते हैं so half rho V1 square minus V2 square इसको इस तरफ ले आए half rho common v1 square minus v2 square is equals to p2 minus p1 बोलो सही है इसको इधाल ले आए half rho common v1 square minus p2 square half rho कितना है 1.293 इसको करीब 1.3 लिख लेते हैं 1.293 1.3 v1 square minus v2 square 60 का square minus 45 का square तो बेटा a square minus b square a plus b a minus b is equals to p2 minus p1 लिख सकते हैं इटा 60 square minus 15 का square तो अपन बोल सकते हैं a plus b into a minus b a square minus b square को तो 60 plus 45 105 60 minus 45 15 ठीक है अच्छा तो यहां से अपन क्या करें point हटा है यहां पे 10 लगाया किस से कटेगा 5 से कटेगा 5 3s are 15 5 2s are 10 तो यह हो गया 13 5s are 13 5s are 65 6 13 1s are 13 into 3 बटे 2 2s are 4 3 5s are 15 3 6s are 18 1 19 3 3s are 9 1 10 3 3 or 4 बटे 4 4 1s are 4 0 4 2s are 8 15 4 3s are 12 30 1 0 2 3.7 1 0 2 3 1 0 1 8 closest सभी को दिखे रहा है closest option A आ गया सभी का सभी का आ गया closest option A closest option A सभी का आया clear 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 सभी का आया closest option A चल लो next next air stream आप चलो जगा दे air stream flows horizontal past an aeroplane wing of surface area 4 meter square the speed of air over the top surface is 60 meter per second and under the bottom surface is 40 meter per second the force of lift on the wing क्या मांगा है इस बार इस बार force of lift मांगा है बेटा कि किस force से उपर उठेगा force of lift on wing तो बेटा एरो प्लेन क्यों उड़ता है क्योंकि wing के उपर speed क्या होती है जादा तो pressure कम नीचे speed कम तो pressure जादा तो उड़ जाता है air stream flows horizontal past an aeroplane wing of surface area 4 meter square तो wing का surface area मुझे दे रखा है इसका area कितना है 4 meter square और क्या बताया है the speed of air over the top surface is 60 meter per second तो उपर से किती speed है उपर से 60 meter per second और क्या बूला है and under the bottom surface is 40 meter per second नीचे से क्या speed है बेटा नीचे से है 40 meter per second अच्छा अब दोनों ही surface की height हम करीब करीब क्या मानेंगे सेम क्योंकि आरो प्लेन का concept समझ गया है ना आसमान में बहुत उपर है तो height करीब करीब सेम हो गई बेटा यहाँ pressure P1 मान लिया यहाँ pressure P2 मान लिया तो बेटा आपन क्या बोलेंगे P1 plus half rho V1 square is equals to P2 plus half rho V2 square है ना बेटा P2 ज़्यादा होगा क्योंकि यह velocity कम है तो P2 minus P1 है कि ने P2 ज़्यादा होगा यहाँ velocity कम है तो pressure ज़्यादा बनेगा तो यहाँ velocity कम है kinetic energy per unit volume कम है तो pressure energy ज़्यादा होगा क्योंकि energy तो क्या रहनी है बराबर रहनी है but knowledge theorem क्या है conservation of energy तो यहाँ velocity कम है kinetic energy कम हुई तो pressure energy बढ़ जाएगी P2 minus P1 इसको इधर ले आते half rho V1 square minus V2 square so P2 minus P1 is equals to half rho density of air density of air यह खुद कह रहे है कि 1 kg per meter cube assume कर लो अब जित्ती बोलना है भाई उतनी ही लेनी पड़ेगी बले हमको याद है density of air 1.29 होती है पर यह हमसे कह रहे है density of air क्या ले लो 1 kg per meter cube so density of air 1 V1 square minus V2 square A square minus B square A plus B समझ रहो V1 square minus A plus B 60 और 40 100 A minus B 60 minus 40 20 हो गया 2 1s are 2 2 10s are 20 10 into 100 कितना हो गया 1000 क्या Newton per meter square तो बेटा यह तो difference in pressure आया मांगा इस बार difference in pressure नहीं इस बार क्या मांगा है force of lift मांगा है यह तो P2 minus P1 है मांगा क्या है बेटा हमसे the force of lift अब बेटा force of lift क्या होगी खुदी से बताओ खुदी से बताओ बेटा यहां से force लगेगी F1 और यहां उपर से force लगेगी F2 perpendicular तभी तो pressure बनता है F perpendicular बटे A से यहां से force लगी F2 और यहां से force लगी F1 तो बेटा F net कितना होगा F net will be F1 minus F2 भाई अपवड की तरह भी force लगती तभी तोड़ता है तो बेटा F1 कितना होगा यहां pressure P1 है P1 into A F2 कितना होगा यहां pressure P2 है P2 into A भाई force क्या होती है pressure into area तो यहां से force हो गई P1 A वहां से P2 A तो बेटा यहां से A common हो गया P1 minus P2 I think 1,2 मैंने differ कर दिया 1,2 मैंने उल्टा कर दिया जो वहां लिया है उसी का similar रखते है उपर मैंने 1 लिया है P1 F1 और यह P2 F2 तो F net हो जाएगा बेटा F2 minus F1 F2 हो जाएगा P2 A minus P1 A F1 है ना यहां से A common P2 minus P1 तो बेटा P2 minus P1 आ गया है 1,000 और area कितना given है अपने को? 4 meter square तो 1,000 into 4 4,000 newton इस force से यह उपर उठेगा 4,000 newton सभी का आ गया बहुत बढ़िया 4,000 newton बहुत बढ़िया बेटा next देखो 2015 का सवाल चलो मैं देखता हूं तुम लोग खुद से कर पाओगे कि नहीं आप इतना पढ़ाने के बाद let's see if you can do it yourself मैंने पढ़ा तो दिया है पूरा चलो देखते हैं a wind with speed 40 meter per second blows parallel to the roof of a house the area of the roof is 200 meter square assuming that pressure inside the house is atmospheric pressure the force exerted by the wind on the roof and the direction of the force will be पैटा आपने देखा हुआ कई बार जब बहुत ते जान्दी चलती है तो लोगों की च्छत उड़ जाती है जब बहुत ते जान्दी चलती है तो लोगों की च्छते उड़ जाती है अभी बीते दिनों आधी चली थी तो हम लोगों की ऑफिस में भी ऐसा हुआ था कि एक डिपार्टमेंट की पूरी च्छत उड़ गई थी तो क्या होता है जब बहुत जान्दी चलती तो च्छत उड़ जाती है और यह किसका एप्लिकेशन है बर्नॉलीस का कैसे होता है वो देखते है तो पहले आपन हाउस बना लेते हैं यह रहा मेरा हाउस यह रहा मेरा हाउस तो अब वापस आते हैं तो यह रूफ है बेटा ठीक है इसके पैरलल में विंड फ्लो कर रही है किस स्पीड से 40 मिटर पर सेकेंड यह यह रहा हम यह रहा है आपस बसनी बातों पर ध्यान दे Assuming that the pressure inside the house is atmospheric pressure घर के अंदर क्या pressure है? Inside the house is atmospheric pressure यहाँ पे 1 ATM का pressure है Pressure inside the house is atmospheric pressure क्या मांगा है? The force exerted by the wind on the roof and the direction of the force will be The force exerted by the wind on the roof and the data जितना data दिया था वो data लिखा कुछ नहीं किया A wind with speed 40 meter per second blows parallel to the roof of house बना लिया The area of the roof is 200 meter square बना लिया Assuming that pressure inside the house is atmospheric pressure लिख लिया अब the force exerted by the wind तो पेटा, force के लिए तो आपको दोनों तरफ pressure चाहिए होगा तभी force पता चलेगी यह पूछ रहा है force किती लग रही तो भाई या force के लिए तो दोनों तरफ का pressure मिले पहले Force के लिए तो दोनों तरफ का pressure चाहिए होगा मेरे को इधर से force लगेगी P not into A इधर से force लगेगी जो भी pressure आएगा pressure into A तो अपने को तो total force चाहिए होगी ना भाई साब तो मेरे को पता नहीं कि यहाँ क्या pressure होगा let pressure here be P1 अचा यहाँ क्या velocity होगी wind की यहाँ velocity 0 होगी wind की यह तो clear है यह तो clear है भाई मेरे को क्या चाहिए मेरे को चाहिए force exerted by the wind on the roof तो क्या force लगाएगी wind तो नीचे से P not A उपर से P A यही तो force लगेगी अब बाहर का pressure ही नहीं पता तो मैंने का P1 मान लेते हैं और अंदर की velocity नहीं पता तो उसको V1 मत मानो 0 मानो भाई घर के अंदर थोड़ी ना अंधी चलेगी अपन यहां बैटे उपर से हवा चल रही यहां अंधी है इसा थोड़ी ना होगा च्छत बंद है तो यहां velocity 0 हो गई इसको 0.1 मान के इसको 0.2 मान के बरलॉनी स्थियोरम लगा दो P1 प्लस half rho V1 square is equals to P0 प्लस half rho और विलाश्टी कितनी है 0 का square बेटा हाइट तो दोनों की सेम होगी अब घर की चट के नीचे वाला सर्फेस उपर अला सर्फेस तो बराबर ही हाइट पे है अब यहां से मैं यह सर्फेस और उसके उपर अले सर्फेस पर जारा डिफरेंस तो नहीं मानूँगा तो मैं तो यह मानूँगा ही कि भाया H1 is nearly equal to H2 यह अपना second surface है उपर अपना first surface है just उपर नीचे की बात है surface इसकी यह यह first यह second तो घर के just छट के उपर वाला surface छट के नीचे लाई तो यह आप टच कर रहे है यार है न तो H1, H2 के बराबर P1 plus half rho V1 square is equals to P0 plus half rho 0 का square P1 मुझे पता नहीं है प्लस half rho दे रखा होगा मुझे लगता है rho density of air 1.2 kg per meter cube 1.2 kg per meter cube और बेटा V1 कितना given है 40, तो 40 का square is equals to P0 अच्छा ठीक है यहां से point हटाया, 0 हटाया 2 1s are 2, 2 2s are 4 2 4s are 8 80 2 4s are 8 80 12 8s are 96 9 60 is equals to P0 तो बेटा यहां से कौन बढ़ा है P0 बढ़ा है, साफ साफ समझ में आ रहा है P0 बढ़ा है P1 से P0 बढ़ा है P1 से तो बेटा Net Force क्या हो जाएगी Net Force हो जाएगी P0 A-P P0 बढ़ा है P1 से यहां P1 ले लिया P0 बढ़ा है P1 से तो Net Force क्या हो जाएगी P0 A-P1 A P0 बढ़ा है P1 से दिख रहा है अपने को P0 P1 Plus 960 तो बेटा यहां से A common P0 minus P1 बेटा P0 minus P1 कितना हो जाएगा 960 एरिया कितना है धाइसो इंटू 960 बेटा 25 से मिल्टिप्लाइ करते हो 25 सिख्जा 25 सिख्जा 25 सिख्जा 150 और 15 गया हासिल 25 नाइन जा 25 तेन जा 250 25 नाइन जा 225 और 15 240 यह हुआ और 00 सही है तो यह कितना हो गया 2.4 इंटू 10 to the power 4 न्यूटन डियरेक्शन किदर बेटा अपवर्ड तो छट उड़ जाएगी 2.4 इंटू 10 की पावर 4 न्यूटन डियरेक्शन किदर अपवर्ड और छट उड़ जाएगी क्लियर है क्लियर क्लियर हुई समझ में आया है मदा आया समझ में आ रहा है H1, H2 क्यों बराबर लिरे सब समझ में आ रहा है बनौली से सवाल लगाना दूरूरी है थोड़ी नहीं यार बनौली थियरम पढ़गा चलेगा दिमागी नहीं चलेगा एकजाम में सवाल प्राक्टिस किये भी ना जाओगे क्लियर हुई बात अब घर के अंदर विलॉस्टी क्या रहेगी एक जीरो ख्ली थिटो ग्यार टेन तू दी पढ़वर फाइवर आ रहा है कहा गलती हो गई ट्वटी फाइब छिखजा वन फिफ्टी फिफ्टी ट्वन लन टू टू फॉफटी हां एक जीरो और होगा 25, 6, 150, 15, 25, 9, 240, हाँ, एक जिरो और होगा, येस, तो 10 दो दी पावर, 5, ख्लियर है, चलो, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, हम लोग आगेगे, वेंचूरी मीटर, बेटा, बेंचूरी मीटर, बनॉलीय्स थिरों का एक अप्लिकेशन है, एक ऐसी डिवाइड है, जिससे हम रेट औफ फ्लो, मेजर करते हैं, क्या है, The Venturi Meter is a device to measure the flow speed of incompressible fluid क्या निकालते हैं बेटा हम लोग Rate of flow निकालते हैं basically The Venturi Meter is a device to measure the flow speed वैसे Rate of flow बतनालते हैं Measure the flow speed of incompressible fluid देखो ऐसे दिखता है Venturi Meter क्या करते हैं यहाँ पे एक point लेते हैं एक point यहाँ पे लेते हैं एक जगे area जादा है एक जगे area कम है अपन दो point लेंगे 1 and 2 हमेशा की तरह यह point 1 रहा और यह point 2 रहा 1 का area जादा है A1 सभी को दिख रहा है 2 का area कम है A2 तो बेटा जाहिर सी बात है यहाँ area कम किया है तो velocity जादा हो जाएगी यहाँ area कम किया है तो velocity जादा हो गई तो यहाँ पर velocity V2 है यहाँ pressure P1 है और यहाँ pressure P2 है दोनों same horizontal level पे हैं कहाँ पे हैं? अच्छा, अगर same horizontal level पे है बेटा अच्छा, यह page उड़ गया मेरा, एक मिनिट एक सेकेंड मेरा page उड़ गया आ गया कई बार उड़ जाता है विद पेज अगर same horizontal level पे हैं बेटा क्या बोल रहे हैं? अगर हम लोग कहा है, same horizontal level पे है तो देखो, यहाँ पे area कम हुआ, velocity जादा हुई तो pressure कम हो जाएगा, राइट? अगर same horizontal level पे हैं, तो यहाँ पे देखो V2 क्या है, velocity क्या होगी? area कम हुआ अगर same horizontal level पे हैं, तो यहाँ पे आप देखो A2, area कम हुआ, है ना? और यहाँ पे V2, velocity जादा हुई और pressure क्या हो जाएगा, बेटा? P2 कम हो जाएगा, है ना? तो अगर मैं equation बनाओ, यहाँ की और यहाँ की, तो दो equation बनेगी पहली, equation of continuity A1 V1 is equals to A2 V2 दूसरी बेटा, बन्नौलीस थियोरम P1 plus half rho V1 square is equals to P2 plus half rho V2 square सही है? Venture meter का काम क्या होता है? To measure the rate of flow, कैसे measure करते हैं? धीमे धीमे पता चलता जाएगा अभी कहानी को आगे बढ़ने दो, simple H1, H2 बराबर है, यह क्या लगा है? देखा जाएगा भी उसको बाद में देखते हूं क्या चीज़ है, वो pressure measure करने के लिए यह pressure measure करने के लिए, यह height नहीं है, ठीक है? अब इसको height से relate मत करना इसको height से relate यह pressure measure करने के लिए तो यहाँ पर बेटा velocity जादा है, तो pressure क्या हो गया? कम, अच्छा चलो, एक तो यह equation बनी, दूसरी equation क्या बनेगी? P1 प्लस half rho V1 square is equals 2, वहाँ पर क्या लिखेंगे? P2 प्लस half rho V2 square, वहाँ पर क्या लिखेंगे? इन दोनों में से कौन सा pressure जादा होगा? P2 तो कम हो गया है, A2 की value कम है, velocity जादा है, तो pressure कम है यानि P1 minus P2 is equals to half rho V2 square minus V1 square P1 minus P2 is equals to half rho V2 square minus V1 square अच्छा ज़रा ध्यान से देखो अगर यहाँ pressure P1 है, और यहाँ pressure P2 है ध्यान से देखना? ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनो एकदम अगर यहाँ pressure P1 है, और यहाँ pressure P2 है यहाँ तो atmospheric pressure है, P0, यहाँ भी atmospheric है, P0 इसकी height कितनी है? मान लेते हैं, ह1 और यह height मान लेते हैं, ह2 अगर मैं इसके हिसाप से देखूँ तो P1 कितना होगा? P0 प्लस ρो GH1, right? P1 क्या होगा? P0 प्लस ρो GH1 और P2 कितना होगा? P2 will be P0 प्लस ρो GH2 जाइर सी बात है, यहाँ पे देखो, height कम rise हुई, क्योंकि यहाँ प्रेशर होगा है, इसा मालूम बैरो मीटर लगा है, तो यहाँ पे इतना उपर नहीं उठा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रेशर क्या है? कम है, ठीक है? एसा मालूम बैरो मीटर है, तो यहाँ पे देखो, इतना उपर नहीं उठा, क्योंकि यहाँ पे प्रेशर कम है, तो इतना उपर नहीं उठा, यहाँ बहुत उपर उठ गे हैं, प्रेशर जादा है, यहाँ एरिया जादा है, तो velocity कम है, तो kinetic energy कम पढ़ड़ी तो pressure energy जादा ह P2 is P0 plus rho G H2 अगर मैं यहाँ से P2 minus P1 निकालू इस जगे सोरे P1 minus P2 अगर मैं यहाँ से P1 minus P2 करू इसमें से इसको minus करू rho 0, rho 0, P0, P0 cancel rho G H1 minus H2 बेटा H1 minus H2 कितना हो जाएगा बताएं H1 minus H2 कितना हो जाएगा P1 होगा P0 plus rho G H1 P2 होगा P0 plus rho G H2 फिर मैंने का P1 minus P2 मैं निकालू तो इसमें से यह cancel rho G H1 minus H2 बेटा H1 minus H2 H के बराबर आजाएगा rho G H तो अपन यह चीज यहाँ पर लिख सकते हैं P1 minus P2 is equals to rho G H clear? अब हम इन दोनों को equate कर सकते हैं बेटा दोनों सेम चीजे हैं P1 minus P2 और यह भी P1 minus P2 यानि half rho V2 square minus V1 square is equals to rho G H बेटा rho rho cancel हो जाएगा V2 square minus V1 square is equals to 2 G H V2 square is equals to V1 square plus 2 G H यह तीसरी important बात हुई यह दूसरी थी और यह तीसरी important बात हो गई बात को समझते हैं बात को समझते हैं बात को समझते हैं अपने पास जब वेंचुरी मीटर की कहानी आएगी अपने पास जब वेंचुरी मीटर की कहानी आएगी देखो V2 square V2 यहां की velocity is equals to V1 square plus 2 G H अपने पास जब वेंचुरी मीटर की कहानी आएगी ध्यान से सुने मैंने यह तो तुमको सारे concept बता दिये concept पहला क्या है equation of continuity A1 V1 A2 V2 दूसरा क्या है Bernoulli's theorem P1 plus half rho V1 square P2 plus half rho V2 square तीसरा क्या है pressure at depth यहां P1 कितना हुआ P0 plus rho GH1 P2 कितना हुआ P0 plus rho GH2 दोनों को equate किया तो कुछ यह कहानी बन गई कि V2 square is equals to V1 square plus 2GH यह वाली चीज़ याद रखनी है अपने को बающाज़ रखने को ऑ औ यह मेंगजा सभी जादते कि economists 2 बढ चीज़ सेक् Way को चाली बचली है वह क्या है अपने कितना ही अबचला है चालीशना बचल्ती है पैय है ऐने कितना हा MP5 कितना है C अॉवा CA ठीक यह वेंचुरी मीटर है अपना इनके बीच में हाइट का डिफ्रेंस एच होगा ठीक है झाल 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 jैस झाल झाल इतनी बाते याद करेंगे वेंचुरी मीटर में रखेंगे बेटा, पहले याद रखेंगे a1 v1 is equals to a2 v2, दूसरे याद रखेंगे कि यहाँ की velocity, यहाँ की velocity क्या होगी, ज्यादा area कम है, velocity ज्यादा pressure कम, v2 square is equals to v1 square plus 2gh, तीसरी बात बेटा, rate of flow q क्या होगा, a1 v1 a2 v2, या a1 a2 in the root 2gh upon a1 square minus a2 square, इसको बेटा क्या करेंगे, remember करेंगे, याद करेंगे, कई बार क्या होगा, सीधा a1 a2 दे देगा, hide दे देगा, rate of flow पूछ लिया, exam में, एक्दम हलवा सवाल, 60 से मार के आएंगे, है न, भाई, इसका काम क्या है, venture meter का काम क्या है, rate of flow ही तो measure करता है, मान लो rate of flow पे ही सवाल दे दिया सीधा, तो rate of flow कि के क्कोल होगा, a1 v1, या a2 v2, अगर a2 v2 निकाल सकते हो, तो वैसे बता दो, या हो सकता हो, a1 a2 h दिया हो, खतम, a1 a2 under root 2gh, a1 square minus a2 square, चल्या, आए, the speed of water at x, इस 30 cm per second, आए, solve करें, the speed of water at x, यहाँ पे, the speed of water at x, v1, कित्ती है, 30 cm सकते, find the speed of water at y, यहाँ speed पूची है, v2, the difference in heights of 2 columns of water is 2 cm, ठीक है, यहाँ पे 5 लिखा, इसको अटा देते हैं, the difference in heights of water of 2 columns is, 2 cm, the difference in heights of 2 columns is, 2 cm, चले भाई, तो अपने को v1 दे रखा है, at x, v दे रखा है, कितना है, 30 cm per second, अपने से v at y पूचा है, कितना होगा, अपने को height दिया है, 2 cm, तो बेटा, अपने को पता है कि, यहाँ की velocity क्या होती है, जादा होती है, पतला हो गया है, tube पतला हो गया, velocity जादा हो जाएगी, so v2 square is equals to v1 square plus 2gh लगाएंगे, है ना, so v2 square is equals to v1 square, v1 कितना है, 30 cm, तो बेटा, इसको meter में सोचो कितना होगा, 30 बटे 100, कितना हो गया, 3 बटे 10, so 3 बटे 10 का square, plus 2 into g की value 10, h की value 2 cm, तो यह भी क्या हो जाएगा, 2 बटे 10 हो जाएगा, तो बेटा, यह कितना हो गया, 3 बटे 10 का square, 3 का square 9, 10 का square 100, और यह 10, 10 तो cancel हो गया, 2 बटे 100 हो गया, तो यह कितना हो जाएगा, 2 बटे 100 होगा ना, sorry, 2 cm है ना, 2 cm, तो h हो जाएगा, 2 बटे 100, तो 1 से 0 से 0 cancel, 2 बटे 10, तो बेटा, lcm हो गया 100, lcm हो जाएगा 100, 9, 10 10 100, 4 10 40, तो 49 बटे 100, बोलो सही है, lcm हो गया 100, यह 10 10 100, तो यह भी 4 10, 49 बटे 100, तो v2 square की value आ गई, 49 बटे 100, तो बेटा, v2 कितना हो जाएगा, अंडर रूट 49 बटे 100, यानि 7 बटे 10, unit होगी meter per second, यहां किसमें दिये बेटा centimeter, इसको 100 से multiply कर लो, 7 बटे 10, into 100, centimeter per second, तो एक 0 cancel, 70 centimeter per second, क्या किसी और का आचुका है, या मैं अकिला हूँ, अरे निकाल दिया था बच्चो ने, कोई बात नहीं, बेटा लग निक्स टाइम अलग, या डूइं गूड, चलो, चलो, आगे बढ़ते हैं, नेक्स, अच्छा, क्या पूछ लिया हम से, तो बेटा, यहां का अरिया कितना दे रखा है, तो बेटा, यहां का अरिया कितना दे रखा है, पांच सेंटीमीटर स्क्वेर, और दूसरा अरिया कितना है, वन सेंटीमीटर स्क्वेर, दर रेट ओफ लो अफ वाटर थूदा ट्यूब, तो बेटा, यहां कितना है, पांच सेंटीमीटर स्क्वेर, यहां कितना है, वन सेंटीमीटर स्क्वेर, और क्या दे रखा है rate of flow of water तो बेटा rate of flow q दे रखा है 500 cm q per second है ना देखो volume of water flowing per second सही भी है 500 cm q per second अच्छा फिर क्या पूछा है find the difference in the heights of two columns मेरे को h की value चाहिए है ना सीधा formula आ सकते है q का q is equals to a1 a2 under root 2gh upon a1 square minus a2 square वहां से भी आ सकता है है ना या तो अपन दूसरा तरीका भी अपना सकते हैं देखो दोनों तरीका है पहला method पहला method है q is equals to a1 a2 under root 2gh upon a1 square minus a2 square देख यार अपने को q पता है अपने को h पता है अपने को a1 पता है अपने को h ती निकालना है देखो इस method से भी कर सकते हैं अपने को q पता है अपने को a1 पता है a2 पता है और h find करना है एक तरीका तो ये हो गया दूसरा तरीका मैं लगाने जा रहा हूँ, ध्यान से, Q is equals to A1 V1 is equals to A2 V2, Q कितना है? 500 cm3 पर सेकेंड, A1 कितना है बेटा? 5 cm2 into V1, और A2 कितना है? 1 cm2 into V2, तो बेटा यहां से V1 क्या हो जाएगा? V1 हो जाएगा, 108 cm2 पर सेकेंड, मीटर में चेंज करने, तो 100 से डिवाइड करेंगे, 1 m2 पर सेकेंड, और यहां से V2 कितना हो जाएगा? 500 cm2 पर सेकेंड, गोलो सबज में आ रहा है? इसको किस से compare किया? A1 V1 से भी A2 V2, V2 निकालना है, तो cm2 cancel हो जागा, 500 cm2 पर सेकेंड, इस को मीटर पर सेकेंड में देखें, तो 100 से डिवाइड होगा, 500 cm5 मीटर पर सेकेंड, अब बेटा हमें क्या पता है? यह speed जादा है, यह कम है, हमें पता है एक relation और, V2 square is equals to V1 square plus 2GH यह लगा देते हैं, V2 square 5 का square 25, V1 square 1 plus 2 into 10 into H, तो यह इदर जाके minus हो गया, 24 is equals to 2 into 10 into H, यहां 1s are 2, 2 12s are 24, H की value कितनी हो गई, 1.2 meters, बोली आया, बोली आया, B, clear, 1.2 meters, clear, B, 1.2 meters, B, 1.2 meters, B, सभी का आ गया, clear, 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 चलो, अब आगे हम लोग, speed of efflux या torsules लो, अगर हमारे पास, कोई, यह बड़ा बढ़ी है, torsules थियोरन तो भी बताते हैं, पहले speed of efflux समझते हैं, speed of efflux, माल लो हमारे पास कोई open vessel है, यह हमारे पास open vessel है, तो उपर से क्या लग रहा है, atmospheric pressure, क्या लग रहा है, उपर से, atmospheric pressure, औ नीचे इसके एक छोटा सा hole है, देखो लिखा हुआ है, कैसा hole होना चाहिए, very small hole, hole कैसा चाहिए हमको, very small hole चाहिए, तो यहाँ पे एक very small hole है, और यहाँ से क्या हो रहा है, पानी निकल रहा है, माल लो, पानी निकल रहा है with velocity V, तो मुझे यह velocity V निकाल ली है, अब ध्यान स देखें, मैं एक point ले लूँँगा 1, एक point ले लूँँगा 2, और इसके around में लगाऊंगा Bernoulli's theorem, 1 और 2 के around Bernoulli's theorem, देखो यह exposed है बाहर से atmospheric pressure, यह भी exposed है तो बिटा, यह देखो जहां से खुला है, जहां से opening है, तो वहाँ पे कौन सा pressure लगेगा, atmospheric, जहां से opening है, वहां कौन सा pressure लगेगा, atmospheric, है ना, यह भी तो exposed है, open है, तो यहां भी कौन सा pressure आएगा, atmospheric pressure आएगा, P atm ही आएगा, है ना, और उपर भी P atm, अब बेटा, दो point है, 1 और 2, तो 1 और 2 पे बाहर लूँगा, तो P atm, प्लस, यहां fluid के speed क्या है, 0, half rho, चलो, इस point पे fluid की speed क्या है, 0, यहां तो fluid की speed है नहीं, तो P atm, प्लस, half rho, 0 का square, प्लस, यह यहां से कितना उपर है, h height, तो अपन यहीं पे reference ले लेते हैं, ठीक है, torsilles, law, यह speed of reflex, किस speed से बाहर निकलेगा, एक tank के कहीं बीच में हमने छेद कर दिया, तो यहां से किस speed में पानी बाहर आएगा, तो हमने reference ले लिया, तो बेटा, यहां पे potential energy कितनी हो जाएगी, unit volume की, potential energy पर unit volume कितनी हो गई, rho g h, अच्छा बेटा, अब यहां पहुचे, यहां pressure क्या होगा, p atm, प्लस speed क्या होगी, half rho v square, और बेटा, potential energy क्या होगी, यहां पे, rho g h की value 0 हो गई, यहां पे जोए reference लिया, यहां पे, p atm, speed 0 होगी, rho g h होगी, यहां पे, p atm, half rho v square, h 0 हो गया, p atm, p atm cancels हुआ, यह वाला term ख़टम, rho g h बचा, p atm, p atm, cancel हो गया, यहां फे, तरम होगी, half, rho v square, rho r presents cancel होगया, v square is equal to 2 g h, यहां से v is equal to root 2 g h, अरे भाईया ये तो बड़ा simple था आरे ये तो हमें पता था कि अगर यहां से हम rest से छोड़ते हैं इस drop को तो यहां आते आते क्या speed होती? इसी को हम लोग torsilles theorem बोलते हैं क्या बोलते हैं तो torsilles theorem क्या समझाता है हमें? torsilles theorem यह समझाता है कि अगर आपके पास यह torsilles theorem यह क्या बोलता है कि यह सब calculation की जरवत नहीं भाईया अगर आपके पास कोई open tank या open vessel है और आप उसके open surface से h depth नीचे आप उसके h depth नीचे एक छोटा सा hole करते हो very small hole तो वहां से जो fluid के बाहर निकलने की speed होगी वो कुछ इस प्रकार की होगी कि ऐसा लगेगा कि fluid h distance free fall करता हुआ रहा है ऐसा नहीं लग रहा है? V is equal to 2gh की free fall करता हुआ रहा है यही है torsides law यही है कि आपको ऐसा feel होगा कि open vessel के case में बेटा open vessel में करेंगे और कहीं नहीं करेंगे open vessel के case में या open tank के case में close tank में मत करना है NCRT में बताया है close tank की कहानी अलग है करना मत इसको open vessel में यह drop है u is equals to 0 से कितना नीचे गिरे? h height तो यहाँ velocity क्या होगी? बस खत्म root 2gh अगर आपने drop किया है तो ऐसा लगता है कि यह drop falling from rest है यह drop क्या है? falling from rest है तो root 2gh अच्छा next rate of flow तो बेटा rate of flow तो हम लोग clear हो चुके हैं इस पर काफी पहले rate of flow क्या होता है? area into velocity तो इसका area a लिखा हुआ है तो वही ले लो भया जो भी area है into velocity तो rate of flow में तो कोई doubt है नहीं a into v और v कितना आ रहा है बेटा? किती height नीचे है अपन यहां से? अपन यहां से h height नीचे है तो ऐसा assume करेंगे कि यहां से fluid की drop गिरी h height नीचे so a into root 2gh कर सकते हैं चलो सवाल the level of water in a tank is 5 meter high a hole of area 1 centimeter square is made at the bottom of the tank the rate of leakage of water from the hole is बताएं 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 rate of leakage of water from the hole बताएं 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 क्या है? the level of water in a tank is 5 meter high तो बताएं टैंक में पानी कहाँ तक है? 5 meter high और कहाँ से leaking हो रही है? a hole of area 1 centimeter square is made at the bottom तो बताएं कहाँ बनायee? hole िद्दम नीचे यहाँ बनाया गया यह area कितना है? 1 centimeter square velocity से निकलेगा क्या rate of flow होगा यही सवाल है तो बेटा ऐसा देखेंगे कि drop यहां से freely गिरी कितनी height नीचे गिरी 5 so V कितना हो जाएगा root 2GH हो जाएगा under root 2 G कितना है 10 H कितना है 5 2 5s are 10 into 10 कितना बाहर आया 10 और बेटा क्या मांगा है the rate of leakage of water यानि अपने से Q मांगा है rate of leakage of water Q मांगा है बेटा Q is equals to A into V A कितना है 1 cm square यानि 1 into 10 की power minus 4 और V कितना है 10 तो बेटा कितना हो गया 10 की power minus 3 meter cube per second SI unit में किया मैंने cm square को meter square में change किया 10 की power minus 3 meter cube per second आया A A A A A बहुत बढ़ियां बच्चा बहुत बढ़ियां कई लोग अभी तक लगे हुए हैं बहुत बढ़ियां चलो next next 2019 चलो बाई 2019 का सवाल वापस energy में आते हैं A small hole of area of cross section 2 mm square is present near the bottom of a fully filled open tank देखो मैंने अभी जो बताया Torsi's theorem कहां लगता है open tank में ही लगता है of height 2 meter A small hole of area of cross section 2 mm square is present near the bottom of a fully filled open tank of height 2 meter taking G is equals to 10 meter per second square क्या मांगा है यहां पर फिर से The rate of flow of water through the open hole would be nearly तो क्या है बेटा एक open tank है नीचे इसके hole है कहां पर है A small hole of area of cross section 2 mm is present near the bottom of a fully filled तो bottom पर है और area कितना है 2 mm square और कित्ती height तक पानी है बेटा इसमें of height 2 meters 2 meter तक पानी है इसमें फिर क्या है The rate of flow of water तो परहले बेटा V निकालने V क्या होगा root 2 G H अंडर root 2 G की value 10 H की value 2 तो यह कितना हो गया 2 root 10 V आ गया अब बेटा rate of flow मांगा है हमसे rate of flow क्यों मांगा है हमसे क्यों क्या होगा A into V होगा area क्या है 2 mm square तो बेटा 1 mm is 10 की par minus 3 उसका square कर लो भी 1 mm is 10 की par minus 3 तो 10 की par minus 3 का square कर लिया और velocity कितनी है 2 root 10 है तो कितना हो गया 2 2s are 4 और यह 10 की par minus 6 into root 10 बेटा root 10 की value क्या होगी approximately क्या होगी देखो 3 का square 9 होता है 4 का square 16 होता है 3.11 समझ लो 3.1 के आसपास so 4 into 3.1 into 10 की par minus 6 4 1s are 4 4 3s are 12 into 10 की par minus 6 meter cube per second 12.4 into 10 की par minus 6 meter cube per second बोलो आया चिननाई सी clear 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 बहुत बढ़ी है next water flows into a large tank with flat bottom at the rate of 10 की par minus 4 meter cube per second water is also leaking out of a hole of area 1 centimeter square at its bottom बढ़ी है water अंदर भी आ रहा है बाहर भी जा रहा है if the height of the water in the tank remains steady then this height is अब इस सवाल का मतलब समझो क्या बोल रहा है कि एक large tank है क्या बोल रहा है एक large tank है with flat water अच्छा एक large tank है और इसमें पानी अंदर आ रहा है और अंदर आने का rate क्या है Q of entering water flows into a large tank at the rate of 10 की par minus 4 SI units water is also leaking out of a hole यहां से पानी बाहर निकल रहा है area कितना है 1 cm square water is also leaking out of the hole यही तो बोल ला है water is also leaking out of hole of area 1 cm square यहां से पानी बाहर निकल रहा है पर बोल क्या रहा है if the height of the water in the tank remains steady इस line का क्या मतलब है if the height of the water in the tank remains steady इस का क्या मतलब है बताओ जितना पानी अंदर जा रहा है उतना बाहर आ रहा है मतलब अंदर आने का rate और बाहर जाने का rate बराबर है तो height पे कोई फरक नहीं पड़ेगा जहां पे था वहीं पे है 1 cm में जितना पानी अंदर आया 1 cm में उतना ही पानी बाहर चला गया है ना, तो q enter का rate is equals to q leave होगा, तब ही तो क्या बता रहा है, height of the water in the tank remains stationary, पानी के level पर फरकी नहीं पड़ा, q enter is equals to q leave, अब बेटा q enter क्या है, 10 की पार minus 4, q leave क्या हो जाएगा बेटा, a into v, a into v, v क्या होगा, root 2gh, area कितना है, 1 cm square, तो 10 की पार minus 4 हो गया यह तो, 1 cm square, और v क्या होगा बेटा, root 2gh, है की नहीं, 10 की पार minus 4, 1 is equals to root 2g की value बेटा 10, और h की value मुझे पता नहीं, दोनों तरफ square कल लेते हैं, 1 is equals to 20h, है की नहीं, दोनों तरफ square कल लिया, h is equals to 1 by 20 meters, आंसर देखो cm पे इसको 100 से multiply कर देंगे, 1 by 20 into 108 cm, 005 cm, सी वाला देखो closest है, 5.1 cm, अभी का आया, closest 5.1, clear, next, ये नीट के एक्जाम का या, APMT के एक्जाम का नहीं है, ठीक है, इसलिए मैंने ये रमिटा दिया, चलो सवाल रहते हैं, A large open tank, देखो बार-बार में क्या बोल रहा हूँ, क्या आ रहा है आपके सामने, open tank, तो ये पूरी कहानी Torsili's theorem की कहां valid है Torsili's law, open tank में valid है, a large open tank has two holes in the wall, one is a square hole of side L at depth Y from the top, and other is a circular hole of radius R at a depth 4Y from the top, when the tank is completely filled with water, the quantities of water flowing out per second from both holes are the same, then R is equal to, चलो follow करते हैं, a large open tank, a large open tank has two holes in the wall, one is a square hole of side L at a depth Y, तो पहले क्या बोल रहे हैं, कि depth Y पे, depth Y पे, क्या है मेरे पास, एक square hole है, depth Y पे मेरे पास एक square hole है, ठीक हैं, और उसकी length कितनी है, off side L, off side L, अच्छा, फिर क्या है, when the tank, हाँ, from the top, and the other is a circular, and the other is a circular hole of radius R at depth 4Y, तो यहां से नीचे, 4Y की depth पे एक और hole है, at a depth 4Y, और यह hole कैसा है, circular, and other is a circular hole of radius R at a depth 4Y, तो यहां पे एक circular hole है, और इसका radius R है, अब क्या बोल रहा है, when the tank is completely filled with water, ठीक है, when the tank is completely filled with water, the quantities of water flowing out per second from both the holes are same, यह क्या मतलब है, the quantities of water flowing out per second from both the holes are same, मतलब rate of flow, दोनो holes का क्या है, same है, rate of flow, यहां से माल लो V1 है, यहां से माल लो V2 है था बेटा, तो rate of flow दोनों holes का क्या है, same, the quantities of water flowing out per second, कहने का मतलब Q1 is equals to Q2, बेटा, Q1 क्या होगा, इसका area into इसकी velocity, Q2 क्या होगा, इसका area into इसकी velocity, बेटा, area कितना होगा, square का, L square, यह square है न, 1 is a square, तो square का area L square, V1 क्या होगा, root 2 GY, root 2 GY, A2 क्या है बेटा, circle है, circular hole, तो हो जाएगा, पाई R square, और V2 कितना हो जाएगा, under root 2 GH कितना है, 4Y, तो पेटा, यहां से root 2 GY, root 2 GY, cancel हो जाएगा, अच्चा, तो कितना आया, L square is equals to, pi R square, और root 4 बहारा के, कितना हो गया, 2 हो गया, root 4 बहारा के 2, then R is equal to, पूछ रहा है, R किसके बराबर होगा भाई, सो R square is equals to, L square upon 2 pi, R square is equals to, L square by 2 pi, R क्या हो जाएगा बेटा, square root लगाओगे L, और इस पे root लगाओगे, root 2 pi, सही है, सही है, R is equals to, square root लगाओगे L, और इस पे root लगाओगे, 2 pi, L by root 2 pi, यह, L by root 2 pi, clear, A, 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 A,A, A, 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 JUST, range, अब बात करते हैं range, कि यह पानी निकलकर कितनी दूर गिया, range पता लगाए, कि यहाँ से पानी निकलकर कितनी दूर गिया, तो what is the range, तो ऐसे तो formula तुम याद रख सकते हो, range का formula आता है h into under root, sorry, very sorry, range का formula आता है 2 h into h minus h, 2 under root h into h minus h, आओ देखें कई से आया भाईया, यहां से यहां पहुचने में time कितना लगेगा, चलो, यह height कितनी है, water कितना height गेर रहा है, h minus h, तो यहां से पानी यूँ गिरा, दीचे, तो अगर इसका y distance हम consider करें, अगर इसका हम y direction का motion देखें, अगर हम इसका y direction का motion देखें, तो y direction में इसके पास initial velocity क्या है, 0, और displacement y direction में कितना है, h minus h है, यार इतनो simple है, तो आपन देख चुके हैं, कि अगर कोई, कोई, कोई चीज, कितना नीचे गिरी, h minus h, और कहां से, rest से, क्योंकि y direction में तो rest ही है, जो भी velocity x में, तो कितना time लगता था, t is equals to under root 2, यह तो आपन बता चुके हैं ना तुमको, कि t is equals to क्या होता है, under root 2h by g, अगर y direction का motion देखो, so initial velocity in y direction क्या है, 0, अगर मैं y का motion देखो, so initial velocity in y direction 0, तो कितने time में नीचे पहुचेगा, under root 2h by g, और यहां कितना height गिरा है, h minus h by g, यह हो गया, कितने time में नीचे पहुचा, अब आती है, बेटा, range की बात, range के लिए x direction देखना पड़ेगा, x direction में displacement क्या होता है, बेटा, velocity in two time, कोई acceleration तो है नहीं, x direction में कोई acceleration है क्या, नहीं, velocity in two time कर देंगे, तो बेटा, r is equals to velocity, velocity कितनी होगी यहां पे, यहां velocity कितनी हो जाएगी, root 2gh into time कितना है, under root 2, h minus h, बटे g, तो बेटा, यहां से root g, root g cancel, 2, 2 root से बाहर आ गया, 2, under root h into h minus h, तो यह हो गई range, clear, 2, 2 root से बाहर आ गया, 2, g, g cancel, under root h into h minus h, यह रहिखो range, 2, under root h into h minus h, clear, 2, into, under root h into h minus h, this is the range, clear है range की कहानी, सवाल, figure shows two holes in a white tank containing a liquid common, the water streams coming out of these holes strikes the ground at the same point, अच्छा, एक hole 4 cm नीचे है, एक 6 cm और दोनों एक ही जगे आके strike कर रहे हैं, the height of the liquid column in the tank is, the height of the liquid column in the tank is, मेरे को height चाहिए, क्या चाहिए, मेरे को क्या चाहिए, मेरे को height चाहिए liquid column की, यह, मेरे को यह चाहिए, the height of liquid column in tank is, बताएं बच्छों, यह वाला खुद से ट्राए करें, कि बताएं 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 एक चीज दिख रही है आपको दोनों की रेंज बराबर है अपन इस हाइट से गिरे तो भी रेंज यह अपन इस हाइट से गिरे तो भी रेंज यह देखो ना क्या हुआ दोनों की रेंज क्या हो गई बराबर आ गई H1 height से गिरने पे भी H2 height गिरने से भी है ना अपन 4 cm नीचे से गिरे तो भी range वही है और अपन 6 cm नीचे से गिरे तो भी range वही है है ना और उपर से अगर H से नीचे गिरो अगर H height से नीचे गिरते हैं देखो अगर H height से नीचे गिरते हैं तो range क्या है हमारी रहा है तो उसकी range क्या होगी h level रीचे से अगर पाई कला है 2h under root h-h तो हमने देखा भाया कि range first वाले की और range second वाले की बराबर है first वाले के लिए h की value कितनी है पहली बार h1 की value 4 दूसरी बार h की value 6 तो r1 क्या हो जाएगा बेटा 2 under root h1 into h-h1, r2 हो जाएगा 2 under root h2 into h-h2 सही है, 2, 2 cancel हो गया बेटा, square root भी हटा सकते है h1 की value डाल देते है, h1 की value हो गई 4 into h-4 2 cut गया चुका है, root हट चुका है, h2 की value हो गई 6 h-6 तो बेटा कितना हो जाएगा, 2, 2s are 4, h-4, 2, 3s are 6, h-6 सही है, so 2h-8, 3h-18, कितना हो गया बेटा, यह धर जाएगा 2h और यह धर प्लस हो जाएगा, so 2h उधर गया, 3h-2h is h और 18 जार आके प्लस हो गया, 18-8 is 10, तो 10 cm 10 cm, ठीक है, अब इसमें ना एक छोटी सी कहानी भी होती है अब इसके अंदर एक छोटी सी कहानी, एक छोटा सा, आप सोचो मतलब Mentos Method बोल लो, जो बोल लो, ठीक है, अगर ऐसा सीन आपको दिखता है कि दो different height से same range दिख रही है, कहां इसलिए मैं कहता हूँ कितना याद करोगे, प्रोसेस जानना जरूरी है, कितना याद करके जाओगे जैसे इसका बड़ा simple है, अगर ऐसा कुछ आपको दिखता है, तो इसका Mentos Method है ली टफ सवाल, ली अलक्सर, Mentos Method exists, टफ सवाल, I confused, ली अलक्सर, Mentos Method exists तो बड़ा simple तरीका है, H होता है यहाँ पे H1 प्लस H2, अगर दोनों की range सेम है if range for H1 is equals to range for H2, then complete height is H1 प्लस H2, देखो जरा 4 cm प्लस 6 cm, बड़ कितना याद करोगे, ये भी तो एक सवाल उठता है कितना याद करके जाओगे, clear है, चालो आगे बढ़ते हैं, अपने तरीके से किया, दोनों की range सेम कर दी, खटा हूँ याद, है न, चालो, maximum range पे आते हैं, कि range कब maximum होती है तो बेटा, इस कहानी में, कहां गया, कहानी नहीं बनी है, इस कहानी में, टॉर्सिलीस थियोरम के अंदर, maximum range कब होती है speed of efflux के अंदर, maximum range कब होती है speed of efflux के अंदर maximum range कब होती है बेटा, यह है maximum range कब होती है, range is maximum when, h is equals to h by 2 जब चेद एकदम बीच में करो, एकदम मिड में होल करो, उस time range maximum होगी कितनी हो जाएगी range बेटा, 2 under root h into h minus h so 2 under root h by 2 into h minus h by 2 तो बेटा ही कितना हो गया, 2 under root h by 2 into h by 2 तो बाहर h by 2 आ जाएगा, 2 से cancel हो जाएगा कितनी आ गई, h तो बेटा, maximum range की क्या कहानी है कब होती है, at h is equals to h by 2 और maximum range होती कितनी है h के बराबर so range अगर आपको maximum चाहिए, तो hole कहां करो एकदम बीच में करो और maximum कितनी दूर तक जाएगा जितनी इसकी height होगी, h के बराबर जाएगा clear है clear है maximum कितनी तूर तक जाएगा जितनी इसकी height होगी so range किसके बराबर हो गई, h के time taken to empty the tank अच्छा बट बेटा, ये तभी valid है, जब hole bottom पे हो ये वाला formula जो बताऊंगा time taken to empty the tank ये तभी valid है, जब hole bottom पे हो बट задач बराबरे ju किस तिर trades वाल जाएगा किसे हमाँ wonderful प्राइब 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 यहां से एक चीज और दिख रही है T is proportional to root H दिख रहा है सभी को T is proportional to root H clear है? नहीं भाईया, खतम पे है, खतम पे minimum time में maximum topic पढ़ा रहा है fluid mechanics पूरा आपको करा रहा है ये 12 घंटे का content है speed और summarization से आपको ये बस अब खतम पे हैं, एक घंटे का बचाओगा max to max T is proportional to root H maximum एक घंटे का मेरे ख्याल से उससे कमी होगा T is proportional to root H ठीक है? T is equals to A by A under root 2H by G यहाँ तक clear हो गया सबको and T is proportional to root H अच अब ज़रा ध्यान सुनना ये formula तभी valid है जब hole कहां पे हो? bottom पे हो ठीक है? और आप कहीं से भी start करके last में आए कहने के मतब T is proportional to root H अभी समझाता हूँ ये time taken to empty में ही लगा सकते हैं ये नहीं कि यहां से हम यहां आये तो लगा दिया T is proportional to root H क्या? time taken to empty from any height H time taken to empty from any height H time taken to empty from any height H but time taken to empty होगा सवाल करो देखो समझ में आता है कि ने? a rectangular vessel when full of water takes 10 minutes to be emptied through an orifice in its bottom how much time will it take to be emptied when half filled with water? चलो देखते हैं कौन करता है चलो देखते हैं कौन करता है a rectangular vessel when full of water चलो करके दिखो a rectangular vessel when full of water takes 10 minutes to be emptied through an orifice in its bottom how much time will it take to be emptied when half filled with water? पहले क्या है? full of water a rectangular vessel when full of water takes 10 minutes to be emptied तो पहले कितनी भरी है? पहले H height तक भरी है? और bottom hole कहाँ पहे है? emptied through an orifice in its bottom तभी यह valid है देखो मैंने बोला hole at bottom पहे तो hole bottom पहे है ठीक है तो यहाँ पर माल लेते हैं time लग रहा है T1 फिर क्या बोला? how much time will it take to be emptied when half filled with water? अब बोला है कि half filled है water से तो height कितनी है? H by 2 है है ना? half filled with water time कितना लगा? T2 तो अगर आप कहीं से भी चलके पूरा empty कर रहे हो time taken to empty from any height H then we can say T is proportional to root H तो हम कह सकते हैं बेटा T1 by T2 is equals to under root उधर की height है H1 और इधर की height अपन H2 अगर बोल दें किसी भी height से शुरू करो पर empty करो tank को T1 by T2 under root उसकी height कितनी है H इसकी height कितनी है H by 2 तो बेटा H, H cancel कितना हो गया? root 2 T1 अपने को दे रखा है time 10 minute to be emptied तो T1 दे रखा है 10 minute और T2 मुझे निकालना है simple सवाल है बेटा T2 is equals to 10 बटे root 2 तो उपर नीचे root 2 से multiply कर लो 10 root 2 हो जाएगा और नीचे root 2 से multiply 2 2 5s are 10 5 into 1.414 तो ये हो गया 5 अगर 5 5 4s are 20 2 5 अगर 5 और 7 7.05 minute बुला आया किसी का B B B B आ रहा है गजा बच्चा लोग मजा दिला दिया बहुत बढ़िया सभी का आगया B clear सभी का आगया B बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया B B B B B B 7.05 नेक्स सवाल देखते है कौन कर पाता है A tank is filled with a liquid up to a height h a small hole is made at the bottom of this tank consider T1 be the time taken to empty first half of the tank and T2 be the time taken to empty the rest half of the tank then determine the ratio T1 is to T2 ये थोड़ा जीब सा है बता है a tank is filled with a liquid थोड़ी सी कानिया लगया up to a height h a tank is filled with a liquid up to a height h a small hole is made at the bottom चलो bottom पे ही hole है तो अपनी जो कहानिया वैलिड है consider T1 be the time taken to empty the first half of the tank यानि यहां से यहां तक आने में कितना time लगा T1 consider T1 be the time taken to empty the first half of the tank and T2 be the time taken to empty the rest half of the tank consider T1 be the time taken to empty the first half of the tank and T2 be the time taken to empty the rest half of the tank खाली होगया तो बेटा देखो T2 की कहानी समझ में आ रहे क्योंकि T2 empty की कहानी है हमारा जो formula है T proportional to root h वाला वो किस पे valid है बेटा T proportional to root जैसे भी लिखलो किस पे valid है क्या करना होगा empty करने का time है यह empty time होना चाहिए तो बेटा यह तो empty नहीं कर रहा है तो T1 के ओपर यह relation valid नहीं होगा बात समझ रहे T1 के ओपर यह relation valid नहीं होगा हाँ T2 पे यह relation valid है T1 पे valid नहीं क्या करेए एक काम करें अपन अपन यहां से यहां total time देख ले तब चलेगा अपन यहां से यहां जाने का, total time देख ले, उस पे तो empty का relation चल जाएगा, ये, total time t, इस पे तो empty का relation चल जाएगा, है की ने, है की ने, तो अगर मैं देखू, total time t, तो t is proportional to root h, total time t, ये कितना होगा, t1 plus t2, है न, so, t is proportional to root h है, तो total time t, upon t2, is equals to, तो t time लगा, पूरा खाली करने में, so, root h आया, और t2 time लगा, आधा खाली करने में, तो h by 2 आया, t upon t2, is equals to root 2, अब बेटा, t पूरा time है, पूरा time क्या है, t1 plus t2, बेटा, यहांसे t1 by t2, plus t2 by t2, 1 हो गया, is equals to root 2, root 2 हो गया, 1.414, है न, root 2 हो जाएगा, 1.414, minus 1 कितना हो जाएगा, 0.414, तो t1 by t2, 0.414, clear है, बोलो आया सभी को, over, over, over a d, clear, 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 है न, तो यहां से यह अपन टाइम नहीं काल सकते, t1, अपन पूरा बता सकते हैं, अपने को time empty करना है, तो इतना करने में क्या time लगा, पता लिए, यह वाला सहिए proportional to h by 2, और यह पूरा t1 plus t2 किसके proportional हो गया, h k, t1 plus t2 किसके proportional हो जाएगा, h k, t1 plus t2 ही था ही है, चलो, next, velocity of efflux in closed container, अगर closed container दे दे तो क्या करें, यह NCRT में mention यह topic, यह NCRT का topic है, closed container, यह NCRT का topic है, अब क्या है, closed container, इसके उपर सवाल नहीं आ है अज तक, माल लो अपने पास कोई closed container है, ठीक है, यह, तो यहाँ pressure अपने को बंद कर दिया, तो बंद कर दिया, तो इसके वेपर का कुछ pressure होगा, पी, यह हो गया अपना worst, और यह हो गया second, और यहाँ pressure कौन सा है, भाई यह तो open है, तो atmospheric, यहाँ pressure कौन सा है, यहाँ pressure, atmospheric, पर यह close करने की वज़े से, अब यहाँ atmospheric नहीं है, तो दोनों तरफ जो atmospheric, atmospheric cancel हो रहे थे, वो अब नहीं होगा, तो अब यार देखते हैं, क्या होगा, equation लिखते हैं, equation लिखते हैं, यह first point है, यह मेरा second point, चलो ठीक है, अच्छा, उन्होंने उसको first बोला है, चलो, आम भी ऐसी कर लेते हैं, इसको first, इसको second कर लेते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, चलो, तो first पे pressure है, P atm, और half rho v square, और बेटा, reference तो यहीं मानेंगे अपन, देखो, open से क्या difference हुआ है, open में यहाँ atmospheric pressure था, और यहाँ पे atmospheric pressure नहीं, कुछ vapor pressure, यह अभी तक need में नहीं पूचा है, पर NCRT में given topic है, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं, closed कटे रगी, तो यहाँ pressure P atm, plus half rho v1 square लिख लेते हैं, अभी ही होगा, half rho v square, अचा बेटा, यहाँ पे कोई potential energy तो बनेगी नहीं, rho g into 0 बन जाएगी वो तो, यहाँ चलते हैं बेटा, pressure कितना है, P, यह vapor pressure होगा, जो भी इसके अंदर vapors है, जो भी इसके अंदर liquid है, भाई वो vaporize होगा, तो उसके vapor का यहाँ pressure बन जाएगा, vapor pressure, p rho हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ कोई velocity नहीं, plus rho g h वाला term होगा यहाँ, इस बार p atm, p atm cancel नहीं हो रहा है, दिक्कत यह है, पिछली बार canceling हो गया था, plus half rho v square is equals to p plus rho g h, यह कहानी होई, अच्छा भाई, अब मेरे को rho v square की value चाहिए, मेरे को तो velocity चाहिए, so half rho v square is equals to p minus p atm plus rho g h, मेरे को तो velocity चाहिए, तो rho से divide और 2 से multiply, right, rho से divide और 2 से multiply, so v square is equals to 2 times of p minus p atm, divide by rho, right, 2 से multiply, rho से divide, plus 2 से multiply, rho से divide करोगे, rho rho cancel, 2 g h, भाई साब इदर 2 जाएगा, 2 p minus p atm, 2 rho g h, फिर rho से divide होगा, यहाँ rho से divide हुआ, यहाँ rho से divide, rho cancel, so v is equals to, अगर आपको याद रखना है कुछ, closed vessel की कहानी, अगर आपको याद रखना है, so v is equals to under root, दे को आज तक सवाल नीट में नहीं आया यहाँ से, आज तक नहीं आया एक बार भी, but आप process तो पढ़के, जाओ कम से कम, भाई सवाल आए तो आप process से तो हिला सको, process तो पता हो, है भाई, कुछ change भी नहीं आसा, कि बड़ी चीज भी नहीं, एक बार पस पढ़ा हो इंसान, कि हाँ भाई, यहाँ वेपर का pressure आता है, और कुछ difference नहीं, पिछली बार ATM था, पिछली बार यह open था, तो atmospheric pressure लग रहा था, अब यह बंद कर दिया है, तो atmospheric नहीं, वेपर pressure, क्या पता, इस साल आजा है सवाल, NCRT में, given topic, V is equals to 2, P minus P ATM, बटे रो, plus 2GH, यह है, ठीक है, यह होता है, अच्छा होता क्या है, कई बार जो यह P होता है, यह बहुत high होता है, और P इतना high होता है, कि यह term इतना बड़ा हो जाता है, कि 2GH negligible हो जाता है, ठीक, तो in case of closed vessel, in case of closed vessel, V is equals to under root 2, P minus P ATM, divided by ρो, क्या होता है, जो P given होता है, यह बहुत high होता है, maximum time, तो यह term negligible हो जाता है, तो यह आप चाहो, तो last में याद रख सकते हो, कब लगाना है, closed vessel में लगाना है, closed vessel का सवाल अभी तक नहीं आया है, नीट में फिर भी इसको पढ़के जाएंगे, अपन, closed vessel में लगाना है, clear है, closed vessel के अंदर, क्या difference है, यहाँ पर atmospheric pressure की जगे, एक vapor pressure आ गया, बाकी कोई difference नहीं है, clear, viscosity, we'll take 10 minutes break and start viscosity, बस अब यहाँ से भी विल नीड़, I think, कितना बचा होगा, I think 40 to 50 minutes, तक तक तक, क्त क्त क्तिक तक्स तक क्त कर्णेश क्त तक क्त झाल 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 आईये आपका इंतिजार है आगे बढ़ा जाए काफिले को तो इस काफिले में जिसमें हम और आप जोड़ चुके हैं और ये काफिला अपने समापती के और इस आखरी ब्रेक के बाद अब हम बचे हुए अपने 40-50 मिनिट के लेक्चर को यहाँ पर खतम करने की कोशिश करेंगे अब जो टॉपिक हमारे सामने आने वाले हैं वो विस्कॉसिटी के हैं कोफिशेंट ओफ विस्कॉसिटी के हैं विस्कस फोर्स के हैं स्टोक्स थियोरम के हैं टर्मिनल विलोसिटी के हैं और इस प्रकार के कुछ छुटे-छुटे topics हमारे सामने एक एकर करके आएंगे. तो हम सभी लोग उन्टर भी topic को साथ में face करेंगे जिस तरह से. हमने बाकी पूरी रात face की हैं. शुरू किया जाए. बन, टू, थ्री. चलिए वापस चलते हैं. तो ये break का समय हुआ समाप्त. लेट्स गो टू विस्कॉसिटी. बेटा, विस्कॉसिटी क्या है? विस्कॉसिटी है fluid friction. विस्कॉसिटी क्या होता है? fluid के अंदर जो friction की कहानी है. वो विस्कॉसिटी. यानि अब हम enter करने वाले हैं non-ideal fluid में. तो जैसा कि मैंने बोला था कि आपके syllabus में 90% ideal fluid है. अब 10% जो बचा, वो है non-ideal fluid. जिसमें viscosity पढ़नी है सिर्फ. 90% ideal fluid पूरा आमने खेला, non-viscous में, सारा खेल खेल लिया. अब थोड़ा सा viscosity की कहानी को भी touch करते हैं. चलो. Viscous force. What is viscous force? Viscosity is internal friction in a fluid motion. Internal friction in a fluid motion. It occurs due to relative motion between layers of fluid. किस वाज़े से होती है? Layers के बीच में relative motion की वाज़े से होती है. The internal friction force in fluids is called viscous force. इस force को क्या बोलते हैं? Viscous force. Viscosity is internal friction in a fluid motion. It occurs due to relative motion. तो friction तो relative motion से होता ही है. और इसको क्या कहते हैं, बेटा? इस internal friction को viscous force कहते हैं. जड़ा देखें, क्या बता रहा हूँ में? माल लो, बेटा, यहाँ fluid की layers है. यह पहली layer, यह दूसरी layer, तीसरी layer, चौथी layer. Layers के बीच में होता है, बेटा, यह force. ठीक है? माल लो, यह जो सबसे टॉप वाली layer है, यह किसी तरह से इधर move करने लगी. ठीक है. तो नीचे वाली layer इसको देखें, कहीं कि तुम आगे जा रही हो, तुम तो relative पीचे की तरफ क्या लगा देगा? Viscous force. Tangentially, viscous force. अच्छा, उपर वाली layer की बात करें, वो आगे जा रही है, उपर आई layer, नीचे देखा उसने, अरे तुम तो पीचे छूट रही हो? उपर आई layer की बात करें, तो वो तो आगे जा रही है, उपर ही layer आगे जा रही है, तो उसने नीचा ही layer की बात करें, तुम तो पीचे छूट रही हो? relative motion कर रही हो, तुम तो पीचे जा रही हो? चलो आगे. तो इसके उपर viscous force, इस तरफ. ठीक है? बात समझ में आगी? तो यह है कहानी viscous force की कैसे लगती है बेटा? टेंजेंशियल लगती है. ठीक है? कैसे लगती है? टेंजेंशियल लगती है. विसकस force कैसी होती है बेटा? टेंजेंशियल होती है. sharing force होती है. sharing force देखा था, आप लोग ने elasticity के अंदर, sharing force कैसी थी? टेंजेंशियल फोर्स थी, शेरिंग स्ट्रेस देखा था, अब लोग ने, शेरिंग स्ट्रेस देखा था, कैसी थी, टेंजेंशियल, तो वो है यह, तो उपराई लेयर जैसे ही चली, नीचे अली कही तुम आगे जा रही हो, चलो पीछे, विसकस फोर्स, और जब उपराई इस दिपेंड्स ओन रिलेटिव मोशन बिवीन लेयर, विलासिटी ग्रेडियंट, एरिया ओफ कॉन्टाट बिवीन टू लेयर एंड टाइप ओ फ्लिविड, इन सब चीजों पर विसकस फोर्स डिपेंड करती है, अभी मैं फॉर्मला लिख देता हूं, विसकस फोर्स का फ बिवीन लेयर, से विलासिटी के रिंट, से एरिया ओफ कॉन्टाट पर एंड टाइप ओ फ्लुएड, पर अगर आप सॉलीड का फ्रिक्षिन याद करो तो वह विलासिटी पे डिपेंट नहीं करता था, नहीं एरिया ओफ कॉन्टाट करता था, हाँ nature of सॉस्टेंसेश में ह पर solid का friction velocity पर कभी डिपेंड ने किया याद करो solid की friction force के विलासिटी पर कानेटिक friction velocity dependent limiting friction but liquid के अंदर जो friction आ रहा है वो कैसा है viscous force depends on relative motion ये बड़ी खास बात है कि fluid के अंदर जो friction force है fluid का जो friction है वो velocity dependent होता है ये आगे भी आप देखोगे अभी stokes law के अंदर भी ये चीज़ पाऊगे जब आप stokes law देखोगे तब भी ये चीज़ पाऊगे but solid friction को velocity से मतलब नहीं होता था fluid friction को होता है चलो आगे बढ़ते velocity profiles of fluids a layer of fluid liquid sandwiched between two parallel glass plates in which the lower plate is fixed and the upper one is moving the right with velocity भी ध्यान से इसके बीच में क्या है a layer of liquid है sandwiched between two parallel glass plates in which the lower plate is fixed बेटा ये lower placed है ये कैसी है fixed है तो इसकी velocity कितनी हो गई 0 in which the lower plate is fixed ये कैसी है बेटा fixed है तो इसकी velocity 0 हो गई फिर in which the lower plate is fixed तो ये rest पे हो गई and the upper one is moving to the right with velocity V उपर वाली चल रही है उपर वाली चल रही है moving to the right with velocity V ये velocity V से भागी और है क्या बेटा इसके बीच में a layer of liquid इसके बीच में layer of liquid है तो क्या होगा जब ये glass plate आगे बढ़ेगा तो अपने just नीचे वाली layer को भी आगे लेके जाना चाहेगा ठीक है जब ये glass plate आगे बढ़ेगा so due to friction क्या होगा इस layer को भी वो आगे खीचेगा अपने साथ भाई glass plate आगे बढ़ेगी fluid को layer को देखेगी पीचे छूट रही है कहेगी चलो आगे उपर से glass plate आगे बढ़े fluid को layer को देखेगी पीचे छूट रही है चलो आगे ये layer जब आगे जाएगी तो अपने नीचे वाली layer को भी कहेगी तुम भी चलो आगे यह लेयर जब आगी जाएगी अपने नीचे लेयर कहेगी तुम भी चलो आगे यह अपने नीचे लेयर कहेगी तुम भी चलो आगे यह अपने नीचे लेयर कहेगी तुम भी चलो आगे यह उसको कहेंगे तुम भी चलो आगे और तुम भी चलो आगे और यहाँ पे आके velocity 0 हो जाएगी ultimately cool है ठीक है और यहाँ आके velocity क्या हो गई 0 हो गई layers की घटते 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 last वाली किसके touch में है इसके touch में है तो last वाली तो rest पे ही रहेगी layer एकदम 0 हो गई होते होते है अच्छा अब हमने कहा कि मान लो यहाँ से y distance पे यह लो color से लिखते हैं मान लो नीचे से y distance पे इसकी velocity v है layer की और y plus dy distance पे y distance पे velocity v है so y plus dy distance पे बताओ बेटा यहाँ velocity ज़्यादा होगी की कम ज़्यादा होगी उपराई layer चली उसके नीचे अली उसके साथ चली उसके नीचे अली थोड़ा सा उसके साथ और करते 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 यहाँ velocity 0 हो गई तो हमने का y height पे velocity v तो y plus dy height पे क्या हो जाएगी velocity v plus dv भाई जो glass plate चल रही है वो अपने साथ layers को चला रही है मान लो glass plate 100 cm per second से चली तो उसके जस नीचे वाली layer 90 से चल गई उसके नीचे 80 से चल गई उसके नीचे 60 में velocity कम होते होते यह वाली layer fixed है तो इसके साथ जो liquid clear है वो भी रुकी हुई है तो y distance पे v तो y plus dy पे v plus dv तो यहाँ पे एक term आता है velocity gradient एक term आता है velocity gradient velocity gradient वेटा velocity gradient क्या होता है velocity gradient होता है delta v upon delta y याईसी को आप बोल लो dv by dy यहाँ देख रहा है यहाँ से यहाँ velocity का change dv और height का change dy तो dv by dy velocity gradient dv by dy clear है dv by dy velocity gradient यहाँ से यहाँ velocity में change कितना है dv और height में dy velocity gradient for any layer of liquid its upper layer pull it forward while lower layer pulls it backward नीचे ही layer इसको क्या रोकेगी कहां आगे जा रहे हो भाई इस layer को सोचो यह उपर आले से कहां आगे जा रहे हो पीछे चलो इस layer की बात करते चलो इसके उपर आले क्या कहेगी कहां पीछे चल रहे हो आगे चलो और नीचे आले क्या कहेगी कहां आगे जा रहे हो पीछे चलो तो दोनों तरफ से viscous force लगेगी इस अपर लेयर पुल्स इट फॉरवर्ड वाइल लेयर पुल्स इट बाक्वर्ड जब यह लेयर आगे जाएगी तो नीचे आले से कहां गेगी पीछे चलो और उपर आले क्या कहेगी आगे चलो तो इस पर दोनों viscous force लगेगी है ना दर रिजल्ट इस रिजल्ट इन फोर्स बिट्वीन दे लेयर इस टाइप अफ फ्लो इस लैमिनर फ्लो अब यहाँ पर बन फॉर्मले पर आ जाते हैं विस्कस फोर्स के एफ इस इक्वल्स टू माइनस इटा ए दीवी बाई यह है बेटा विस्कस फोर्स का फॉर्मला फ विस्कस इस इक्वल्स टू-माइनस इटा-A फ विस्कस इस इक्वल्स टू-माइनस इटा-A dv by dy तो f यह क्या होगर विस्कस फोर्स इटा बेटा coefficient of viscosity ठीक है बेटा area of contact और dv by dy सभी लोग समझ गए है, velocity gradient ठीक है, यह हो गई viscous force coefficient of viscosity, इसके बारे में बात करते हैं, coefficient of viscosity, eta के बारे में बात करते हैं viscous force clear हो गई आपको, f viscous is equals to minus eta A, delta V by delta Y है न, चाहे ऐसे लिखलो, चाहे dv by dy लिखलो, एक ही बात है अब आते हैं मेटा, coefficient of viscosity, बेचाज यह eta होता है, यह क्या होता है it is a property of a fluid किसकी property है, fluid की property, यह given fluid की property है, यह कुद की जैसे density होती है, वैसे viscosity होती है, यह कौन ज़्यादा viscous है जो ज़्यादा viscous होगा, ज़्यादा गाड़ा होगा, ज़्यादा frictional force लगाता होगा यानि, coefficient of viscosity यह बताती है, कि कौन से fluid की layers की बीच में ज़्यादा friction होगा जो fluid कैसे होते हैं, गाड़े होते हैं, जिनमें viscous force ज़्यादा है तो friction का extent बताता है, जितना ज़्यादा coefficient of viscosity, उतना ज़्यादा क्या होगा extent of viscous force अब property of a fluid है, ठीक है, अच्छा, इसकी बेटा SI unit की बात करें SI unit की बात करें, तो बेटा, इसकी SI unit होती है, kg per meter second इसका dimension वगेरा बहुत पूछा जाता है, kg per meter second और बेटा, इसको 10 decapoise कहते हैं, शॉकिंगली इसको poise नहीं कहते हैं, क्या बोलते हैं 10 decapoise, शॉकिंगली इसको poise नहीं, क्या बोलते हैं, 10 decapoise यह SI unit है, इसकी SI unit है 10 decapoise, इसकी SI unit poise नहीं होती क्या है, 10 decapoise इसकी SI unit है, 10 decapoise या kg per meter per second की बात करें, ठीक है, अच्छा, इसके dimension की भी बात कर लेते हैं dimension क्या हो जाएगा, क्योंकि इसका dimension तो पूछता है या कहीं न कहीं use होता ही रहता है, so kg हो गया m per meter यानि l की par minus 1, per second t की par minus 1, तो यह इसके dimension हो गया m में 0, m में 1, l में minus 1, t में minus 1 so m, l minus 1, t minus 1, तो यह कहानी हो गई पूरी, बेटा अगर poise की बात करें, poise क्या होता है, तो जाहिर सी बात है, 1 poise is equals to 1 by 10 of decapoise, poise another unit है, this is not SI unit तो इसकी SI unit क्या है, kg per meter per second and इसी को 10 decapoise कहते है, property of a fluid होती, जितना ज्यादा होता है, उतना viscous force, the viscosity of liquid decreases with temperature, अगर आप liquid को heat करोगे, तो उसका गाड़ापन कम हो जाएगा, और उसकी viscosity कम हो जाएगी, while it increases in the case of gases, but gases the case में क्या है, उल्टा है, आप gases को heat करोगे, तो क्या होगी, coefficient of viscosity बढ़ने लगेगा, और liquid में क्या है, liquid को heat करोगे, तो coefficient of viscosity कम होने लगेगा, चलो, velocity distribution for viscous flow in a pipe, अगर हम pipe की बात करें, pipe में क्या है, ये भी rest पे है, और ये भी rest पे है, तो कैसे flow करता है, बेटा, fluid, देखो, ये भी rest पे है, तो यहाँ velocity zero, ये भी zero, तो अच्छा, तुम सोचो, तो मैं पास कोई pipe हो, तो उसमें सबसे आदा flow कहाँ पे होगा, surface पे के एकदम बीच में, खुद से सोचके बोलो, तो मैं पास एक pipe हो, तो surface पे तो friction हो रहा होगा, सबसे आदा flow कहाँ होगा, center में हो रहा होगा, इसके बाद क्या होगा, velocity घट जाएगी, है न, सेम चीज इधर, ये, तो ये हो गई velocity profile in a pipe, velocity profile in a pipe, और क्या बताया मैंने, velocity profile between two glass plate बताया और velocity profile in pipe, एक ये बताया, glass plate के बीच में, और एक pipe में बताया मैंने, कि बीच में सबसे आदा velocity, फिर कम होते होते होते, 0 हो गई, सवाल करते हैं, a square metal plate of area 2 meter square is moving horizontally at a speed of 2 meter per second, by applying horizontal tangential force over the free surface of a liquid, if the depth of the liquid is 4 meter and a liquid at the bottom is stationary, then the tangential force needed to move the plate is, coefficient of viscosity of liquid is 10 to the power minus 3 decapoise, तो decapoise तो SI unit है, tension की बात नहीं है, कितना दिया है coefficient of viscosity, 10 की power minus 3 decapoise, decapoise क्या होती है, SI unit होती है, तो कोई tension की बात नहीं है, we can use it, a square metal plate of area 2 meter square is moving horizontally at a speed of by applying horizontal tangential force over the free surface of a liquid, तो पहले अपन free surface of a liquid देखते हैं, तो यहाँ पर क्या है कि square metal plate है, ठीक है, a square metal plate of area 2 meter square, ठीक है, किसी speed से move कर रहा है, is moving horizontally at a speed of 2 meter per second, तो बिटाए किसी speed पे चला, 2 meter per second पे चला, आगे क्या है, by applying a horizontal tangential flows over the free surface of a liquid, तो क्या किया है, यहाँ पे आपने horizontal tangential force लगाई है, बिल्जु जाहिर सी बात से लगानी पड़ेगी, यह आपने tangential force लगाई है, if the depth of the liquid is 4 meter, depth कितनी है, 4 meter है, and a liquid at the bottom is stationary, तो यहाँ पे जो liquid है, bottom पे, यह क्या है, stationary है, इसकी velocity 0 है, then the tangential force needed to move the plate is, coefficient of viscosity is 10 की पार माईनस 3, डेकापवाईस, इटा कितना है, 10 की पार माईनस 3, डेकापवाईस, और बेटा, डेकापवाईस क्या होती है, SI unit होती है, मतलब 10 की पार माईनस 3, kg पर मीटर सेकेंड है, डेकापवाईस को सीधा-सीधा यूज़ कर सकते हो, डेकापवाईस में जो भी value दिये, SI unit है, tension की बात नहीं है, अच्छा, अब आते हैं बेटा, तो हमसे क्या मांग रहा है सवाल में, then the tangential force needed, हमसे force मांग रहा है, to move the plate, तो बेटा, जैसी आप इसको move करोगे, पीछे क्या लगने लगेगी, viscous force लगने लगेगी इसके उपर, कौन लगाएगा, fluid लगाएगा, fluid लगाएगा, अगर इस viscous force को overcome कर लो, तो यह चलने लगेगा, ना, need to move the plate, then the tangential force needed to move the plate, तो बेटा, जैसी आप बढ़ेगा, इसके उपर viscous force लगेगी, इसको overcome करना है, तो जो F required हो, किसके बराबर होगी, viscous force के, और viscous force किती है, eta A dv by dy, अरे यार, minus लिखो न लिखो, minus का मतलब तो यह उच्छा, friction force है, पोस कर लेए, eta A dv by dy, eta कितना है, 10 की पार minus 3, a कितना है, 2, बेटा, dv, यहाँ velocity 2 है, यहाँ velocity 0 है, तो dv क्या हो गया, 2 minus 0, in fact, delta V लेख लेते हैं, delta V upon delta y, और बेटा, y कितना हो गया, 4 हो गया, खतम, 2 to the 4, 2 to the 4 cancel, 10 की पार, minus 3 newton, यह रहा, 1 into 10 to the power, minus 3 newton, clear है सबका, clear, clear, आ गये भाई, आओ, welcome, चलो, Stokes law, अब हम लोग आ गये, Stokes law पे, ठीक है, यह क्या है, when an object moves through a fluid, it experiences a viscous force, अब बेटा, Stokes law में हम किसकी बात करते हैं, Stokes law में हम बात करते हैं, spherical object की, ठीक है, spherical object की, तो हम क्या देखते हैं, अगर कोई spherical object है, जिसका radius r है, जिसका radius very important, कोई spherical object है, जिसका radius r है, कोई spherical object है, जिसका radius r है, और मालो, V velocity से चलना है, तो उसपे एक viscous force लगेगी, जाहिर सी बात है, तो उसपे एक viscous force लगेगी, लगनी भी चाहिए भाई, बहुत बढ़िया बात, अच्छा, तो ये बोलते हैं, और जो viscous force है, वो velocity पे depend करती है, fluid के अंदर यही कहां नहीं है, solids के अंदर तो नहीं होती, fluid में viscous force किसे depend करती है, velocity पे, अच्छा, ये लॉग लगेगा, कि इस पे spherical object पे ही लगेगा, ठीक है, जाहिर सी बात है, अपोसिट तो ये बोल को ऐसे फेको, तो air की viscous force कैसे लगेगी, उसके motion के, और बात यहां पे ये important है, कि बॉल की speed जितनी जादा होगी, viscous force उतनी जादा होगी, तो बेटा, जो viscous force आती है, spherical object पे, that is 6 pi eta r v, 6 pi eta r v, बेटा, यही है stokes law, यही है stokes law, 6 pi eta r v, और कैसे लगती है, opposite to the direction of motion, अगर बॉल यूँ मूफ कर रही है, तो viscous force उसके opposite में लगेगी, viscous force देखो यहां से, velocity पे directly proportional है, जितनी ज़्यादा बेटा, उतनी ज़्यादा, viscous force है, जितनी तेज किसी चीज को फेकोगे, उतना ज़्यादा air drag, air drag सुना है ला, उतना ज़्यादा air drag उस पे लगेगा, तो कभी air drag का सवाल दिखता है, कभी किसका सवाल दिखता है, आपको air drag का सवाल दिखता है, air drag क्या है, viscous force है air की, तो पेटा air drag की जो viscous force होगी, वो किस पे depend करेगी, V पे directly proportional होगी, ठीक है, तो कभी air drag का सवाल दिखता है, तो याद रखेंगे, कि जो viscous force लगती, जैसे किसी ball को फेका, तो उस पे जो air drag लगा, it is proportional to the velocity, एक ball को हमने 1 meter per second से बेका, दूसरे को 2 meter per second से, तो दूसरे वाले पे air drag, 2 गुना लगेगा, clear है, चलो, 6 pi eta r v, eta तो coefficient of viscosity, r radius v velocity, terminal velocity, यहाँ से सवाल आते हैं, बहुत जादा, terminal velocity की कहानी क्या है, आओ समझते हैं, terminal velocity की कहानी, पूरी कहानी समझते हैं, terminal velocity की, चलो, मेटा हम मान लेते हैं, कि हमने एक spherical object, कैसा object, एक spherical object, हमने एक, spherical object, यहाँ से drop किया, हमने drop किया, तो initial velocity कित्ती हो गई, 0 हो गई, पूरी जैसे ही, मैं spherical object को, किसी fluid में drop करूंगा, इस पे लगने वाली forces होंगी, नीचे की तरफ, इसका weight, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, इसका weight, mg, और उपर की तरफ, लगना स्टार्ट हो जाएगा, up thrust, अब अगर mg up thrust से, इस समय जादा है, क्या दिखाई पढ़ ला है, कि गायव हो गया है, जादा उपर हो गया क्या, दिख रहा है, एक निट में देख लिए, अच्छा, इस ताइम, viscous force किती होगी, 0, इस ताइम, viscous force will be 0, given the reason, velocity is 0, समय बीता बेटा, इसकी velocity बढ़ेगी, mg जादा है अब thrust से, mg जादा है अब thrust से, इसकी velocity, viscous force है नहीं, तो बेटा, ये तेजी से नीचे गिरती गई, और इसकी velocity बढ़ती गई, तेजी से नीचे गिरती गई, और इसकी velocity, ये तेजी से नीचे गिरती जाएगी, और इसकी velocity बढ़ती जाएगी, तो ये बेटा, velocity बढ़ते, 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 यहाँ पहुची, same body, अच्छा, अब इसके पास कुछ velocity है, let us say, इसके पास V velocity है, अब इस पे बेटा लगने वाली forces कौन सी होगी, definitely, again, mg होगा, again, अब thrust होगी, और साथ में बेटा इस बार viscous force भी आ जाएगी, क्यों, क्योंकि इसके पास कुछ velocity हो गई है, गिरते गिरते इसने कुछ velocity अचीफ कर है, इसकी velocity V है, तो बेटा, एक तो इसके उपर mg लगेगा, अब, एक इसके उपर अब thrust लगेगा, और एक इसके उपर क्या लगेगी, अब, viscous force लगना स्टार्ट हो जाएगी, पर अभी viscous force बहुत छोटी होगी, क्यों, क्योंकि भी velocity जादा नहीं है, हाँ, लगने लगी पट है, ना, now viscous force is equals to 6 pi eta r v, where r is its radius, r इसका radius है, जहाँ पर r इसका radius है, 6 pi eta r v, अच्छा, अभी भी बेटा, viscous force जो है, वो कैसी है, viscous force अभी भी कैसी है, small है, given the reason, कि velocity अभी small है, अच्छा, बट, viscous force क्या करेगी, बेटा, अब, viscous force उपर लगके, क्या करेगी, जैसी viscous force अभी जादा नहीं है, viscous force किसी है, small है, पर लगना start हो गई, अच्छा, बेटा, अभी भी mg माल लो, इन दोनों को तोड़ रहा है, तो नीचे जाते हैं, velocity और बढ़ी, और बढ़ी, और बढ़ी, और बढ़ी, और बढ़ी, और एक समय ऐसा, आएगा ही आएगा, velocity भी और ब एक समय ऐसा आएगा, कि इसकी velocity इतनी बढ़ चुकी है, कि mg को अप्थरस्ट रोकना पाया, पर अप्थरस्ट और viscous force मिलके रोक देंगे, अब viscous force इतनी जाद, देखो, पहले viscous force, 0, mg को कोई रोकने वाला नहीं, अप्थरस्ट से तो होई निरा है, वो तो गिराय जारा, गिराय जारा, यहां के velocity बढ़ गई थोड़ी सी, viscous force भी आई, फिर भी कुछ फायदा नहीं, mg अभी भी dominate कर रहा है, गिराय जारा, गिराय जारा, speed, बड़ी जारी, बड़ी जारी, accelerate हो रहा है, यहां से accelerate हुआ velocity बढ़ी, और velocity बढ़ी, बढ़ते बढ़ते velocity इतनी हो गई, कि up thrust और viscous force मिलके mg को balance कर देंगे, यानि यह position कैसी आ गई, यह position आ गई, equilibrium की, किसकी आ गई, equilibrium की, तो at equilibrium, बढ़ते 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 बढ़ते, fv बहुत बढ़ गया है, अब क्या हुआ है, fv क्या हो गया है, large हो गया है, velocity बढ़ गई है, है न, equilibrium, at equilibrium बेटा क्या होगा, body पे लगने वाली net force 0 हो जाएगी, body पे लगने वाली net force 0 हो गई, तो body का acceleration 0 हो जाएगा, body का acceleration 0 तो body की velocity क्या हो जाएगी, बताओ, बताईए, यह तो आप खुदी बताईए, body का acceleration 0 तो body की velocity क्या हो जाएगी, खुदी बताएं आप बॉडी का असलेरेशन जीरो तो बॉडी की विलोसिटी क्या हो जाएगी बॉडी का असलेरेशन जीरो तो ए क्या तुम लोग चैट करें या आया पढ़ा यार छी छी कितनी गंधी बात है किसी भी टीजर के लिए सब लिखना कौन अच्छा कौन बुरा तुमसे क्या रख पड़ता है तुम पढ़ो जहां पढ़ाई हो रही है पढ़ो मास्टर ख़राएं पढ़ा रहा है पढ़ो चलो बताओ इस विलोसिटी को हम लोग तर्मिनल विलोसिटी बोलते हैं अब जो विलोसिटी आई है उसको हम terminal मतलब constant हो गई एक दम last terminal की velocity है तो इसी का नाम दे दिया terminal velocity terminal velocity और terminal velocity निकालने की कोशिश कर लेते हैं इस time equilibrium है net force 0 होगी net force 0 होगी तो बेटा क्या लिखेंगे upthrust plus viscous force is equals to mg बेटा माल लेते हैं जिस fluid के अंदर हम लोग है उसकी density rho है और माल लेते हैं जिस solid की हम बात कर रहे हैं जिस sphere की हम बात कर रहे हैं इसकी density sigma है तो जिस fluid के अंदर गिर रहा है उसको rho ले लिया density में उसकी density rho ले ली है और जिस solid की बात हो रही है उसकी density मैंने σिगमा कंसिडर की है जिसे स्फियर की बात हो रही है उसकी डेंसिटी मैंने σिगमा कंसिडर की है चलो आजा चलो ठीक है अब बेटा f viscous plus upthrust बेटा upthrust कितना होता है vf into rho f into g और viscous force 6 pi eta r v is equals to mg की बात करें mass कितना होगा इसका density into volume of solid into g बोलो सही है इसका mass कितना होगा इसका density into इसका volume इस sphere का mass mass of sphere सही बात है कि नहीं mass of sphere क्या होगा इसकी density into इसका volume तो वही मैंने किया बेटा अब थरस क्या होता volume of fluid तो कितना fluid displace हुआ जितना इसका खुद का volume है उतना ही fluid displace हुआ है so v density of fluid को मैंने rho ले लिया g plus 6 pi eta r velocity कौन सी है बेटा terminal इस time velocity terminal is equals to sigma और body का volume v ले लो तो v into g बोलो चलेगा इस पूरी body का density sigma ले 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 लिया और volume v ले लिया चलेगा यह तो velocity लग रही है density sigma volume v volume v ले लिया हो गया चलो अगले place में लते है v rho g अरे तो time ही नहीं दिया मेरे को हाँ है तो क्या है v rho g plus 6 pi eta r v t is equals to sigma is equals to sigma v g अब बेटर इसका volume कितना होगा 4 by 3 pi r cube spherical body ले है हमने कैसी body ले है spherical object की ही बात करनी है तो volume कितना हो जाएगा 4 by 3 pi r cube rho g plus 6 pi eta r v t is equals to sigma into 4 by 3 pi r cube into g बेटा यहां से 6 pi eta r v t is equals to इसका इधर ले आते हैं बेटा तो क्या होगा 4 by 3 pi r cube g common हो जाएगा sigma minus rho है ना यह इधर जाएगा तो पूरा common sigma minus rho बेटा इस r से 1 r cancel हो जाएगा 6 pi eta v t is equals to 4 by 3 pi r square g मैं कहल से pi भी cancel हो जाएगा pi से pi उड़ा देंगे और इस r से r square तो यह कितना हो जाएगा और यह भी तो कटेगा 2 3s are 6 2 2s are 4 चलो तो यहां से v t निकालते हैं सिद्धा चलो v t is equals to इसको इधर पे एका क्या हुआ 2 बटे 9 इस r से एक r कटा r square g और यह eta नीचे आ गया upon eta sigma minus rho बेटा यह होती है terminal velocity सही एकदम 2 by 9 r square g बटे इटा into sigma minus rho यह होती है बेटा एकदम सही आया है terminal velocity की value एकदम सही आया है क्या है 2 by 9 r square into g upon eta sigma minus rho मैंने क्यों formula derive किया भाईया आपको concept नहीं आएगा तो आप अभी सवाल नहीं कर पाओगे नीट का आप पहले भी देख चुके है कई बारी बात VT stands for terminal velocity constant velocity तुरिंत मिलती है क्या नहीं फ़री देर बाद terminal velocity या constant velocity time लगता है इस क्वाने में तुरिंत नहीं आती है फुरी कहानी समझना जरूरी था eta coefficient of viscosity r radius sigma density of sphere density of sphere and rho density of fluid rho density of fluid 2 by 9 याद करें इसको बेटा 2 by 9 r square g upon eta sigma minus rho 2 by 9 r square g upon eta eta sigma minus rho terminal velocity versus radius and time versus radius बात करें vt is equals to 2 by 9 r square g बटे eta sigma minus rho तो अगर हम इसको radius के साथ देखें so vt is proportional to r square तो अगर vt का graph हो versus radius तो बेटा y is proportional to x square ये बनेगा y proportional to x square ये graph बनेगा दूसरा क्या है vt versus time ये थोड़ा दिमाग से बनेगा actually vt versus time नहीं है v versus time होगा v versus time v versus time for freely falling spherical object for freely falling spherical object v versus t तो बेटा क्या कहानी देखी थी हम लोग ने 0 थी फिर velocity बढ़ते बढ़ते फिर क्या हो गई constant तो starting में velocity 0 फिर बढ़ते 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 तो ये होगा बेटा graph last में velocity क्या हो गई है constant ये कौन सी velocity है terminal velocity clear हुआ तो starting में velocity कैसे चल रही है बेटा बढ़ लएए बढ़ लएए बढ़ लएए और फिर बढ़ते बढ़ते एक समय ऐसा आया कि velocity constant हो गई सो यह velocity versus time graph हो गया, velocity versus radius का graph हो गया next, if density of sphere is less than that of fluid, very important case अगर density of sphere, density of sphere क्या लिया है हम लोग ने, sigma if density of sphere, यह क्या लिया हमने, sigma is less than that of fluid fluid की क्या लिया है, rho, यह कह रहे हैं अगर sigma less than rho हो जाए तो terminal velocity क्या होगी, 2 बटे 9 R square G upon eta sigma minus rho, तक है जो sphere है, उसकी density अगर rho से कम हो जाए, जो sphere है, उसकी density अगर rho से कम हो जाए, यह कह रहे हैं कि sigma अगर rho से कम हो जाए सिगमा अगर रो से कम हो जाए तो ध्यान से देखो VT कैसा आने लगेगा negative इसका क्या मतलब है अगर सिगमा रो से कम हो जाए तो टैन्मेंट विलासटी नेगेटिव आने लगेगी इसका क्या मतलब है इसका example देखो air bubble in water देखो जिसके घर में aquarium वगेरा होगा उसने देखा होगा कि aquarium में एक बच्चा होता है इसे करके इसे उठाता है एसे करके एक डोल्ची टाइप की उठाता है air bubble in water ये देखो air bubble air bubble पानी में किदर जाता है उपपर की तरफ भाई air bubble की density क्या होगी air की density क्या होती आज हम लोग कई बार पढ़ चुके 1.29 kg पर meter q और water की density क्या होगी बेटा water के अंदर है density of water क्या होती है 10 to the power 3 kg पर meter q तो बेटा यहां पर तो साफ साफ spherical object की density बाहर fluid की density से कम है sigma is less than rho और sigma जैसे ही less than rho होगा terminal velocity क्या आजाएगी negative तो इसमें कोई गलत बात नहीं है negative का मतलब क्या हुआ negative का मतलब क्या हुआ body moves upwards negative का मतलब क्या हुआ body moves upwards तो यह body उपर जाने लगेगी terminal velocity उपर और air bubble in water rises upward सबको पता है air bubble in water air bubble in water rises upward सबको पता है air bubble पानी में उपर आता है clear तो sigma rho से कम हो सकता है बिलकुल हो सकता है उस टैम पे VT negative होगा एकदम हो सकता है example air bubble in water air की density बाहर वाटर से कम है तो यह उपर आने लगा raindrops की बात करें we consider a raindrop in air it accelerates initially due to gravity as the velocity increases the retarding force also increases finally when viscous force plus buoyant force become equal to the force due to gravity the net force becomes zero and so does the acceleration the sphere raindrop then descends with a constant velocity इसमें किसी को गई डाउट तो पूछो जो कहानी पढ़ दी मैंने क्या बता रहा है we consider a raindrop in air एक raindrop को हमने देखा it accelerates initially due to gravity नीचे पहले क्या बेटा mg लगा तो velocity बढ़ती गई the retarding force also increases retarding force मतलब viscous force बढ़ रही है upthrust तो same है और क्या लग रहा है mg finally when viscous force plus buoyant force equals to the force due to gravity finally क्या हुआ बेटा velocity बहुत जादा हो गई और इस टाइम पे क्या हुआ viscous force और upthrust किसको balance करने लगे weight को finally when viscous force plus buoyant force buoyant force मतलब upthrust when viscous force plus buoyant force मतलब upthrust becomes equal to the force buoyancy upthrust होता है becomes equal to the force due to gravity the net force becomes 0 यहाँ पे बेटा क्या हो गया equilibrium आ गया और equilibrium आ गया तो net force 0 हो गई the sphere then descends with constant velocity और उसी को terminal velocity सवाल आ गया uniform speed of 2 cm diameter ball is 20 cm per second in a viscous liquid the viscous liquid then the speed of 1 cm diameter ball in the same liquid is तो बेटा क्या बोल रहा है uniform speed of 2 cm diameter ball is 20 बेटा uniform speed यानि constant speed है यानि terminal speed है यहां से निकलता है uniform speed of 2 cm diameter ball is 20 cm per second in a viscous liquid तो बेटा विसकस लिक्विड में uniform speed मतलब constant speed मतलब terminal velocity then the speed of 1 cm diameter ball in the same liquid तो बेटा हमें पता है अगर liquid same है देखो terminal velocity का फॉर्मूला 2 by 9 r square g बटे eta sigma minus rho अब ball same है तो sigma same मतलब ball का material same है sigma same rho liquid same eta liquid same g constant तो बेटा इस case में जो terminal velocity है वो किस proportional है r square पर पॉर्मूला तो बड़ा simple सवाल हो गया v2 बटे v1 is equals to r2 बटे r1 का whole square v2 हमें पता लगाना है v1 हमें given है 20 cm per second r2 दूसरे का radius कितना है 1 by 2 हो जाएगा diameter का अधा और पहले का 2 by 2 हो जाएगा diameter का अधा तो बेटा कितना हो गया v2 बटे 20 1 by 2 का square 1 by 4 4, 5, 20 v2 की value कितनी हो गई 5 cm per second क्या आया किसी का 5 cm per second आया किसी का आ गया A A A A A A A A A next Odisha 2019 क्या है 2 small spherical metal balls having equal masses अच्छा 2 small spherical metal balls having equal masses are made from materials of densities rho 1 and rho 2 rho 1 is equals to 8 rho 2 and I have radii of 1 mm and 2 mm अच्छा 2 spherical balls है एक की density rho 1 है rho 1 is equals to 8 rho 2 और दूसरी की density rho 2 है अच्छा ठीक है and I have radii of 1 mm इसकी radii 1 mm है और इसकी radii 2 mm है they are made to fall vertically from rest in a viscous medium whose coefficient of viscosity equals eta and whose density is 0.1 rho 2 so density of fluid the ratio of their terminal velocities हमें V1 is to V2 चाहिए ratio of terminal velocity V is equals to 2 बटे 9 R square G बटे eta sigma minus rho यही है तो बेटा अब देखो 2 constant 9 constant coefficient of viscosity दोनो बॉल के लिए क्या रहेगा same है न क्योंकि medium तो वही है whose coefficient of viscosity is equals eta तो दोनों ही बॉल के लिए eta तो same हो गया G भी same हो गया तो यह सब अपन हटा सकते हैं तो अपन बोल सकते हैं V1 बटे V2 is equals to R1 square sigma 1 minus rho density of fluid upon R2 square sigma 2 minus rho वोल समझ में आया भाई देखना पड़ेगा न क्या-क्या चीज है constant है अपने से पूछा क्या है the ratio of their terminal velocities would be ratio of terminal velocities पूछा है बेटा तो terminal velocity का formula तो सही लिखा है अपने अब 2 दोनों case में same 9 दोनों case में same इटा दोनों case में same fluid है G दोनों में same तो यही सब तो बच्चा है ना So V1 is R1 square sigma 1 minus rho V2 is R2 square sigma 2 minus rho खतम करते है बेटा R1 कितना है 1 mm So 1 का is square sigma बेटा इसकी density sigma is density of this solid कितना है 8 rho 2 8 rho 2 minus rho क्या था density of fluid density of fluid is 0.1 rho 2 नहीं समझ में आया है sigma क्या होता है density of solid 8 rho 2 और rho density of fluid 0.1 rho 2 दूसरे है बेटा R2 R2 कितना है 2 mm So 2 का is square sigma 2 बेटा इसकी density इसकी density कितनी है rho 2 ही है So इसकी density rho 2 minus density of fluid is 0.1 rho 2 तो बेटा ही कितना हो जाएगा 1 2 का is square 4 8 rho 2 minus 0.1 rho 2 7.9 rho 2 8 minus 0.1 rho 2 minus 0.1 0.9 rho 2 बेटा 0.1 0.1 हर गया तो 79 upon 49 जा 36 तो 79 by 36 79 by 36 बोलो आया clear सभी का A A A A A A A A बहुत बढ़िया 79 by 36 बस कतन पे बेटा 10 से 15 मिनिट और एंड पे है एक दो कुश्चन और कराने 2 तीन Next बहुत बढ़िया 2 equal drops of water are falling through air with a steady velocity if the drop coaleses coaleses मतलब आपस में चिपक जाए then new velocity will be 2 equal drops of water 2 equal drops of water है बेटा 2 equal drops of water है ये एक ये दो 2 equal drops of water falling through air with a steady velocity falling through air बेटा किसी fluid से ही गिर रहे है falling through air तो ये तो किसी fluid के थू गिर रहे है तो fluid के रहे हैं तो इनकी terminal velocity हो गई है ना if the drop if the drop coaleses then new velocity will be if the drop coaleses then the new velocity will be बेटा बेटा क्या है एक एक बड़ी drop बन गई तो उसका radius मैंने capital हाल ले लिया और उसकी velocity को मैंने वी डैश बोल दिया अम उससे ये पूछ रहा है if the drop coaleses then new velocity will be तो इनकी velocity को मैंने वी डैश ले लिया अच्छा अब ध्यान से देखो drop की density sigma इसकी density sigma मिल के भी जो बनेगा उसकी density sigma बाहर बेटा क्या है air density rho बाहर अभी भी क्या है air density rho coefficient of viscosity air का eta air का eta कहने का मतलब अगर इस पूरी कहानी में हम देखें so terminal velocity होता है 2 by 9 r square g बटे eta sigma minus rho तो rho sigma दोनों case में same है 2 by 9 same है g same है eta same है यानी terminal velocity proportional to r square है है ना अच्छा so यहाँ v proportional r square v dash proportional to capital r का square अच्छा so we can say v dash बटे v is equals to r square बटे r square बोल सकते है v dash बटे v ये अपने r square पे ये अपने r square पे अब बेटा r और r के बीच में relation तो ये दोनों मिलकर ये बने हैं तो इन दोनों का volume मिला कर इसका volume है ना तो volume conservation लगा सकते है अपने volume conservation लगा सकते है 4 by 3 pi r cube दो बार is equals to 4 by 3 pi capital r cube 4 by 3 pi 4 by 3 pi cancel 2 r cube is equals to r cube यहाँ से बेटा capital r is equals to 2 की power 1 by 3 into r दोनों तरफ cube root लेलो capital r is equals to 2 की power 1 by 3 into r तो v dash by v capital r is equals to 2 की power 1 by 3 into r का square upon r का square r square r square cancel हो जाएगा v dash by v r square r square cancel 2 की power 2 by 3 हो गया v dash is equals to 2 की power 2 by 3 into v 2 की power 2 by 3 into v clear सभी का clear चलो बस खतम दो कोश्चन आ रहा है अपने पास next a steel ball of mass m falls in a viscous root with terminal velocity v then steel ball of mass 8m will fall in the same liquid with terminal velocity चलो same liquid है पहले एक steel ball है जिसका mass m है वो fall कर ली है with terminal velocity v then steel ball of mass 8m will fall with terminal velocity v dash in the same liquid तो बेटा दिहान से steel की यह भी ball steel की यह भी ball sigma sigma same यह ना falls in the same liquid तो rho rho भी same और same liquid है तो eta eta भी same g भी same यानि यहां भी कहानी क्या होगी बेटा यहां भी कहानी होगी v proportional to r square की जाहिर सी बात है है तो अपन इसका radius पता लगाना पड़ेगा तो अपन बोल सकते हैं इसका radius small r तो अपन बोल सकते हैं v dash upon v is equals to r square upon r square अपने को r और r निकालना होगा अच्छा mass is equals to density into volume लगा देते हैं mass is equal density into volume पहले वाले का mass m density कितनी है sigma volume 4 by 3 pi r cube है ना अच्छा तो बेटा इसको इससे डिवाइड कर दो 8 m divided by m इसमें से इसको डिवाइड किया तो 8 इसमें से डिवाइड किया तो r बटे r का whole cube बोलो सही बोलना है इससे इसको डिवाइड किया हमने का mass is equals to density into volume mass is equals to density into इसका volume इससे इसको डिवाइड किया 8 r बटे r का cube तो बेटा r बटे r क्या हो जाएगा 8 की power 1 by 3 2 so r is equals to 2r हो गया तो 2r का square और r का square यह हो जाएगा 4 so v dash is equals to 4v बोलो आया क्या किसी का b बहुत बढ़ी है v dash is equals to 4v v dash is equals to 4v चलो एक सवाल और करते हैं फिर आपको जाने देते हैं अलविदा करते हैं ओहुँँँँँँँँँँचा का सवाल चलो देखते हैं क्या है a small sphere of radius r a small sphere of radius r falls from rest तो initial velocity क्या हो गई? 0 falls from rest in a viscous liquid as a result heat is produced due to viscous force देखो क्या होगा इसको जरा imagine करो जरा imagine करो कि जब ये ball नीचे गिर रही होगी कि जब ये ball नीचे गिर रही होगी तो viscous force यू लगेगी उपर राइट तो ऐसे सोचो जैसे ऐसे जा रही तो उसमें ऐसे viscous force छिलेगी नहीं अगल बगल से heat नीचे होगी आप उसको friction से घिस होगी नहीं बिल्कुल घिस होगी ऐसे ball सोचो जा रही किसी चीज से इसे शैलेगी शॉकर देखिए movie उसमें फुटबॉल ऐसे जाती तो उसमें आग लग जाती है तो तेजीस जाने को इसे तो कोई चीज बहुत तेजीस नीचे गिर रही है या वह देखाओ कुमफू पांडा में भी ऐसे यह से due to work done viscous force का जो work done है उससे heat produce हो रही है the rate of production of heat क्या चीज? the rate of production of heat बेटा rate of production of heat यह क्या चीज है? बताओ rate of production of heat heat produce क्यो है? work done क्यों से? rate of heat production मतलब क्या? इसका मतलब तो हो गया par rate of heat production यानि rate of work done यानि par की बात कर रहे है when the sphere attain its terminal velocity is तो बेटा बात हो रही है यहाँ par की rate of heat production यानि par so par is equals to f dot v लगा सकते हैं यानि और जब sphere नीचे गिरेगा बेटा तो viscous force उपर होगी और terminal velocity नीचे होगी तो इनके बीच में angle कितना हो गया? 180 degree हो गया तो f v cos 180 तो negative आ जाएगा f कितना होता बेटा? 6 pi eta r v 6 pi eta r v और अलेडी एक v लगा हुआ है अपने पास यह भी terminal है v terminal तो कितना हो गया? 6 pi eta r v तो यह बेटा हमसे क्या पूछा है? हमसे पूछा है is proportional to the rate of production of heat when the sphere attained its terminal velocity is proportional to अपने को सिर्फ r की proportionality देखनी है is proportional to तो बेटा यह तो पूरा constant हो गया 6 pi eta यह r और terminal velocity का square बेटा terminal velocity हम लोग देखें तो बाकी सब constant रखें तो किस proportion होता है? r square पे यह इसका भी square है तो minus constant r और यह r square का square r की power 4 तो minus k r की power 5 तो power is proportional to r की power 5 आया सब ही का? r की power 5 चलो last तवाल आज का that's the end an air bubble rises from the bottom of a lake of large depth the rising speed of air bubble will be यह खुदी बताओ यार तुम लो हो गया बताओ air bubble जब उपर उठेगा क्या होगा? शुरू में rest से start होगा velocity बढ़ेगी viscous force बढ़ेगी viscous force नीचे की तरफ होगी इसबार velocity बढ़ते बढ़ते viscous force बढ़ते बढ़ते एक टाइम पर velocity constant clear surface tension beta next chapter मैं पहले ही बता चुका हूँ starting बताया तो आपने सुना नहीं लगता है surface tension अगला next class पढ़ाई करते रहें all the very best